हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज क्लास बारह 2023 में जो भी यूपी बोर्ड में इंग्लिश का पेपर आया था, वो सभी पेपर जो मैं अलग अलग सॉल्व किया हूँ, उसको मैं आज जोड़कर एक मास्टर वीडियो बना दे रहा हूँ, ताकि आपको ये सभी पेपर के सारे क्वेश्चन एक साथ आपको मिल जाएँ और आप इसको अलग अलग खोजने के लिए परेशान ना हो और अपनी एक अच्छी तैयारी कर सकें। चलिए मिलते हैं मास्टर वीडियो के साथ। हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज जो इंटरमीडिएट का पेपर हुआ है इंग्लिश का क्लास बारह का, उसका हल देखते हैं। मेरे पास पेपर जैसे उपलब्ध हुआ, मैं इसकी वीडियो आपको बना रहा हूँ। ये जौनपुर ज़िले का पेपर है, इसके बाद सुल्तानपुर, कानपुर, ये सभी पेपर भी मेरे पास उपलब्ध हो चुके हैं, उन ज़िलों का भी मैं बनाऊँगा। धीरे धीरे सभी ज़िलों का पेपर मैं सॉल्व करूँगा, इसलिए अगर आपका ये सेट है तो ठीक है, नहीं तो आपका जो भी सेट है आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, उसकी वीडियो आपको मिलेगी। और देखिए यहाँ जो है आपको 316 डबल ए, ये जो है जौनपुर ज़िले का ये कोड नंबर है, इसका पेपर देखते हैं। आप लोग जो कक्षा बारह का पेपर दिए हो मिला लीजिए कितना सही है आपका, और जो लोग ग्यारह में हैं वो ज़रूर देख लें अगले साल इसी तरह का पेपर, ताकि आए तो दिक्कत उनको ना हो। और इसके अलावा जो अलेवेंथ और ट्वेल्थ में नहीं है और कॉम्पिटिशनल पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी ज़रूर इस वीडियो को देख लें, क्योंकि ग्रामर पोर्शन सब में कॉमन रहता है। तो ग्रामर साठ परसेंट इंटर में आ रहा है, तो उसको आप ज़रूर देखें, ग्रामर ही मैं पूरा सॉल्व करूँगा। देखिए पंद्रह मिनट यहाँ पढ़ने के लिए दिए गए, तीन तीन घंटे आपको सॉल्व करने के लिए। सेक्शन ए देखते हैं। पहला देखिए सीधे सीधे आपको अनसीन पैसेज है, तो इसको मैं हल कराया हूँ पूरा मॉडल पेपर में, और उसको कैसे हल किए हैं सब तरीके बताएं। इसमें आप इसको बिल्कुल पढ़ सकते हैं। इसके मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन जो है करा, what sort of people read for amusement, किस प्रकार के लोग आनंद के लिए पढ़ते हैं। तो इसमें क्या होता है कि कुछ कीवर्ड हम ले लेते हैं, रीड फॉर अम्यूजमेंट लिख देंगे, ले लेंगे। दूसरे वाले में why does truly educated person read, what does सच्चा शिक्षित व्यक्ति क्या पढ़ता है, तो इस तरह से ये किस प्रकार से पढ़ता है। तो ट्रूली एजुकेटेड पर्सन रीड, ये कीवर्ड ले लेंगे हम। What are ill effects of reading for mere amusement, तो मतलब केवल जो है आनंद के लिए पढ़ने वाले का बुरा प्रभाव क्या पड़ता है। तो यहाँ ill effect of reading for mere amusement, ये हम कुछ कीवर्ड इस तरह से लेते हैं। तो इसको हल करने की ट्रिक यही है। When should one train oneself from for reading the right kind of book, कब व्यक्ति को स्वयं को सही प्रकार के, के किताबों को पढ़ने के लिए ट्रेन करना चाहिए, प्रशिक्षित करना चाहिए। तो ये मतलब कि छांटने के लिए क्वेश्चन उसमें से मिल जाएंगे, तीन तीन नंबर के हैं, आराम से आप इसको छांट सकते हैं। उसके बाद यहाँ कुछ देखिए वर्ड पावर से रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए हैं। वर्ड पावर से रिलेटेड मतलब एक्सप्लेन इंटेलेक्चुअल फूड का एक्सप्लेन करना, व्याख्या कर देना इस फ्रेज का, इसका क्या मतलब होता है। और डिसिप्लिन का अपोजिट लिखना है और उसके बाद नियरेस्ट मीनिंग पैसेज में कौन सा नियरेस्ट में इंटरटेनमेंट के मतलब माने आनंद होता है, कौन सा आनंद की और अंग्रेजी, तो ये आपको सेम टू सेम पैसेज में मिल जाएगा। इंटरटेनमेंट माने आनंद, तो आनंद की अंग्रेजी पढ़ेंगे तो एम्यूजमेंट भी दिया है वो हो जाएगा। डिसिप्लिन का अपोजिट आपको नहीं मिलेगा तो इन डिसिप्लिन इसमें इन लगा देंगे तो अपोजिट आराम से हो जाएगा। तो ये दोनों वर्ड बहुत रिलेटेड हैं। इंटेलेक्चुअल फूड का भी आपको नहीं मिलेगा, इंटेलेक्चुअल फूड का व्याख्या करना है तो इंटेलेक्चुअल फूड का व्याख्या आपको अपने हिसाब से कर देना है। तो इसकी व्याख्या आपका हो जाएगा इंटेलिजेंट सप्लाईज, इंटेलेक्चुअल फूड का व्याख्या हो जाएगा इंटेलिजेंट सप्लाईज माने बौद्धिक आपूर्ति, ठीक है, ये इसके व्याख्या हो जाएगी। तीनों वर्ड पावर का बता दिए। चलिए अब इसका भी हम किताब में दिखा मतलब दिखा दे रहे हैं पैसेज में कहाँ से कहाँ तक लिखना था। What sort of people read for amusement, किस प्रकार के लोग आनंद के लिए पढ़ते हैं। तो ट्रिक क्या है कि रीड फॉर अम्यूजमेंट, चलिए देखिए आंसर देखिए जब पढ़ेंगे आप तो यहाँ दिया गया है दूसरे लाइन में half educated persons read for amusement, ये आपका पहले का आंसर हो गया, ठीक है। अब यहाँ इसके बाद and are them to be blame for it, इस सब लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, यहाँ तक लिखना ज़रूरी है, बाकी आप पूरा लिखें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख, दूसरा क्वेश्चन है what does the truly educated person read, सच्चा शिक्षित व्यक्ति क्या पढ़ता है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर जो है सच्चा व्यक्ति जो है कब जो है केवल आनंद के लिए नहीं पढ़ता। तो यहाँ इसका आंसर पढ़ेंगे ट्रूली वाला जो है, तो आप कहेंगे कि ट्रूली एजुकेटेड पर्सन प्रश्न में से लिखेंगे, उसके बाद यहाँ से लिख देंगे, ठीक है। नेवर, यहाँ टू नहीं लिखेंगे, never read for mere amusement, उसके कभी मात्र आनंद के लिए नहीं पड़ता है कि उसके बाद आपको कर देना है इसको भी, मतलब किस he will find it impossible to read for mere amusement, ये बात भी आपको लिख देना थोड़ा इस स्पष्टीकरण के लिए। और he will then भी नहीं लिखने की जरूरत है, impatiently throw down any book from which he can not obtain intellectual food, ये यहाँ तक आपको सटीक आंसर इस तरह से लिखना है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन करा है when should one train oneself for reading the right kind of, sorry इसके पहले क्या हो रहा है, what are the ill effects of reading for mere amusement, केवल आनंद के लिए पढ़ने का बुरा प्रभाव क्या है। तो ये तीसरे का आंसर जो है यहाँ से आपको मिलेगा, यहाँ से, हाँ हाँ यहाँ से the habit of this discipline has been formed. तो लेकिन आपको प्रश्न के हिसाब से लिख देना है कि the habit of reading for amusement, ठीक है, the habit of reading for amusement, ठीक, यहाँ से हैबिट वाला लिखना है इसको। The habit of reading for amusement की बात क्यों की है, तो अम्यूजमेंट इसमें the habit of reading for आनंद के लिए पढ़ने का की आदत जो है, यहाँ से लिखा जाएगा becomes with the thousands of people exactly the same, हज़ारों लोगों में ठीक वैसे ही उसी प्रकार से होती है the kind of habit, उसी प्रकार की आदत है एज वाइन ड्रिंकिंग और ओपियम, हाँ ओपियम जिसको कहते हैं, smoking, it is like a narcotic, यहाँ तक कम से कम लिख देना है, बाकी तो आप इस वाक्य को पूरा भी लिख सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, सी वाले में the habit से लेकर नारकोटिक तक इसका आंसर है।
अगला क्वेश्चन आपका करा what should one train oneself for reading the right kind of books, when should, sorry, कब व्यक्ति को सही प्रकार की किताबों को पढ़ने के लिए व्यक्ति स्वयं को जो है ट्रेन करना चाहिए, हमने प्रशिक्षित करना चाहिए। चलिए आंसर देखते हैं। इसको पहले तो आपको यहाँ से लिख देना कि वन के बाद शुड करते हैं, one should train oneself for reading the kind of books, इतना लिखने के बाद आपको पैराग्राफ से लिख देना कितना देख बता देते हैं। से लिखने के बाद पैराग्राफ से लिखना कि यहाँ एक कोर्स ऑफ यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग, मतलब यहाँ से एक से पहले ड्यूरिंग लगा देना, during in a course of university training मतलब यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग के समय के दौरान, यही समय बताना था। आगे आपको वर्ड पावर से रिलेटेड है, पहले भी बता दिया गया कि इंटेलेक्चुअल फूड का मतलब होता है इंटेलेक्ट सप्लाईज हो जाएगा, बौद्धिक आपूर्ति, और अपोजिट वर्ड डिसिप्लिन का इन लगा के इन डिसिप्लिन कर देना है। और यहाँ नियरेस्ट मीनिंग जब पैराग्राफ में पढ़ेंगे तो एम्यूजमेंट मिलेगा, एम्यूजमेंट आपको शुरुआत में ही यहाँ मिल जा रहा है, कई जगह आया है। तो ये आपका इंटरटेनमेंट का एग्जैक्ट पैसे से बताना है, एग्जैक्ट मीनिंग है। देखिए चौथा क्वेश्चन आपका जो है, अब ये सेक्शन सी आ गया जो, इसके बाद जो है सॉरी पहले तीस, हाँ ये बी देख लेते हैं, ये हो गया। सेक्शन बी में क्या है कि आपका निबंध यहाँ दिया गया है, किसी एक पर लिखना था सौ से डेढ़ सौ वर्ड में। पहला है how can we revive और द ड्राइड रिवर्स, हम सूखी नदियों को कैसे पुनर्जीवित कर सकते हैं, मतलब हरा भरा कर सकते हैं, सूखी नदियों को कैसे पुनर्जीवित कर सकते हैं हम। और developing the cottage industries in the village, गाँव में कुटीर उद्योग का विकास, इसके बारे में लिखना है। या फिर रिनोवेशन ऑफ हेरिटेज साइट, विरासत संस्कार के जो है रिनोवेशन के लिए, नवीनीकरण के लिए, ये सब इन पे लिखना है। आप इसमें आराम से नदियों के बारे में कैसे आप लिख सकते हैं, इसके बारे में भी, कुटीर इंडस्ट्री के बारे में, गाँव में कैसे विकास सकते हैं, हेरिटेज के बारे में भी लिख सकते हैं। किसी एक पर आपको सौ से डेढ़ सौ वर्ड में आप लिखना था, आप किस पर चाहे जिस पर लिखे होंगे, अगर लिखे होंगे तो आपको नंबर मिल जाएगा। Write letter to the editor of a news, अगला है देखिए ये एडिटर के ऊपर लिखना बताए थे आपको, एडिटर के ऊपर जरूर एक क्वेश्चन आएगा। नेशनल डेली, राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र के संपादक को लिखना है। एम्फेसाइजिंग द नीड, उनमें ज़रूरत पर जोर देना है। टू टेक इफेक्टिव मेजर्स, माने प्रभावशाली कदम उठाएं, ठीक है। आफ्टर द रिसेंट फ्लड्स, हाल ही में जो बाढ़ आई है, बाढ़ के लिए जो है प्रभावशाली कदम उठाएं। That have created havoc in the low lying areas of the city, जो शहर के निम्न स्तर, ठीक है, निम्न स्थान स्तर पर रहने वाले लोगों के में जो है हैवॉक में त्रासदी या परेशानी या ये सब आई है, तबाही इसको कहते हैं। तो कुल मिला के आपको इस लिखना है कि मतलब कि एडिटर को पत्र लिख देना था, इसमें ये बता देना है कि मतलब आप किसी एरिया बताएंगे सोसाइटी का कि हम यहाँ पर रह रहे हैं, यहाँ पर जो है आ, एकदम जो है तबाही आ गई है, उत्पन्न हो गई। क्यों? क्योंकि बाढ़ हाल ही में यहाँ बाढ़ आ गई, बाढ़ के नाते हैवॉक हो गया, तबाह वहाँ तबाही आ गई, पर, परेशानी सब झेल रहे हैं। तो इसको आप पेपर में अपने निकाल दीजिए ताकि लोग पढ़ें और इसके बारे में जानकारी हो सबको और हमारी मदद हो सके। ये लिखना था। या फिर write letter of the complaint to the chairman of the municipal corporation, नगर पालिका निगम के, नगर निगम के जो है चेयरमैन को, सभापति महोदय को शिकायत लिखना है। अर्जिंग हिम, तो ये पत्र लिख के शिकायत करना, क्या करना है कि अर्जिंग हिम, उनसे यह कहो कि demolish dilapidated structures posing a threat to the citizens, जो अस्त व्यस्त स्थिति में जो है चाहे उसको गिरा के जो है जो नागरिकों के लिए खतरा है तो अच्छे ढंग से इसकी मरम्मत करें। तो इन दोनों में से किसी एक के ऊपर लिखना है तो आप चाहे जिसके ऊपर लिखे होंगे तो आपको नंबर मिल जाएगा। अब चलिए सेक्शन सी देख लेते हैं, ग्रामर। ग्रामर में जो है ठीक है ठोस नंबर मिलते हैं, दो दो नंबर के देखिए पाँच क्वेश्चन आए ऑब्जेक्टिव टाइप, उसके बाद पाँच लिखित में आए। चलिए देखते हैं dislike of aversion to marriage. Aversion माने नफरत, घृणा, शादी से घृणा, ठीक है, शादी के लिए घृणा, डिसलाइक माने भी घृणा, एवर्जन माने घृणा, शादी के प्रति घृणा को एक शब्द में क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं मिसोगेमी। तो क्योंकि इसमें रूट वर्ड गेमी, गेमी मतलब होता है गेमस से बना मैरिज होता है, मिस उल्टा हो जाता है कि मतलब शादी जो ना करना चाहे, शादी से नफरत करें कि भाई हमको शादी नहीं करना, तो उसको मिसोगेमी कहते हैं। ठीक है, मोनोगेमी माने एक, एक विवाह जो करे उसको कहते हैं पॉली, मतलब जो कई विवाह करें, बहु विवाह करें, बाईगेमी माने जो दो विवाह करें, तो इस तरह से इसका स्कोप है। तो पहला बी वाला ऑप्शन आपका सेकंड वाला सही है। The phrase pull a fast one, pull a fast one मतलब धोखा देना, किसी व्यक्ति को धोखा देना, डिसीव समवन, तो डिसीव आपका हो गया। ठीक है, ये सभी हो नहीं सकते, कंफ्यूज करने के लिए दिए। सिनोनिम फॉर एस्टॉनिशमेंट, आश्चर्य का सिनोनिम पर्यायवाची, तो सरप्राइज माने आश्चर्य सबको पता है, ये हो जाएगा। The poem has many obscure illusions, कविता में कई अस्पष्ट इल्यूजन हैं। वैसे इल्यूजन माने भ्रम होता है, इस I double L, तो एक स्पेलिंग आई जगह ए कर देंगे, इल्यूजन माने होता है आ, संकेत। ठीक है, कभी कोई संकेत देता है उसमें किसी चीज़ का वर्णन करता है तो किसी की तरफ संकेत करता है, तो इसलिए इल्यूजन यहाँ शब्द नहीं होना चाहिए, इल्यूजन ए से रहना चाहिए स्पेलिंग, तो इसलिए ऑप्शन आपका ये सही है, क्योंकि गलती बताना तो इसी में गलती है। चौथा एंटोनिम्स ऑफ अराइवल, अराइवल में आगमन, डिपार्चर माने प्रस्थान, तो इसका अपोजिट ये हो जाएगा, क्योंकि राइवल माने विद्रोही होता है, सर्वाइवल माने जीवित होना, रैप्चर माने आनंदित होना, तो ये आपका ठीक है, सी तीसरा वाला सही है ई में। चलिए आगे देखते हैं। देखिए पांचवा में है करेक्ट, हाँ, change any one of the following into indirect, दो में से किसी एक को इनडायरेक्ट बनाना है, मतलब पेपर में आपको एक ही करना है, लेकिन मैं आंसर दोनों बता दे रहा हूँ ताकि आप चाहे जो किए हो आप मिला लीजिए, और नहीं किए हो तो ग्यारह में हो तो आप उसको जान लीजिए। He said, उसने कहा, we can not be quite happy in this life, उसने कहा कि हम इस संसार, हम इस जीवन में बिल्कुल प्रसन्न नहीं हो सकते हैं, तो he said that हो जाएगा।
वी का हो जाएगा they, can not का हो जाएगा could not be quite happy in this, this की जगह हो जाएगा that, in that life. He said that they could not be quite happy in that life. अगला है my friend said to me I can, I came today and I will leave for Agra tomorrow. My friend said to me, said to me क्या हो जाएगा told me, my friend told me. उसके बाद दैट हो जाएगा, आई का my friend के अनुसार ही हो जाएगा, केम का had come, he had come, ठीक है। टुडे का क्या हो जाएगा that day, ठीक है। अब यहाँ देखिए कम, ठीक है, कम का केम का थर्ड फॉर्म कम हो जाएगा, लेकिन जो बच्चे इसको गान में बदल दिए तो, तो भी गलत नहीं है, सही है, क्योंकि कम का गो में बदला भी जाता है, ठीक है। और इसलिए आप he had gone किए हैं तो और भी बेटर आपको माना जाएगा। पास आने का सेंस देने के लिए कम को गो में नहीं बदला जाता, नहीं तो आप बदल सकते हैं आवाजाही बताने के लिए। इसलिए आप कहते हैं my friend told me, मेरे दोस्त ने मुझे बताया, that miss की, ठीक है, कि आई का ही हो जाएगा, he had past perfect में he had come का गो होता है इसलिए he had gone, ठीक है, he had gone today का क्या हो जाएगा that day, ठीक है, he had gone that day come क्योंकि वह उस दिन गया था, ठीक, एंड ठीक है, I will, आई का फिर फ्रेंड के अनुसार ही विल का वुड हो जाएगा, लीव फॉर आगरा टुमारो का the next day हो जाएगा, the next day. इस तरह से my friend told me that he had gone that day and he would leave for Agra the next day. अगला देख लेते हैं बी वाला, combine any one of the following as directed, किसी एक को जैसे कहा गया है उसको मिलाओ, यानी कि जोड़ो, सिंथेसिस है। सिंपल सेंटेंस वाला वाला बनाना, he gave them advice, वो उन्हें सलाह दी, he help them liberally, वो उनकी उदारतापूर्वक सहायता की। तो इसमें आराम से हो जाएगा, बिसाइड्स से बनेगा, B E S I D E S, besides. अब गेव का हम बना लेंगे जीरंड तो गिविंग हो जाएगा। उसके बाद them advice, besides giving them advice comma करके ही हेल्प देम लिबरली, सब कुछ वैसे रहेगा उन्हें, ठीक है, ये छोटे से हो जाएगा इसमें ही help. Besides giving them advice, उन्हें सलाह देने के अतिरिक्त ही हेल्प देम लिबरली, वो उनकी उदारतापूर्वक सहायता किया। तो ये आपका सिंपल हो जाएगा। और ये भी सिंपल सेंटेंस ही दूसरा भी किया कहने के लिए कहा है। The king was ill, राजा बीमार था। The people heard the news, लोग समाचार सुने, and went to the place, और पैलेस महल पर, पर गए। तो इसको जो लोग बनाए हैं तो ऐसे बनाना पड़ेगा, हियरिंग the news of, फिर the kings, the kings, king के बाद apostrophe S, king's illness, राज, राजा की बीमारी का समाचार सुनकर, उसके बाद फिर हम लिखेंगे the people, ठीक है, कि लोग, अब यहाँ यहाँ इतना हटा देंगे क्योंकि इसको हम पहले लेंगे। The people went to the palace, इस तरह से कहेंगे। Hearing the news of the king's illness, राजा की बीमारी का समाचार सुनने, सुनकर the people went to palace, राजा, हाँ, लोग महल पर गए। तो हियरिंग द न्यूज़, समाचार सुनकर, ये पार्टिसिपल्स बन गए, नहीं तो आप ऑन हियरिंग लगा देंगे तब भी सही है, सुनने पर तब हो जाएगा सही, दोनों है, तब जीर्ण से हो जाएगा, ठीक। On hearing the news of the king's illness ये कर दो, या hearing the news of king's illness, ठीक है, comma the people went to the palace, इस तरह से हो जाएगा कि राजा की बीमारी का समाचार सुनने पर लोग महल गए, पैलेस में होता महल। अगला देखते हैं डार, जैसा कहा गया कि पास वैसे करना है, पैसिव वॉइस में बनाना है इन ट्रांसफॉर्मेशन से। His death shocked मी, उसकी मौत ने मुझे अचंभित कर दिया या आश्चर्यचकित कर दिया, तो, तो I was shocked हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ वैसे तो पैसिव वॉइस में बाई लगता है, लेकिन यहाँ एट लगाना बेटर माना जाएगा क्योंकि सरप्राइज के साथ एट लगता है, वंडर के साथ एट, आश्चर्यचकित का सेंस देने के लिए एट लगता है। किताब में बताया गया, शॉक्ड नहीं लिखा गया, लेकिन आप यहाँ भी एट कर दीजिए, ठीक है। Surprised, astonished at, shocked at, flabbergasted at, इस तरह से। I, I was shocked at his death, at his death, मैं उसकी मृत्यु पर क्या हो गया, अचंभित हो गया। अगला है no one will deny that, अगर जो बच्चे बाय भी लगा देंगे तो एग्जामिनर नंबर दे ही देगा, तो बाय भी लगा दिए हों कोई बात नहीं है, लेकिन एट भी यहाँ बेटर माना जाएगा, ठीक है, क्योंकि फिक्स प्रीपोजिशन यहाँ के नियम के अनुसार यहाँ एट लगेगा। नो वन will deny, कोई व्यक्ति नहीं मना करेगा, that Girish tried his best to please the officer, कि गिरीश अधिकारी को खुश करने के लिए अपनी तरफ से भरपूर प्रयास किया। तो इसको अफर्मेटिव बनाना है ताकि अर्थ वही रहना चाहिए। नो वन will deny, कोई आ, मतलब मना नहीं करेगा, तो इसको आप अफर्मेटिव हो जाएगा, अर्थ यही रहना चाहिए, कोई मना नहीं करेगा यानी प्रत्येक व्यक्ति स्वीकार कर लेगा। तो आप कर दीजिए एवरी वन will deny की जगह लिख दीजिए accept, every one will accept that Girish tried his best to please the officer, सब कुछ वही रहेगा। अगला आपका है करेक्ट करना है, ठीक है, सिंटैक्स से आया है। The boy told a lie, लड़का झूठ बोला, lest he should not be punished, ताकि उस वह दंडित ना हो। तो यहाँ लेस्ट माने ताकि ना या कहीं ना कि अंग्रेजी हो, कहीं ऐसा ना हो कि वह दंडित हो जाए, तो इसके साथ नाट नहीं लगता, तो इसलिए आप नाट हटा दीजिए, वाकई एकदम करेक्ट हो जाएगा। Whole India is suffering from corona, तो इसमें the whole India करेंगे, पूरा भारत, ठीक है, तो ता लगा दिया जाता है, तो इसलिए the whole हो जाता है पूरा करना, तो द लगा के सही करेंगे। दोनों में से एक ही करना था, लेकिन मैं दोनों बता दिए। आगे देखिए इसमें अल्टर और अल्टर, ये दो हैं, दोनों का अर्थ जान के आपको इसमें डिस डिफरेंस के हिसाब से वाक्य बनाना है। जैसे पहला अल्टर माने क्या होता है, बेदी, ठीक है, पूजा की बेदी।
जो पूजा की बेदी वेदी होती है उसी को कहते हैं अल्टर। और दूसरा अल्टर माने होता है परिवर्तन, चेंज जिसको कहते हैं, ठीक है। ठीक है, तो इसमें ट्रिक यही है कि अल्टर में देखिए ई रहता है, चेंज में भी ई रहता है, इसमें ए वाला वेदी वाला। इसके ऊपर आपको एक सेंटेंस बना देना है। मान लीजिए पहले अल्टर के ऊपर सेंटेंस आप बना सकते हैं, तो अल्टर के ऊपर आप आराम से ये सेंटेंस बना दीजिए, ठीक है। दोनों के ऊपर मैं सेंटेंस बता दे रहा हूँ। जैसे आप goats are sacrificed at the altar of goddess Kali, बकरी को, बकरी को जो है, बकरी को जो है देवी काली के वेदी पर जो है बलि चढ़ा दिया गया। इस तरह से कह सकते हैं goats are sacrificed at the altar of goddess Kali. या ऐसे भी कह सकते हैं Bhagat Singh sacrificed his life at the altar of the motherland, Bhagat Singh मातृभूमि की वेदी पर अपने जीवन का बलिदान कर दिया। इस तरह से कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। अल्टर माने चेंज हो जाए हो जाएगा तो ऐसे भी कह सकते हैं इसको प्रवाह बना कि you should alter your way of speaking, तुम्हें अपने बोलने के तरीके को बदल लेना चाहिए, ठीक है। अब ऐसा भी कह सकते हैं कि there are many alteration, alter से बना अल्ट्रेशन, ठीक है, लेकिन अल्टर वर्ब है तो वर्ब के हिसाब से बन के ही ही अल्टर्ड, ठीक है, his method of doing work, वो अपने काम करने के तरीके को बदल दिए। इस तरह से कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अल्टर का सेकंड फॉर्म भी लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ रिस्पेक्टफुल माने क्या होता है, सम्मानपूर्ण, रिस्पेक्टेबल माने सम्मानी, सम्मानपूर्ण जैसे he gave a respectful speech, वो एक सम्मानपूर्ण भाषण दिया, या रिस्पेक्टेबल माने he belongs to a respectable family, वो एक सम्मान्य परिवार से संबंध रखता है। तो इस तरह से किसी एक का ही आपको करना था, दोनों का दो वाक्य लिखना था। आगे आपका देखिए ट्रांसलेशन है। देखिए ट्रांसलेशन भी आपको मैं स्पीड में बता दे रहा हूँ, आप कहीं हो तो मिला लीजिए, थोड़ा बहुत अगर इधर उधर गलत भी होगा तो चल जाएगा, लेकिन ठीक है जो सही है मैं बता दे रहा हूँ आपको। जैसे खुशहाल जीवन के लिए मानसिक रूप से स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है, तो इसकी अंग्रेजी होगी इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़रूरी मतलब बहुत महत्वपूर्ण होता है, वेरी इसेंशियल भी कह सकते हैं, E double C N T I A L, essential माने ज़रूरी होता है, नहीं जो इम्पोर्टेंट करें किए होंगे तब भी सही है। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट या it is very essential to be mentally healthy for a happy life, to be mentally healthy for a happy life, खुशहाल जीवन के लिए मतलब हैप्पी लाइफ। और इसी से होता है एक अच्छे और सफल व्यक्तित्व का निर्माण। इसकी अंग्रेजी होगी and this leads to the formation of a good and successful personality. And this leads, इसी से होता है मतलब यह ले जाता है, लीड्स माने ले जाना, मतलब वो स्वस्थ जीवन ही ले जाता है, मतलब होता है, बिकम नहीं लिखा जाएगा। And this leads to the formation, formation मतलब निर्माण, of a good and successful personality, एक अच्छा और सक्सेसफुल पर्सनालिटी, सफल व्यक्तित्व तो हो जाएगा। And this leads to the formation of a good and successful personality. अगला वाक्य, बदले दौर में नशे की लत ठीक है, गैजेट्स का अधिक प्रयोग और जीवन शैली का प्रभाव युवाओं का मानसिक स्वास्थ्य खराब कर रहा है। तो अब इसमें जो है बदलते दौर में मतलब हो जाएगा इन द चेंजिंग टाइम्स, बदलते दौर या समय बातें की हुई इन द चेंजिंग टाइम्स, बदलते दौर में। उसके बाद जो है नशे की लत की अंग्रेजी हो गया ड्रग एडिक्शन, ठीक है। गजट्स को गजट से लिख दीजिएगा, अंग्रेजी में दिए ही है, आ, लेकिन गजट्स का अधिक प्रयोग तो पहले ऐसे लिखना पड़ेगा, एक्सेसिव माने अधिक होता है, excessive use of gazette gadgets, ठीक है, excessive use of gadgets, spelling यही रहेगी। और जीवन शैली का प्रभाव and the effect of life style, effect माने प्रभाव होता है या इन्फ्लुएंस कर सकते हो, इन्फ्लुएंस माने प्रभाव, and the influence of life style, जीवन शैली का प्रभाव युवा, हाँ, युवाओं का मानसिक स्वास्थ्य खराब कर रहा है। तो पहले हो जाएगा आर डिटीरियोरेटिंग, खराब, खराब करना कहेंगे, आर माने है डिटीरियोरेटिंग माने खराब करना, या स्पॉइलिंग भी कर सकते हो, simple word S P O I L I N G, spoiling या डिटीरियोरेटिंग, स्पेलिंग होती है D E T E R I O R A T I N G, deteriorating माने भी खराब करना होता है, या स्पॉइलिंग लिखें तब भी सही है। ठीक है, तो influence of life style and the influence of life style are deteriorating, क्या डिटीरियोरेटिंग, क्या खराब कर रहा है, मानसिक स्वास्थ्य, तो द मेंटल हेल्थ, किसका मानसिक स्वास्थ्य, of youth, of the youth माने युवाओं का, ठीक है, यूथ माने युवा होता है, तो द लगा देने से एडजेक्टिव है, तो द यूथ माने युवा लोग हो जाएगा, युवा लोग या युवाओं बहुवचन मान लिया जाता है द लगा के, तो हो जाएगा। इसका मतलब बता देना कि and the influence of life style are deteriorating the mental health of the youth. अगला है, इसके कारण फसाद, हताशा और आत्महत्या के मामले तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इसके कारण मतलब ड्यू टू दिस, इसके कारण फसाद, ठीक है, तो फसाद, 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 हताशा और आत्महत्या के मामले, ठीक है। फसाद के मतलब जैसे होता है कि जो दंगा के मामले होते हैं उसी को फसाद कहते हैं। इसकी अंग्रेजी होता है the cases of riots, the cases of R I O T S, riots. हताशा कहेंगे ये होगा फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, हाँ, और आत्महत्या के मामले, and suicide, and suicide, S U I C I D, suicide, ठीक है, माने हत्या या हत्या के मामले हो गया, तो या मैटर्स ऑफ सुसाइड भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, and the matters of suicide, लेकिन मैटर नहीं लिखेंगे तब भी चल जाएगा। हाँ, तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ठीक है, are increasing rapidly, are increasing rapidly, तेज़ी से बढ़ रहे हैं, क्योंकि हम केसेस पहले भी लिख लिए हैं इसलिए बाद में मैटर लिखने की जरूरत नहीं। केस माने मामले या झगड़े या तमाम, ठीक है, तो इस तरह से पूरे फेस बता दे रहे हैं, इसके कारण फसाद, हताशा और आत्महत्या के मामले तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इसकी अंग्रेजी हो गए due to this the cases of riots, frustration and suicide are increasing rapidly. Rapidly मन होता तेज़ी से, R A P I D L Y, या फिर आप फास्ट लिख देंगे तब भी रैपिडली, ठीक है, इंक्रीजिंग फास्ट, तेज़ी से बढ़ रहे हैं तब भी चल जाएगा। इस तरह से आप लिखेंगे आप पूरा सही होगा, ठीक है। थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है तब भी आपको नंबर मिलेगा अगर लिखे होंगे तो। मैं करेक्ट ट्रांसलेशन बता दी। अब देखिए यहाँ आगे क्या कि लिटरेचर पोर्शन से आया है, मतलब आपकी किताब से। तो यहाँ देखिए दो क्वेश्चन आए हैं आपको, इन क्वेश्चनों में से चाहे जो भी आप एक लिखे होंगे तो आपका सही होगा। जैसे the last lesson name the countries who were fighting and describe the content of the bulletin board, ये पार्ट एक से आया है कि मतलब उस पार्ट का नाम लिखो। हाँ, हाँ, लास्ट लेसन में नेम the country, उस देश का नाम लिखो, who are fighting जो लड़ रहे थे, and discipline describe the content of the bulletin board, और बुलेटिन बोर्ड की सामग्री के बारे में आपको वर्णन करना है। इन या फिर in what way addition according to M Hamel does the mother tongue serve even the enslaved people, किस ढंग से एम हैमल के अनुसार मा-, मातृभाषा जो है सर्व माने काम कर सकती है, सेवा कर सकती है, इवन the enslaved people माने गुलाम बनाए हुए लोगों के लिए भी काम कर सकती है। या फिर what are, इन दोनों में से एक करना था। What was the childhood in incident that made Douglas afraid of water, बचपन का वो घटना क्या थी जो डगलस को पानी के, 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 के लिए जो है भयभीत कर दिया, पानी से डराने लगी। Describe the life of rag pickers at Seemapuri, Seemapuri में कूड़ा बेचने वालों के जीवन का वर्णन करो। तीन सभी क्वेश्चन हैं, इनमें से किसी एक का वर्णन आपको कर देना था। ये पार्ट दो से आया था। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आठवां क्वेश्चन आपका answer any one of the following question in about eighty word, eighty word में लिखना। Describe the events that follow, उस घटना का वर्णन किया जो बाद में आई थी। When the trap peddler's real identity is revealed, जब चूहेदानी विक्रेता की वास्तविक पहचान जो है प्रकट हो गई थी, leading to his information reformation, जो उसके सुधार तक ले गई उसे। तो इस तरह से इसके बारे में लिखना है। What was the plight of indigo peasants, indigo नील की खेती करने वाले किसानों की क्या दशा थी बिफोर गांधी जी अराइव्ड, इससे पहले जब गांधी जी आए थे उसके पहले। And what changes did Gandhi ji bring about in the life of the indigo peasant, और नील की खेती करने वाले किसानों के जीवन में गांधी जी ने क्या परिवर्तन लाया था। तो ये दोनों एक ही, ठीक है। तो इसके बारे में चाहे लिख दो, चाहे ये पेडलर रेड ट्रैप वाले से आया है, ये इंडिगो पार्ट से आया है, दोनों में से किसी एक के बारे में आपको लिख देना था। अब यहाँ देखिए आपको आया आपका स्टैंजा बेस्ड क्वेश्चन। तो they do not fear the men beneath the tree, they pace in sleek chivalric certainty, ये आंट जेनिफर्स टाइगर्स से आया है स्टैंजा। इसमें से तीन क्वेश्चन दिया है, तीनों का आंसर आपको यहाँ से लिखना था। वो पहला क्वेश्चन है what is suggested by the line the massive weight of uncle's wedding band, इसका क्या, इस लाइन का क्या मतलब है, सुझाव देता है। Explain the phrase chivalric certainty का मतलब व्याख्या करना है, इंग्लिश में अर्थ बताना है। What image presents before the eye when the poet describes the movement of Jen Aunt Jennifer's tigers.
Sorry on Jennifer's fingers as fluttering through the through her veil मतलब क्या इमेज माने प्रतिरूप जो है या चित्र प्रेजेंट प्रस्तुत करता है बिफोर the आँखों के सामने when the poet describe जब वर्णन करता है the movement of Jennifer's fingers Jennifer की अंगुलियों की गतिविधि का वर्णन करता है एज फ्लटरिंग जो जो कि फड़फड़ा रही है थ्रू हर वूल उनके ऊन से होकर। इन तीनों में से किसी एक का करना है, सभी स्टैंडर्ड बेस्ड क्वेश्चन मैं चैनल पे अपलोड किया हूँ, वही सब है, उसको भी देख सकते हैं। इन ये भी सेंट्रल आइडिया पे अपलोड किया था, तीन में से एक आया है, सब कुछ पढ़ाया गया। अब यहाँ देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन में आपको सप्लीमेंट्री से आए हैं, दो क्वेश्चन आए हैं, दोनों में ऑप्शन है। क्वेश्चन देख लेते हैं। What did doctor Sadao to do the to ensure the safe exit of the American soldier doctor Sadao जो है अमेरिकन सोल्जर के सुरक्षित ढंग से निकासी को सुनिश्चित करने के लिए क्या किए? तो ये जो बड़ा सा पार्ट है द एनिमी उसमें से है, ठीक है। तो जो लोग इसको नहीं पढ़े हैं, मान लीजिए बड़ा करके छोड़ दिए तो इसको आप कर सकते थे। नीचे वाला है या इसको पढ़े हैं तो अच्छी बात है, चाहे दोनों में से एक ही करना है। Why does the Jack insist that Jack क्यों जोर देकर कहता है कि इट वॉज़ द विजार्ड की यह जादूगर है दैट वाज हिट जो मारा गया एंड नॉट द मदर और माँ नहीं मारी गई, ठीक है। तो ये शुड विजार्ड हिट मम्मी इससे है इम्पोर्ट चाहे इसको अगर ये आप इसको एक ही करना था। या फिर what is the draw what is it यह क्या है that draws Derry towards Mister Lamb in spite of himself जो लैम को स्वयं के वो मतलब कि डेयरी के पास लेकर जाता है। या what was the forecast तो ये मतलब कि on the face of it parts last part से है, छठवें पार्ट से है। What was the forecast made by the chief astrologer regarding the Tiger King Tiger King के बारे में जो है मुख्य ज्योतिषी जो था उसके द्वारा क्या फोरकास्ट की गई थी, मैंने भविष्यवाणी क्या की गई थी? तो ये भविष्यवाणी की गई थी कि 99 टाइगर को मार सकता लेकिन सवा नहीं मार सकता, सवा बाघ से उसकी मृत्यु होगी। ये सभी भविष्यवाणी की गई थी, ये टाइगर किंग पार्ट से लिया गया है, ठीक है। तो दूसरा पार्ट ही है। तो इस तरह से इस पेपर तो सिंपल ही आया था, जो लोग पढ़े हैं कहानी पता है तो क्वेश्चन लिख सकते थे। लास्ट क्वेश्चन आया है कि answer any one of the following in about words, दो वर्ड क्वेश्चन दिए लांग, इस एक का ही लिखना है। पहला assess the human impact on Antarctic Antarctica Antarctica पर मानव का प्रभाव का असेस करो, मतलब मूल्यांकन करो, इसका महत्व बताओ। तो अंटार्कटिका पार्ट से ये लिया गया है। अंटार्कटिका का मतलब journey to the end of the earth part का नाम ये है, उसमें अंटार्कटिका का वर्णन है, उसमें मानव प्रभाव भी एक टॉपिक था, हेडिंग है, तो उसी के बारे में इसमें आपको लिखना है, उसको मानव किस प्रकार से मानव का प्रभाव पड़ा, मनुष्य रहने लगे। या फिर what do you infer from Sam's letter, Sam के पत्र से आप क्या इन्फर मान निष्कर्ष निकालते हैं टू चार्ली, चार्ली के लिए in the story the third level, third level कहानी में, थर्ड लेवल कहानी में चार्ली के के, ठीक है, के लिए जो है सैम के पत्र से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं। तो ये पा-, पहला ही है, द थर्ड लेवल उसी से आया है, तो चाहे इसको लिखो या अभी इसको लिखो, एक ही लिखना था। तो I hope समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट पेपर के सॉल्व के साथ जो है, अब अगले, अगले ज़िले का पेपर सॉल्व किया जाएगा, तो इसलिए आप चैनल पर नए हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि इंटर के बाद आपको बीए करेंगे या बीस या कोई भी तैयारी करेंगे तो आप उसमें इंग्लिश तो ज़रूर आएगा, तो इसलिए आप इंग्लिश के ग्रामर के लिए इस चैनल से जुड़ सकते हैं। कॉम्पिटिशनल लेवल का भी है, एंटोनिम सिनोनिम्स ये सब अपलोड है चैनल पे, आप उसको भी देख लेना, क्योंकि एक ऐसा चैनल है जो हर क्लास के लिए इंग्लिश चाहे जिस क्लास की हो और कंपटीशन चाहे जिसका हो, उसके लिए इस चैनल पे वीडियो मिलेगी और इंग्लिश स्पीकिंग की भी वीडियो मिलेगी, तो इसलिए आप चैनल से जुड़े रहें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर कर दिए ताकि सभी विद्यार्थी पढ़ सकें, मिला सकें। Thanks for watching video. Hello students, आइए आज UP board class twelve English का जो 2023 में पेपर हुआ है डबल जेड तीन सौ सोलह डबल जेड, इस सेट को हम हल करते हैं। ये सुल्तानपुर ज़िले का पेपर है। इसके पहले मैं जौनपुर ज़िले का जो है 316 डबल ए वाला हल कर चुका हूँ। इसके बाद ये सुल्तानपुर ज़िले का हल कर रहा हूँ। इसके बाद मेरे पास जो पेपर है ए बी, ये कानपुर ज़िले का, इसको भी मैं सॉल्व करूँगा, क्योंकि काफ़ी ज़िलों में ये पेपर मैच रहते हैं और कुछ ज़िलों में चेंज रहते हैं। तो आपका जहाँ का भी हो आप उसको मिला सकते हैं, और अगर आप 12 में पेपर दिए तो मिला लीजिए, अगर 11 में है तो आप ज़रूर देख लीजिए, 12 में इस तरह के पेपर आएंगे। और इसके अलावा अगर आप अलेवेंथ और ट्वेल्थ में नहीं है तो कोई अन्य क्लास में है जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ये इंटरमीडिएट का ग्रामर बहुत यूज़फुल होगा, क्योंकि ग्रामर वही सब में आता है। तो इसलिए आप वीडियो को ज़रूर देखें और समझें, आपके लिए बेनिफिशियल ही होगा। देखिए 316 डबल जेड, इसमें देखिए पहला क्वेश्चन जो आया आपका, what ever your task में भी अनसीन पैसेज है ये, इसी में से आपको आंसर खोजना है। तो चलिए मैं पहले क्वेश्चन पढ़ दे रहा हूँ, उसके बाद आंसर इसमें से खोज रहा हूँ। How should we do our work, हम अपना काम, टास्क है, हम अपना काम कैसे, हमें अपना काम कैसे करना चाहिए इसका। तो इसमें हल करने की ट्रिक जान लीजिए कि मतलब अर्थ आपको आना आए या आए, ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, ट्रिक से आप हल करिए। कुछ कीवर्ड इसमें से ले लीजिए। How should we do our task, हम अपना का, हमें अपना टास्क में कार्य होता है कैसे करना चाहिए। तो मतलब कि कुल मिला के do our task, we should do our task, इस पर ध्यान देना है कि हमें कम करना चाहिए, we do our task. अब कैसे करना चाहिए देखिए, when shall we never fall, दूसरा क्वेश्चन है हम कब असफल नहीं होंगे, या wherein lies the secret of true power, सच्ची शक्ति का रहस्य कहाँ निहित होता है। ये तीन क्वेश्चन इस पेज में, इसके बाद अगला क्वेश्चन चौथ अगले पेज में है। तो चलिए पहले इतना क्वेश्चन हम देख लेते हैं आंसर।
देखिए what should we do our task, हमें अपना काम कैसे करना चाहिए। तो आप इसको पैराग्राफ को पढ़ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये कहना है कि शुरुआत से पढ़ते चले जाइए, जहाँ टास्क की बात आई वहाँ रुकिएगा। और असफल कब हम नहीं होंगे और किसमें शक्ति का रहस्य है। तो ये सभी क्वेश्चनों का आंसर कीवर्ड आप ध्यान देखिए दे, दिए रहिए कि never fall secret of to fall. Whatever your task, पहला करें कि how should we do our task, तो इसका आंसर जब पढ़ेंगे आप तो we should do our task, इतना प्रश्न से लिखेंगे क्योंकि अब इस इंटरोगेटिव के असर्टिव चेंज कर लेंगे, we should इधर हो जाएगा, we should do our task, task यहाँ भी देखिए है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ कंसंट्रेट है ना, बाई कर देंगे, बाई कंसंट्रेटिंग, ठीक है। योर का अपने हिसाब से देंगे तो our our whole mind upon it, it का मतलब आ, मतलब कार्य पर, ठीक है। तो आपको इसको सिंपली अपने भाषा में बताएं, हमें अपना काम कैसे करना चाहिए। तो इसमें शुरुआत में ना what ever your task में भी आपका कार्य चाहे जो कुछ भी हो, concentrate your whole mind upon it, इस पर अपना पूरा ध्यान केंद्रित करिए। इस पार्ट को पढ़िए, फिर अपने भाषा में उसको उत्तर देने का प्रयास करिए। तो आप इसको कह देंगे we should do our task, ठीक है, by concentrating our whole mind upon it, अपना we should do our task by concentrating, I N G form कर देंगे बाई के साथ, और योर का और करेंगे our whole mind upon it, हमें अप, हमें अपना कार्य जो है अपने पूरे दिमाग को इस पर केंद्रित करके करना चाहिए। तो ये हो गया। Throw into it all the energy, इसको भी आप आगे भी लिख सकते हैं, थ्रो इन टू it इसमें लगा देना चाहिए, ऑल द एनर्जी पूरी ऊर्जा ऑफ it जिसके वी आर कैपेबल, हम योग्य हैं, तो क्योंकि वी के हिसाब से ना तो यू का वी हो जाएगा। बस ये इतना तक लिख देंगे, आपको पहले का आंसर एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर मिल जाएगा। अगर आप इस तरह से लिखे होंगे तो आपको तीन के तीनों नंबर मिल जाएंगे, नहीं तो आप इस तरह से नहीं लिख पाए होंगे, सेम टू सेम लाइन उतारे होंगे व्हेन से लेके कैपेबल तक, तब भी आपको कम से कम दो नंबर मिल ही जाएगा। तो इस तरह से ये हल किया जाता है। दूसरा है when shall we never fall, हम कब नहीं असफल होंगे। तो देखिए जब आप पढ़ते चले जाएंगे, आगे भी पढ़ ले रहे हैं कब असफल नहीं होंगे। तो इसमें देखिए दिया गया faultless completion of our small task, छोटे कार्यों की दोष रहित पूर्णता leads inevitably to larger task, अनिवार्य रूप से बड़े कार्यों की तरफ ले जाए। सी टू it, इसमें ध्यान रखना रखना चाहिए, या इसमें यह भी देखना चाहिए कि you rise by सी में देखने या ध्यान रखना, तो ध्यान रहे इसका अर्थ होगा। यह भी ध्यान रहे कि you rise by steady climbing, आप लगातार चढ़ के, स्टीडी माने होता है लगातार भी होता है, स्थिर कदम, स्थिर भी होता है, आप स्थिर कदमों से चढ़ के, राइज में चढ़ना भी होता है, क्लाइंब चढ़ना, राइज माने होता है you rise, rise मतलब आगे बढ़ना होता है, निकलना भी होता है, आगे बढ़ना। You rise by steady climbing माने इसका अर्थ होगा आप लगातार चढ़ करके, या स्टीडी मीन्स लगातार, या स्थिर, या ऐसे कहते हैं स्थिर कदमों से, ठीक है, चढ़ करके आग, आगे बढ़ते हो। And you will never fall, और कभी असफल नहीं होते। तो देखिए यहाँ कब असफल नहीं हो, कन्फर्म हो गया ना। तो आप बता दीजिए कि आप कि हम जो है लगातार जो है या स्थिर कदमों से चढ़ करके जो है आगे बढ़ते हैं और असफल नहीं होते हैं। तो आप ऐसे कह देंगे कि When when कब असफल नहीं होंगे बता दी कि when you की जगह वी कर देंगे, अपने हिसाब से बताना कि when we rise by steady climbing, जब हम स्थिर कदमों से आगे बढ़ते हैं या बढ़ेंगे तो एंड के लिए कामा लगा देंगे, तब यू की जगह वी, ठीक है, बी यहाँ सेल है तो आप बिल को सेल भी कह सकते हैं या बिल ही रहने देंगे, we shall never fall ऐसे कह देंगे। When we rise by steady climbing, जब हम स्थिर कदमों से आगे बढ़ेंगे कामा करके we shall never fall, तब हम कभी गिरेंगे नहीं, ठीक है। कैसे कैसे सीढ़ी पे चढ़ना है तो स्थिर कदमों से चढ़ोगे तो आप लड़खड़ाओगे नहीं, गिरोगे नहीं, ठीक है। तो इसी तरह से when we rise by steady climbing, जब हम स्थिर कदमों से चढ़ के आगे बढ़ेंगे आ, तो हम कभी नहीं गिरेंगे, इसका यही आंसर है। तो यहाँ अगर सी से लेके फाल तक जो बच्चे लिख दिए होंगे तो उनका भी एग्जामिनर दे ही देगा दो नंबर कम से कम, नहीं तो अब इस तरह से लिखेंगे तो आपको तीन के तीनों ही मिल जाएगा, और हो सकता है तीनों भी मिल जाए बिना पढ़े जैसे जाएगी तो वो बात की बात है, लेकिन सही तरीका जो है आंसर देने का मैं इसको बता दिया आपको, करेक्ट आंसर इसका इस हिसाब से देना चाहिए, तब आपको पूरा पूरा नंबर मिलेगा। अगर एग्जामिनर पढ़ के जाचेगा तब भी पूरा देगा। Wherein lies the secret of true power, सच्ची शक्ति का रहस्य कहाँ पर निहित होता है। तो जब अब देखिए प्रश्न को पढ़ते चले जाएंगे तो देखिए खोजने का प्रयास करिए उसके आगे, सच्ची शक्ति का रहस्य। तो आगे कह रहे हैं कि लगातार कदमों से चढ़ के हम आगे बढ़ते हैं, कभी असफल नहीं होता है। And herein lies the secret of true power, और इसमें सच्ची शक्ति का रहस्य निहित होता है। इस क्वेश्चन का आंसर है कि wherein lies the secret of true power, सच्ची शक्ति का रहस्य कहाँ निहित होता है। तो यहाँ देखिए सच्ची शक्ति के रहस्य के बाद यहाँ देखिए ना कि पढ़ते जाएंगे एंड here in lies, और इसी में निहित होता है the secret of true, इसी में मतलब इसके पहले जो बात किया गया कि सी टू it, यह भी ध्यान रहे कि you rise by steady climbing, स्थिर कदमों से आप चढ़कर आगे बढ़ते हैं, and you will never fall, और कभी असफल नहीं होते हैं, गिरते नहीं हैं। तो सीधी सी बात है स्टीडी क्लाइंबिंग में जो है सच्ची शक्ति का रहस्य बताया गया कि, कि किसी के बारे में बात की कि you rise by steady climbing, तो the secret of true power lies, ठीक है, लाइज इन स्टीडी क्लाइंबिंग, बस इतना केवल आपको यहाँ से लिख ले लेना है, स्टीडी क्लाइंबिंग ले लेना है। और इसमें थोड़ा सा और आगे बा, बात करेंगे ना कि पढ़ते चले जाएंगे तो इसमें एक बात और कहा गया है, मेंटल एंड स्पिरिचुअल एनर्जी, ठीक है, मानसिक और आध्यात्मिक ऊर्जा। अगर मानसिक रूप से और आध्यात्मिक रूप से आप एनर्जी रहेगी आपके अंदर तो उस, उसमें शक्ति रहते, तो आप इसको भी आप लिख देंगे तो और बेटर हो जाएगा। तो the secret of true power lies in steady climbing and, and करके आप कर देंगे ना, एंड करके मेंटल एंड स्पिरिचुअल एनर्जी, बस इतना ही लिख देना है। एंड की जगह एज वेल एज भी लिख सकते हो।
ठीक, क्योंकि इसमें दिया ना कि foolish waste all their mental and spiritual energy in frivolity, मूर्ख लोग अपनी सारी मानसिक और आध्यात्मिक ऊर्जा को, ऊर्जा मतलब शक्ति को तुच्छता में नष्ट कर देते हैं, मूर्खतापूर्ण बकवास में, फुलिश चैटर में, सेल्फिश आर्गूमेंट, स्वार्थपूर्ण तर्क में, not to mention physical excesses, माने हानिकारक शारीरिक अधिकता की तो बात ही क्या, मतलब अधिक ज़्यादा खाने पीने में भी नष्ट करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये सब भी इससे रिलेटेड है, तो इसमें मेंटल एंड स्पिरिचुअल एनर्जी आप ऐड कर देंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो how do foolish waste their energy, मूर्ख लोग अपनी नष्ट एनर्जी माने ऊर्जा को कैसे नष्ट करते हैं, तो चलिए देख लेते हैं। इसका अर्थ सीधे सीधे मतलब मूर्ख लोग अपनी शक्ति नष्ट कैसे नष्ट करते हैं, तो यहाँ देखिए दिया गया the foolish waste all their mental and spiritual energy in frivolity, foolish chatter or selfish argument, not to mention the physical exercise. ये पूरा आपका आंसर है चौथे का। ठीक है, तो डी का पूरा आंसर आपको यहाँ से यहाँ तक ही लिखना पड़ेगा। देखिए अगला क्वेश्चन है ई वाला, which word in the passage is the opposite of false. Passage में किसका मतलब होता है, कौन सा विलोम है फॉल्स का, तो फॉल्स की जब पैसेज पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा true, this and here in line the secret of true power, उस लाइन में आपको ट्रू मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा। What is mean by the to concentrate, concentrate माना होता है ध्यान केंद्रित करना, तो इसका क्या मतलब है, तो मतलब इसका कंसंट्रेट मतलब फोकस करने, अपना दिमाग फोकस करो, कंसंट्रेट करो, तो फोकस टू कंसंट्रेट मीन्स होता है टू फोकस, ठीक है, या फोकस द माइंड भी लिख सकते हो, दिमाग को केंद्रित करना। Give the antonyms of foolish, foolish का विलोम लिखो, फुलिश माने मूर्ख होता है तो वाइज माने बुद्धिमान हो जाएगा। चलिए आप देखते हैं दूसरा क्वेश्चन जो आया है, निबंध आया है, तो निबंध importance of games and sports, खेल का महत्व बताना है। Steps for making cities clean, नगरों को स्वच्छ रखने के लिए उठाए गए कदम। Your aim of in life, जीवन में आपका उद्देश्य, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको हम पहले बार बताए थे कि हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएगा जरूर किसी न किसी सेट में, तो आप इसको तैयार किए होंगे तो ठीक है। इसकी वीडियो भी चैनल पे आपको हमारे मिल जाएगी, सर्च कर लीजिए योर एम ऑफ लाइफ या your aim in life by Ramesh sir या by RM ENGLISH CLASSES आपको मिल जाएगा, और एक्सीलेंट में भी दिया है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए तीसरा क्वेश्चन कर रहा है कि write letter to principal of your school to provide library books to students. इसमें कह रहा है कि लेटर लिखना प्रिंसिपल को अपने स्कूल के, कहना कि प्रोवाइड प्रदान करें लाइब्रेरी बुक्स, पुस्तकालय से किताबें टू स्टूडेंट्स, विद्यार्थियों को, विद्यार्थियों को किताबें उपलब्ध कराने के लिए प्रिंसिपल को लिखना बहुत सिंपल है, आप इसको आराम से लिख सकते हैं। टू द प्रिंसिपल कल के अपने स्कूल का नाम, अपनी समस्या, योर्स ओबीडिएंटली लास्ट में X Y Z. Write letter to the editor of national daily showing your concern over increasing price rise. इसको भी बताया गया था कि एडिटर के ऊपर एक हंड्रेड परसेंट आएगा, आप इसको भी ज़रूर तैयार कर लेना।
तो देखिए इसमें क्या कि एडिटर संपादक को लिखना, समाचार राष्ट्र नेशनल डेली मतलब राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र के संपादक को लिखना है, उन्हें शोइंग यह दिखाना है कि your concern अपनी चिंता प्रकट करना ओवर इंक्रीजिंग प्राइस राइज, बढ़ती हुई महंगाई, प्राइस राइज माने मूल्य वृद्धि है, बढ़ती हुई इंक्रीज में बढ़ती हुई प्राइस राइज माने मूल्यों की वृद्धि, मूल्यों की जो वृद्धि बढ़ती जा रही है मतलब बढ़ती हुई महंगाई जो हो रही है उस पर अपनी चिंता जाहिर करना है कि भाई पेपर में निकलवा दीजिए कि एडिटर से कह दीजिए कि इतना बढ़ती हुई महंगाई, इतना कीमतों में वृद्धि हो रही है, इसके बारे में आप कृपया छाप दीजिए ताकि सभी अधिकारियों का, सभी जो जिम्मेदार हैं उनका ध्यान इस तरफ आकर्षित हो जाए। इन दोनों में से किसी एक पर लिखना है। चलिए सेक्शन नंबर सी देखते हैं। अब सेक्शन सी में क्या है, करेक्ट ऑप्शन करना है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है one who sees the dark side of thing a thing is called, वह व्यक्ति जो किसी भी चीज़ में डार्क साइड, डार्क साइड माने होता है निराशा, मतलब अंधकार में पहलू पक्ष को देखता है, मतलब निराशा को दिखाई, हर चीज़ में जिसको निराशा दिखाई पड़ती है उसको कहते हैं हम निराशावादी। तो इसकी अंग्रेजी एक शब्द में होता है पेसिमिस्ट, पेसिमिस्ट माने होता है निराशावादी। वहीं अगर ब्राइट साइड होता तो ऑप्टिमिस्ट हो जाता, ठीक है, इसका उल्टा ऑप्टिमिस्ट होता, लेकिन आपको ऑप्शन डार्क साइड बताना तो पेसिमिस्ट आपका करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। और the apple of one's eyes माने आंखों का तारा इसका अर्थ होता है, तो इसका मीनिंग बताना है। तो वेरी डियर, जो बहुत प्रिय हो उसको कहते हैं इस आंखों का तारा है, बहुत प्रिय है। जैसे Ram was apple of Dasharath eye, Ram Dasharath की आंखों के तारे थे, मतलब वेरी डियर थे, बहुत प्रिय थे। Every child is apple of his mother's eye, प्रत्येक बच्चा अपनी माँ की आंखों का तारा होता है। तो वेरी डियर इसका आंसर हो जाएगा। सिनोनिम्स ऑफ डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय माने नष्ट करना, तो डेमोलिश माने गिरा देना, ढा देना, नष्ट कर देना, ये सब होता है, ठीक है। अब what is the time in your watch, तो इसमें the which word in the sentence has an error, इस वाक्य में किस शब्द में is an error, गलती है। तो देखिए व्हाट तुम्हारी घड़ी में क्या बजा है, तो मेक अंग्रेजी जो है समय बताने के लिए इन कभी नहीं लगता, इन इसलिए गलत है, इन की जगह क्या लगता है, बाई सही है, ठीक है। तो बाई नहीं लिखा है इसलिए इन गलत है। घड़ी द्वारा समय बताने के लिए मेक अंग्रेजी बाई लिखा जाता है, इतना ध्यान देना। एंटोनिम्स ऑफ बेटर, बेटर माने अधिक अच्छा होता है तो अधिक खराब इसका हो जाएगा एंटोनिम्स वर्स, क्योंकि कंपेरेटिव डिग्री तो इसका एंटोनिम्स कंपेरेटिव डिग्री ही वर्स हो जाएगा, W O R S E. पांचवा क्वेश्चन आपका है change any one of the following into indirect narration, indirect narration बताना है। तो Mahesh said to Rita, interrogative है तो सेड टू का आस्क्ड हो जाएगा, महेश आस्क्ड रीता। उसके बाद what second type करा था तो एक कंजक्शन भी हो जाता है, what are you, अब व्हाट के बाद सब्जेक्ट हो जाएगा, यू को रीता के अनुसार बदलेंगे सी, आर का सी के अनुसार वाज हो जाएगा, किसी के साथ एक वचन लगता है। What she was doing, here का क्या हो जाएगा, देयर हो जाएगा, ठीक। तो Mahesh asked Rita what she was doing there हो जाएगा, फुल स्टॉप उसके बाद लग जाएगा। अगला माई टीचर, देखिए एक ही करना है, चेंज एनी वन एक ही करना है, लेकिन सब में दो दो दिए, एक ही करना है, लेकिन मैं दोनों बता दे रहा हूँ जानकारी के लिए क्योंकि आपको पेपर सॉल्व करना है तो सभी समझ में आ जाना चाहिए ताकि।
The teacher said to the students do not quarrel with one another. तो इम्परेटिव सेंटेंस है तो इसलिए द टीचर, अब यहाँ मना किया जा रहा है तो फॉरवर्ड कर दीजिए। The teacher forbade the students, तो फॉरवर्ड के साथ do not को, को हम हटा के टू केवल लगा to quarrel with one another, अध्यापक विद्यार्थियों के एक दूसरे से झगड़ा करने के लिए मना कर दिया। तो ये भी सही है। अगर आप फॉरवर्ड से नहीं बनाए हैं पेपर में, इसको आर्डर से बना सकते हैं, आर्डर द स्टूडेंट्स भी कर सकते हो फॉरवर्ड की जगह। तब यहाँ टू की जगह जो है not to लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा? Not to. सही दोनों है, चाहे जिस तरीके से बना दो। Combine any one of the following as directed. Where are you going, I do not know. मैं तुम कहाँ जा रहे हो मैं नहीं जानता हूँ। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है तो इसको सबसे पहले करना देना पड़ेगा I do not know, मैं नहीं जानता हूँ। उसके बाद वेयर हो जाएगा, वेयर के बाद सब्जेक्ट हमेशा लिखा जाएगा क्योंकि ये इसमें इनडायरेक्ट का रूल लगता है, ठीक है। पहला वाक्य प्रश्नवाचक है, दूसरा वाक्य असर्ट मतलब प्रश्नवाचक नहीं है, तो तो हम क्या करते हैं कि दूसरे वाक्य को हम कंजक्शन से जोड़ते हैं। डब्ल्यू एच फैमिली है तो उसी से, नहीं तो इफ़ या वेदर से जोड़ते हैं। उसके बाद सब्जेक्ट लिखते हैं, तो वेयर और इनडायरेक्ट के नियमों का पालन करते हैं। तो मैं नहीं जानता हूँ कि वह कहाँ जा रहा है, इस तरह से होगा, क्योंकि कंजक्शन के बाद ये कंजक्शन लगा दे तो हमेशा सब्जेक्ट लिखा जाएगा। तो फिर यू को लिखेंगे, यू को हमको बदलना पड़ेगा क्योंकि इनडायरेक्ट का रूल भी लगता है, इसमें हील हो जाएगा। आर का इज़ हो जाएगा क्योंकि ये प्रेजेंट में ही है, तो इसलिए प्रेजेंट में ही लिखेगा वेयर ही इज़ गोइंग का गोइंग हो जाएगा। इसका अर्थ हो गया I do not know where he is going, मैं नहीं जानता हूँ कि वह कहाँ जा रहा है। तो उसके बाद फुल स्टॉप लगेगी, इतना ध्यान देना, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा। He was fined, he was imprisoned, compound बनाना, उसे उस पर फाइन लगाया गया और उसे जेल में डाल दिया गया, जुर्माना लगाया गया उस पर, जेल भी डाली। तो इसमें सीधी सी बात है, he was fined as well as कर दीजिए, एज वेल एज इम्प्रिजन्ड, ठीक है ना। उस पर फाइन लगाया गया, साथ ही साथ जेल डाल दिया गया, जेल में डाल दिया गया। एज वेल एज माने और भी, ये भी सही है। अगर आप एंड से बनाएं तब भी चल जाएगा, he was fined and imprisoned तब भी चल जाएगा। ऐसे भी कहते हैं he was both fined and imprisoned, ये भी सही है। He was not only fined but also imprisoned, ये भी चल जाएगा। इस तरह से जोड़ बताने वाले कंजक्शन से आप कंपाउंड बना देंगे। अगला है ट्रांसफॉर्मेशन है, कंपेरेटिव डिग्री में बदलना। ये दिया है कि Jammu is not so hot as Delhi, Jammu उतना गर्म नहीं है जितना कि दिल्ली। तो सीधी सी बात है, वही अर्थ होना चाहिए, तो दिल्ली इज हाटर हो जाएगा, हाटर देन जम्मू, ठीक है ना। जम्मू उतना गर्म नहीं जितना कि दिल्ली, कहने मतलब दिल्ली जम्मू से अधिक गर्म है, तो Delhi Delhi is hotter than Jammu हो जाएगा, हॉट का हाटर हो जाएगा, देन लग जाएगा, सो एज हट जाएगा। Who can do it, passive voice हो गया कि, तो देखिए इस दो तरीके से बना सकते हो, बाई होम कर दीजिए, बाय होम, उसके बाद सहायक क्रिया लगेगी can, by whom can it subject लगेगा, फिर बी लिखा जाएगा, डू का थर्ड फॉर्म डन हो जाएगा, प्रश्नवाचक निशान लगता है। By whom Can it be done, इसके द्वारा, ठीक है, by whom can it be done, यह किसके द्वारा किया जा सकता है। या ऐसे कह सकते, ऐसे भी कह सकते हो who can it be done by, last में भी कह सकते हो who can it be done, तब ला बाद में लगेगा। बाय हुम, बाय शुरू में लगाओगे तो हु का हुम हो जाएगा, नहीं तो हु से भी बना सकते हो, लास्ट में बाय लगेगा, दोनों सही। Correct any one of the following sentence. There, there I am large number of girls in this school, इसमें क्या गलती है? इस स्कूल में लार्ज नंबर ऑफ गर्ल्स माने विशाल संख्या में लड़कियां हैं, बहुत सी लड़कियां हैं। तो सीधी बात, जब बहुत सी लड़कियां I am तो लगेगा ही नहीं, आर लगेगा, ठीक है, तो सही हो जाएगा आपका। He is tired in doing this work, वह इस काम को करने, करने में थक गई है, थका हुआ है। तो टायर्ड साथ इन नहीं लगता, ऑफ लगता है। टायर्ड ऑफ माने होता है उससे थक जाना, डूइंग दिस वर्क, टायर्ड साथ ऑफ लगता है, तो इन हटा के ऑफ कर देंगे, सही हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ, use any one of the following pairs, किसी दो पेयर में से किसी एक पेयर को आपको अपने वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे मतलब आइडल, आइडल माने सुस्त, ठीक है, ही इज आइडल फेलो, वह सुस्त व्यक्ति है, इस तरह से देख सकते हैं। आइडियल माने आदर्श, he is my ideal teacher, ये आइडियल फ्रेंड, आइडियल नेबर, आदर्श पड़ोसी है, मित्र है, टीचर है, कुछ भी कह सकते हैं। बर्थ माने जन्म, जन्म, जन्म होता है, तो what is your date of birth, तुम्हारा जन्म का दिन क्या है, जन्म दिन क्या, तारीख क्या है। बर्थ माने होता है रेलगाड़ी में बैठने या, या सोने का स्थान, जो मतलब ऊपर सीट होती है बर्थ ना, ठीक है, ठीक है। ही बुकड द बर्थ, ठीक है, सीट फॉर हिमसेल्फ, वह स्वयं के लिए बर्थ को क्या किया, बुक कर लिया था। जो उससे सोने के लिए जो सीट होती है ट्रेन में, उसको बर्थ कहते हैं। चलिए अब देख लेते हैं ट्रांसलेशन देख लेते हैं। मेजर उस्मान हमारे देश के प्रसिद्ध योद्धा हुए हैं, तो मेजर उस्मान नाम है, मेजर उस्मान ही रहेगा। उसके बाद आ, हुए हैं कि हैज़ बीन हो जाएगा। Major Usman has been famous, a famous warrior, एक प्रसिद्ध योद्धा, योद्धा का अंग्रेजी हो जाएगा। तो Major Usman has been a famous warrior of our country, हमारे देश के। ये इसका अर्थ है। मैं फटाफट बता दे रहा हूँ, आप इसको नोट भी कर सकते हैं, नहीं तो मिला लीजिए। आप इस तरह से किए हैं तो हंड्रेड परसेंट सही है, बाकी थोड़ा बहुत इधर उधर किए हैं तब भी आपका चल जाएगा, लेकिन जो करेक्ट एकदम सही है इसका आंसर मैं बता रहा हूँ। तो Major Usman has been a famous warrior of our country, पहले वाक्य का हो गया। दूसरे वाक्य है जब पाकिस्तान ने हमारे देश पर आक्रमण किया, इसकी अंग्रेजी में when Pakistan attacked our country. देखिए आक्रमण की एक अटैक्ड कर सकते हो या एक शब्द है इनवेडेड, इनवेडेड माने आक्रमण करना या चढ़ाई करना, ठीक है। तो व्हेन पाकिस्तान अटैक्ड या इन्वेडेड आवर कंट्री, ध्यान देना अटैक या इन्वेडेड के साथ आन नहीं लगता, पर अंग्रेजी अपने आप वो मान लिया जाता है, किसी पर आक्रमण करना इन्वेडेड या अटैक्ड माने होता है, अटैक्ड या इन्वेडेड आवर कंट्री। तो हम उन्हें अपने देश की रक्षा के लिए भेजा गया, तो के लिए हम केवल कामा लगा देंगे। उन्हें भेजा गया पैसिव वॉइस में, तो he was sent, he was sent, उन्हें भेजा गया। किस लिए भेजा गया? टू डिफेंड द कंट्री, देश की रक्षा के लिए। टू डिफेंड माने रक्षा के लिए, किसके लिए? द कंट्री, देश के।
अगला है, राजौरी के युद्ध में वे मारे गए। तो पहले वे मारे गए किसी द्वारा ही मारे गए होंगे, पैसिव वॉइस में ही वाज किल्ड, वह मारे गए या वे मारे गए, भाई एक ही लोग हैं तो वे भले उनके सम्मान में कह दिए गए तो ही ही लगेगा। He was killed in the battle of, in the Rajouri के युद्ध में, तो in the battle of Rajouri. Rajouri की स्पेलिंग ध्यान देना, या स्थान का नाम इसकी स्पेलिंग होती है R A J O U R I, Rajouri. He was killed in the battle of Rajouri. किंतु उनकी वीरता को हम नहीं भूल सकते। तो इसकी अंग्रेजी को but we can not forget his bravery, but we can not forget his bravery माने बहादुरी या वीरता या बोल्डनेस भी कह सकते हो। उन्होंने कभी भी अपने जीवन की चिंता नहीं की। इसकी अंग्रेजी he never worried about his life, he never, उन्होंने कभी नहीं वरीड माने चिंता की। वरीड के साथ हमेशा फिक्स प्रीपोजिशन अबाउट लगता है, अबाउट his life माने अपने जीवन की। ठीक है, अंग्रेजी ऑफ नहीं लगेगा, अबाउट लगेगा, अबाउट his life किसी चीज़ के बारे में। एक बार वे युद्ध में घायल हो गए। इसके अंग्रेजी once he got injured in the war, in the war. Once माने एक बार ही, गाट इंजर्ड मतलब घाव को प्राप्त कर लिए या घायल हो गए, बातें की वह गाट इंजर्ड, यहाँ बेटर वर्ड होगा। या बी के मुंडेड लिख दिए होंगे तब भी चल जाएगा, बी के माने हो गए, वुंडेड माने घायल, इन द वार युद्ध में। अगला है कुछ सिपाही उनके लिए बहुत दूर से थोड़ा सा पानी लाए। ठीक है, तो कुछ सिपाही तो सम सोल्जर्स हो जाएगा, some soldiers, S O L D I E R S. Like अंग्रेजी हो गया brought, B R O U G H T. Some soldiers brought some water, कुछ पानी लाए, फॉर देम माने उनके लिए। ठीक है, some soldiers brought some water for them, उनके लिए। बहुत दूर से कहेंगे हो गया फ्रॉम ए लॉन्ग डिस्टेंस, बहुत दूर से मतलब बहुत लंबी दूर से, फ्रॉम ए लॉन्ग डिस्टेंस माने होता है बहुत दूर से, D I S T N C E. क्योंकि वे बहुत प्यासे थे, because they were very thirsty. वे मतलब जो सिपाही लोग थे, ज़्यादा सिपाही हैं तो इसलिए वे एक से ज़्यादा है तो दे लगेंगे। Because they were very thirsty, T H I R S T Y, thirsty माने होता प्यासे। हाँ, उसके बाद जो है किंतु उस वीर ने वह पानी स्वयं नहीं किया, स्वयं नहीं पिया। But that hero, but that hero माने होता वीर, या वैसे ब्रेव माने भी होता बहादुर या वीर, बोल्ड, ठीक है, बोल्ड भी कह सकते हो, लेकिन यहाँ हीरो ज़्यादा से बेटर पड़ेगा, हीरो माने भी वीर। But that hero himself did not drink that water, himself माने स्वयं, did not drink नहीं पिया, that water माने, अ, उस पानी को। बट that hero himself, अ, या that bold भी कह सकते, लिख दिए हैं तब भी चल जाएगा, बोल्ड माने भी या ब्रेव माने भी दोनों चल जाएगा। That brave hero या बोल्ड, ठीक है। अ, लेकिन तब ना नाउन भी लिख देना बेटर माना जाएगा, बोल्ड मैन या ब्रेव मैन, ठीक है। लेकिन हीरो लिख देंगे तो कोई दिक्कत ही नहीं, नाउन का भी काम कर देगा, एडजेक्टिव की जरूरत नहीं पड़ेगी। But that hero himself did not drink that water, स्वयं उस पानी को नहीं पिया। उन्होंने वह पानी एक दूसरे प्यासे सिपाही को दे दिया, ठीक है। He gave that water, उन्होंने उस पानी को दे दिया, to another thirsty soldier. To another, another माने होता है एक दूसरा, another, A N O T H, इसमें एन और अदर जुड़ा रहता है ना, तो अनदर माने एक दूसरा। He gave that water to another thirsty soldier, किसको दे दिया? अनदर थर्स्टी सोल्जर, प्यासे सिपाही को। कुछ देर बाद उनकी मृत्यु हो गई, इसकी अंग्रेजी he, he died after some time, he died after some time या after some time comma he died, दोनों सही है। ऐसे वीर और दयालु व्यक्ति को हम कभी नहीं भूल सकते हैं, वी भूल सकेंगे, ठीक है। We will never forget, हम कभी भूल नहीं सकेंगे या भूल नहीं भूलेंगे नहीं। We will never forget, हम कभी नहीं भूल सकेंगे। Such a brave and kind person, such a brave, brave माने होता है वीर, क्योंकि यहाँ एडजेक्टिव की जरूरत है तो ब्रेव लिखा हो, ब्रेव एंड, uh, काइंड पर्सन, दयालु आदमी के काइंड पर्सन कर दीजिए, या फिर आप कह सकते हो मर्सीफुल पर्सन। इस तरह से ट्रांसलेशन हो गया। देखिए आपका ग्रामर पोर्शन कवर हो गया। लिटरेचर में देख लेते हैं क्या क्या आया। लिटरेचर में देखिए यहाँ चालीस वर्ड में लिखने के लिए दो क्वेश्चन दिए गए हैं, दोनों में ऑप्शन है। जिससे पहला क्वेश्चन है whom did M Hamel blame for not paying proper attention to the study of the French. French भाषा के अध्ययन के लिए उचित ध्यान न देने के लिए, अ, एम हैमल किसको दोषी ठहराए? या फिर who was the rat trap seller, चूहादानी विक्रेता कौन था, how did he make them, वो उन्हें कैसे बनाता था। तो इन दोनों में से किसी एक को करना था। और अगला है व्हाट, ठीक है, ये सभी क्वेश्चन मैं अपलोड भी किया हूँ चैनल पे, जो लोग ग्यारह में हैं बारह के लिए आप देख सकते हैं, राजू प्रकाशन की बुक से अपलोडेड है। What was the importance of garbage for children in Seemapuri. Seemapuri में बच्चों के लिए कूड़ा करकट का क्या महत्व था। What did Gandhi ji do for Champaran, Champaran के लिए गांधी जी ने क्या किया। तीन दोनों में से किसी एक का लिखना था। चलिए आगे देखते हैं। आठवां क्वेश्चन है what answer any one of the following question in about eighty word, अस्सी शब्द में लिखना है long. What did Douglas decide to overcome his fear of water, Douglas पानी के प्रति अपने भय पर विजय पाने के लिए क्या करने का निश्चय किया। ये कहानी आपको, अ, ठीक है, डीप वाटर से लिया गया है, उसमें से लिखना है। या फिर describe the plight of rag pickers, कूड़ा बीनने वालों की दुर्दशा का वर्णन करो, या प्लाइट मीन्स दशा या दुर्दशा, कूड़ा बीनने वालों की कंडीशन का दशा का वर्णन करो, प्लाइट का दर्द। As depicted in the lesson lost spring, lost spring part में जिस प्रकार से डिपिक्टेड माने चित्रित किया गया है या वर्णन किया गया है, ठीक, ठीक है, ये लोस्ट स्प्रिंग से दिया है, तीन दोनों में से एक ही लिखना है आपको, ठीक। अगला है read the following extract carefully, answer the questions that follow. निम्नलिखित सार अवतरण को सावधानीपूर्वक पढ़ो, उसमें से उत्तर दो। तो ये देखिए आपका a thing of beauty is joy forever, तो ए थिंग ऑफ ब्यूटी कविता ही है उस, ठीक है, तो उसी से आपको लिखना है।
इसमें देखिए तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तो तीनों क्वेश्चन का आंसर जो है इसी स्टैंजा से आपको देना है। आप इसको ज़रूर किए होंगे। पहला क्वेश्चन था what does the poet feel about thing of beauty, सुंदरता वाली चीज़ के बारे में कवि क्या महसूस करता है, या what does the poet mean by it it will never pass into nothingness, कवि का क्या तात्पर्य है इस लाइन से कि यह कभी शून्यता में परिवर्तित नहीं होगी, या in what sense a thing of beauty is a joy forever, किस प्रकार से सुंदरता वाली चीज़ हमेशा के लिए आनंद होती है। तो इसी में से इसका सब आंसर मिल जाएगा। अगर आप पूरा डिटेल आंसर देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाइए, सर्च कर लीजिए all stanza type questions from a thing of beauty by Ramesh sir या RM English classes surapur, आपको मिल जाएगा, सब अपलोड है। यहाँ सेंट्रल आइडिया तीन में से एक करना था, ये भी अपलोडेड है, सभी सेंट्रल आइडिया इसको भी देख सकते हैं। चलिए देख लेते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन है, हुआ आज हेना हाना कौन थे, how did Hannah meet Sadao, Sadao से कैसे मिले। ये जो बड़ा सा क्वेश्चन, बड़ा सा पार्ट है सप्लीमेंट्री का, उसमें से दिया गया है। Describe the enemy, describe the environment of Antarctica के वातावरण के वर्णन करो। तो इन दोनों में से अंटार्कटिका जो पार्ट है, मतलब journey to the end of the earth, तो उससे लिया गया ये। तो आप बड़ा पार्ट अगर समझ के नहीं पढ़े होंगे तो आप इसको ज़रूर लिख दीजिए, दोनों में से चाहे जिसको जो भी आता है वो लिखना था। What was the third level where what is situated, third level कौन था या क्या था, वेयर वाज इट सिचुएटेड, ये कहाँ स्थित था। तो, तो इसके बारे में थर्ड लेवल पार्ट है, पहला पार्ट है सप्लीमेंट्री को उसी से लिया गया है। What was the astrologer's prediction about the tiger king's death, tiger king के मौत के बारे में ज्योतिषी की क्या भविष्यवाणी थी। तो ये भी टाइगर किंग दूसरा पार्ट है, तो उसी से लिया गया है। तो इन दोनों में से चाहे जिसको एक को लिखना है, ये सभी अपलोडेड हैं पार्ट, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो चैनल पे मिल जाएगी इसकी क्वेश्चन आंसर पूरा, सेम टू सेम यही सब क्वेश्चन है। Answer any one of the following question in about eighty words, करें कि अस्सी वर्ड में लिखना है, लॉन्ग क्वेश्चन सप्लीमेंट्री से है। How did doctor Sadao save the life of the American war prisoner, doctor Sadao America के युद्ध के कैदी के जीवन कैसे बचाए। And how did Hannah help in doing so, Hannah ऐसा करने में कैसे मदद की। तो इसको लिखो, जो बड़ा पार्ट है द एनिमी उससे लिया गया है, जो ठीक है ज़्यादा पेजेस में लिखा गया पार्ट है। या फिर हुआ सैम विनर, सैम विनर कौन था, what did he write in his letter to Charlie, Charlie के लिए अपने पत्र में उसने क्या लिखा है। तो ये तो पहले पार्ट से ही आ गया है द थर्ड लेवल। तो इस तरह से बहुत बच्चे इसको ब्लांक बड़ा पार्ट समझ के इसको नहीं पढ़े हैं तो आप इसको कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एक पार्ट चाहे जो आप छोड़ दिए होंगे तो भी आपका समस्या नहीं होगी होगी, क्योंकि ऑप्शनल है तो दो में से एक ही करना है, नंबर उतना ही मिलना है। तो इस तरह से ये था सारा पेपर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, आपको पेपर भी हल करने का तरीका भी पता चल गया होगा। अब इस तरह से मिला भी लिए होंगे जो लोग थे बारह में। अगर आप अगला सेट जो है मैं हल करूँगा, ठीक है, वाई ए बी वाला सेट, तो उसको भी मैं हल करूँगा। बाकी आप चाहे जिस ज़िले के हो आप बताइए आपका पेपर का सेट क्या था, उसको मैं सॉल्व कर दूँगा ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video. Video पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें ताकि सभी विद्यार्थी पढ़ सकें।
हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज क्लास ट्वेल्व यूपी बोर्ड का ये देखिए तीन सौ सत्रह ए बी ये क्वेश्चन पेपर है, इसको हम हल करते हैं इंग्लिश का। इसके पहले हम तीन सौ सोलह, सॉरी तीन सौ सत्रह नहीं, तीन सौ सोलह, तीन सौ सोलह डबल ए हल कर चुके हैं और डबल जेड हल कर चुके हैं। अब ए बी हल करने जा रहे हैं। वो दोनों सुल्तानपुर ज़िले का और जौनपुर ज़िले का पेपर था जो मैं सॉल्व किया हूँ, ठीक है। तो उसके बाद जो है अब ये कानपुर ज़िले का पेपर है जो मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ। इस तरह से आपका चाहे जिस ज़िले का पेपर हो, आपको इस चैनल पे सभी आपको सॉल्व मिल जाएगा। आप ज़रूर कमेंट करके बताइए आपका कौन सा पेपर है और किस पेपर का आपको सोल्यूशन चाहिए। अब चलिए देख लेते हैं इसको। जो है क्लास बारह में जो लोग पेपर देख रहे हैं वो लोग मिला लें कितने क्वेश्चन सही हैं, जो ग्यारह में हो देख लें किस तरह के क्वेश्चन आते हैं ताकि उनको आगे दिक्कत ना हो। और इसके अलावा जो अलेवेंथ और ट्वेल्थ के अलावा कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो यूजफुल होगी, क्योंकि इंटर का ग्रामर हर जगह काम देगा, एसएससी हो चाहे बैंक हो चाहे रेलवे हो चाहे TET super TET T G T, हर जगह इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए आप इसको ज़रूर देख लीजिए। देखिए सौ नंबर का पूर्णांक है, तो इसमें पहला क्वेश्चन जो है आपका अनसीन पैसेज आया है, तो अनसीन पैसेज भी मैं सॉल्व कर दे रहा हूँ। What should be the aim of education, शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए। तो देखो कुछ ट्रिक होती हैं कि मतलब कीवर्ड हम ले लेते हैं कि एम ऑफ एजुकेशन कीवर्ड इसमें है। Bread is more important than anything else, bread जो है जीविका जो है, ब्रेड जो है मतलब भोजन होता है किसी भी चीज़ से ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। Do you agree, क्या तुम सहमत हो? If not, यदि नहीं तो वाई, क्यों? What type of man should be produced by education, शिक्षा के द्वारा किस तरह के व्यक्ति को उत्पादित करना चाहिए, मतलब तैयार करना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं हम इसको, हम पुराना पढ़ के इसको ट्रिक के माध्यम से बता देते हैं। इस तरह से आपको डायरेक्ट आंसर बता दे रहा हूँ, आप इसको पढ़ भी सकते हो। जब आप पहला क्वेश्चन देखेंगे, what should be the aim of education, शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए, तो इसका करेक्ट मैं आंसर बता दे रहा हूँ। The M of education पहले आप लिख देंगे, उसके बाद शुड भी इधर ले आकर देंगे, शुड भी शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। अब यहाँ देखिए कि नॉलेज की बात की जा रहा है तो, तो इन तो आप कर देंगे इंक्रीजिंग नॉलेज, ठीक है, ज्ञान को बढ़ाना होना चाहिए पहली बात तो। इंक्रीजिंग नॉलेज, इंक्रीजिंग अपने मसले I N C R E S I N G, क्योंकि इंक्रीज की बात किया जा रहा है तो इंक्रीजिंग आप लगा दीजिए। इंक्रीजिंग नॉलेज के बाद आपको क्या करना चाहिए, ज्ञान बढ़ाना चाहिए। और क्या, फिर आगे पढ़ने पढ़ते चले जाएंगे, अर्न लिविंग की है, लिविंग माने होता है जीविका, तो आप कह दीजिए कि earning living, I N G form कर देंगे जीरंट, अर्निंग लिविंग कर देंगे कामा करके। इंक्रीजिंग नॉलेज ज्ञान बढ़ाना, जीविका कमाना, लिविंग मीन्स होता है जीविका।
एंड करके एक चीज़ और बता दो, और क्या इसका उद्देश्य बता दें, मेकिंग गुड सिटीजन्स, इतना बता देना बस, और अच्छे नागरिकों को बनाना, यही जो है शिक्षा का उद्देश्य है। तो फिर से बता देना है शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए, तो बता दें कि the aim of education should be increase increasing knowledge, ठीक है, अर्निंग लिवलीहुड का दो या लिविंग, लिविंग क्या लिवलीहुड से answer, and making good citizens, ये आपका पहले का आंसर है। और जो लोग इस तरह से लिखे हैं हंड्रेड परसेंट उनका सही है, तीन के तीन नंबर पाएंगे, एक भी कटेगा नहीं। अगर जो इस तरह से नहीं लिखे हैं, आप अपने मन से थोड़ा सा ये केवल लाइन मैच करके थोड़ा इधर उधर से भी लिखे हैं तो वो दो नंबर पा जाएंगे। अगला है bread is more important than anything else, bread किसी अन्य चीज़ से अधिक महत्वपूर्ण है। Do you agree, क्या तुम सहमत हो? If not why, यदि नहीं हो तो क्यों? इस प्रश्न के इंडिकेशन से है कि मतलब कि आप नहीं हैं सहमत और क्यों, उसका कारण भी बताना है, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि bread is more important than anything else, ठीक है। तो do you agree, if not तो बता दो कि I am not agree, मैं सहमत नहीं हूँ, because क्योंकि, ठीक है। तो इसको इसको लिख देना, फिर उसके बाद I am not agree because लिख देना। Because के बाद जो है आपको यहाँ से लिख देना, इसका कारण बता देना है यहाँ से, ठीक है। तो because the education should aim solely at making good citizens, ठीक है, इस ये लिख देना, क्योंकि एजुकेशन should M, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए solely at making good citizens, माने होता है कि मतलब कि, कि शिक्षा को ऐसे गुण देना चाहिए जो अच्छ-, अच्छे लोगों को अच्छे नागरिक बनाए और अच्छे देशभक्त बनाए, ठीक है, good citizens and good patriots, ठीक है, इतना पूरा लिख देंगे। क्योंकि शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए एकमात्र ये होना चाहिए कि अच्छे नागरिक बनाए और अच्छे देशभक्त बनाए, ये भी शिक्षा का होना जरूरी है। इसीलिए केवल ब्रेड ही इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि भाई अच्छे नागरिक और अच्छे देशभक्त भी बनाने चाहिए, ये इसका आंसर है। What type of man should be produced by education, शिक्षा के द्वारा किस तरह के व्यक्तियों को प्रोड्यूस करना चाहिए? तो आप बता दें किस प्रकार के व्यक्तियों को शिक्षा को प्रोड्यूस करना चाहिए, उत्पन्न करना चाहिए। तो देखिए यहाँ दिया गया ना, it should produce it मतलब शिक्षा को प्रोड्यूस करना चाहिए मेन माने ऐसे व्यक्ति को who love their own country, जो अपने देश से प्रेम करे, and but who do not want to harm other country, लेकिन जो दूसरों को नुकसान न पहुँचाए। तो ऐसे कह देना कि हाँ the main, ठीक है, पहले लिख देना कि the men who love their own country but who do not want to harm others countries, उतना लिखने के बाद कंट्रीज के बाद should be produced by education, बस इतना कह देना चाहिए, ठीक है। शिक्षा के द्वारा उत्पन्न किया जाना चाहिए। The main, ऐसे मेन से लेके पूरा लास्ट तक लिख देना, उसके बाद शुड से जोड़ देना है, ठीक है। यहाँ कामा भी लगा देंगे थोड़ा सा रुक के, should be produced by education हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं।
अगला देखिए है इंडिपेंडेंस का मतलब पूछा है तो इंडिपेंडेंस का मतलब आप पैसेज में पढ़ेंगे तो आपको इंडिपेंडेंस का मतलब मिल ही जा रहा है। Freedom, F R double E D O M paper में दिया गया है, आप वहाँ से देख लीजिए। और एम का मतलब पैसेज में मतलब बताना है कि पैसेज में क्या है इसका सही आंसर, तो पर्पज भी दिया है, इसको भी आप किताब पेपर में आपको दिया है। और write the noun of the word belief, belief का नाउन बताओ, बिलीफ माने विश्वास करना, नाउन इसका हो जाएगा भी ई हटा के हम एफ कर देंगे तो आपका नाउन हो जाएगा। I hope ये भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, ये बिलीफ वाला अपने हिसाब से बनाना था, ये भी ई हटा के एफ, और बाकी एम का पर्पज़, इंडिपेंडेंस का फ्रीडम किताब में दिया, दिया पेपर में, वहाँ से आपको लिखना था। देखिए यहाँ मैं दिखा भी दे रहा हूँ, देखिए फ्रीडम दिया है, इंडिपेंडेंस का फ्रीडम यहाँ दिया है, और पर्पज़ यहाँ दिया है, पर्पज़ तो पर्पज़ जो है ये एम का दिया है। ठीक, अब सेक्शन बी पे आ जाते हैं। सेक्शन बी आपका जो है आर्टिकल लिखना किसी एक टॉपिक पर सौ से डेढ़ सौ वर्ड में निबंध लिखना। The book which you like most, वह किताब जिसे तुम ज़्यादा पसंद करते हो, तो इसके ऊपर लिखना है। तो आप कक्षा दस में भी ये था, रामचरितमानस के बारे में बताया गया था, ज़्यादा पसंद करता हूँ। आप अपनी दूसरी किताब भी बता सकते हो। Importance of rivers in India, Bharat में नदियों का महत्व, नदियों का महत्व तो आप बता ही सकते हो। Place of mother in society, समाज में माँ की जो है, माँ का स्थान, तो ये सब इम्पोर्टेंट कुछ ठीक है थे जो बताए गए थे। आप इसमें से कोई भी लिख देना था सौ से डेढ़ सौ वर्ड में। चलिए आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा और write letter to your younger brother explaining him, explaining to him the importance of morning walk and balance diet for keeping good health. यानी कि अपने मतलब कि छोटे भाई को, यंगर ब्रदर को, यानी छोटे भाई को पत्र लिख देना, मुझे एक्सप्लेनिंग मैंने या समझाना है उसे कि इंपॉर्टेंस ऑफ मॉर्निंग वॉक की सुबह के टहलने का क्या महत्व है, एंड बैलेंस डाइट और बैलेंस संतुलित भोजन खाने का क्या महत्व है फॉर कीपिंग गुड हेल्थ, अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए। तो ये इस तरह से उसको सुबह के टहलने के बारे में अपने छोटे भाई को बताना और अच्छी डाइट लेने के लिए बताना। या फिर write letter to the district magistrate, district magistrate को जिलाधिकारी को पत्र लिखो और कंप्लेनिंग शिकायत करें अबाउट फ्रीक्वेंट कि प्राय long time breakdown of power supply, लंबे समय तक बिजली की नहीं रहती है, ब्रेकडाउन माने ख़राब होना या ना होना, इन your locality आपके क्षेत्र में। तो ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको मैं बताया था। लॉन्ग टाइम ब्रेकडाउन नाम से आया तो frequent breakdown of electricity, power की जगह इलेक्ट्रिसिटी बिजली किताब में दिया है, एक्सीलेंट में है भी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको तैयार किए होंगे तो अच्छी बात है, नहीं तो इसमें यही लिखना है। ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को पूछा है, उसमें वो एडिटर के लिए है तो बात एक ही हुआ, तो एडिटर को नहीं लिख के इसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को लिख देना है, किताब में एडिटर के बारे में, तो इस तरह से किसी भी रूप में आ सकता। चलिए सेक्शन सी देख लेते हैं। सेक्शन सी में क्या है कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पहले दिया है, करेक्ट ऑप्शन बताना आपको, चार ऑप्शन दिया। A person who does not believe in the existence of God, एक ऐसा आदमी जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता उसको हम क्या कहते हैं?
उसको हम कहते हैं एथीस्ट। एथीस्ट माने होता है नास्तिक, डज not believe ना, तो इसलिए एथीस्ट हो जाता है। अगर बिलीव करता तो ए हट जाता तो एथीस्ट हो जाता। ठीक, अब देखिए आगे क्या है कि the phrase hold good means, hold good का क्या अर्थ होता है? तो होल्ड गुड माने होता है इफेक्टिव होता है, प्रभावहीन होता है, प्रभावशाली होता है होल्ड गुड, या चलन में रहना, to be in remain in force, ये भी होता है, लेकिन रिमेन इन फोर्स नहीं दिया तो इफेक्टिव हो जाएगा, मतलब प्रभावशाली या चलन में रहना इसका अर्थ होता है। डिस्टिनी माने भाग्य होता है, किस्मत होता है, तो फॉर्चून माने भाग्य होता है। अगला है no sooner did had he come here, ज्यों ही वह यहाँ आया, when his father talk to him, त्यों ही उसके पिता ने उससे बात की। तो नो सूनर के साथ कभी भी व्हेन नहीं आता, आता है हमेशा दैन आता है, तो इसलिए व्हेन आपका क्या है, गलत है, गलत ही पकड़ना है कि which word in this sentence has an error, तो व्हेन में एरर है, व्हेन की जगह क्या आना चाहिए था, दैन आना चाहिए था। अगला है the antonym of patriot is, patriot का विलोम बताइए। पैट्रियाट माने देशभक्त, तो विलोम होगा traitor, T R A I T O R, traitor means होता है देशद्रोह, देशद्रोही या देश का गद्दार जो होता है उसको हम ट्रेटर कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए पांचवा क्वेश्चन हम देखते हैं, change any one of the following into indirect speech. देखिए किसी एक कोई आपको पेपर में करना था या और आगे करना भी होगा, लेकिन दो दो दिए रहेंगे, इसमें दिए हैं दो दो, एक तो मैं दोनों बता दे रहा हूँ जानकारी के लिए, क्योंकि आपको जानकारी लेना है और बाकी पेपर में आपको एक ही लिखना है। देखते हैं, सी सेड टू अस, वो उसने हमसे कहा let us have some music, आओ कुछ गाना गाया। तो अब यहाँ क्या है कि सी सेड टू अस, तो सेड टू को देखिए let us आता है, तो सेड टू को हम बदल देते हैं परपोज्ड टू या सजेस्टेड टू, लेकिन परपोज साथ टू रहता है, इतना ध्यान देना, सजेस्टेड साथ भी अगर ऑब्जेक्ट है तो। She purpose purpose to us, उसके बाद आपको that conjunction लगा देना, फिर अस को हम सी के अनुसार बदलेंगे तो हो जाएगा आपका दे, क्या हो जाएगा they. She propose to us that they, और लेट को शुड में बदल देंगे they should, उसके बाद have some music, सब कुछ वही रहेगा कि शुड के साथ भी फर्स्ट फॉर्म मिला था। फिर बता दे रहे हैं she proposed to us that they should have some music. अगला, अब यहाँ दैट के बाद they should रहे रहेगा। अब जो लोग that they की जगह वी किए हैं तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि भाई वी या दे का मतलब यही होता है कि अगर आदमी कहने वाला भी इसमें शामिल है तो वी लगा के बोलेगा, नहीं तो दे लगाएगा। वैसे भी अस, अस को फर्स्ट पर्सन के अनुसार बदलेंगे तो अस बहुवचन है तो सी तो होता नहीं सकता है, सी का बहुवचन दे हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा। अगर मान लीजिए आप आपसे ही कहा है तो हाँ, उसमें आप भी हैं तो इसलिए वी का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह से रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट कोई भी फर्स्ट पर्सन है तब भी आप वी का प्रयोग कर सकते हैं, नहीं तो आप सब्जेक्ट के अनुसार में इसे बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगला है father said to his grand his son angrily.
तो यह प्रश्नवाचक है तो सीधी सी बात है सेट टू को कर दीजिए, पहली बात तो आस्क्ड कर दीजिए, क्या कर देंगे, asked. Father asked his son angrily, पिता अपने पुत्र से क्रोधित पूर्वक पूछा, क्रोधपूर्वक पूछा, ठीक है, क्या पूछा, why have you disturbed me in my sleep. तो सेट टू का आस्क्ड कहते हैं, आज सन एंग्री, वाई कंजक्शन वाई हो जाएगा, हैव यू, यू वाई के बाद सब्जेक्ट लिखा जाएगा तो यू को जो है सन के अनुसार ही हो जाएगा, हैव का हैड हो जाएगा। वाई ही हैड डिस्टर्ब्ड, फिर मी का जो है फादर के अनुसार हिम हो जाएगा और माई का क्या हो जाएगा, his, disturb him in his sleep, ठीक है। उसके बाद जो है स्लीप के बाद फुल स्टॉप आप लगा देंगे कि यहाँ प्रश्नवाचक है, तो फुल स्टॉप लगाने के बाद यहाँ नया वाक्य बनाएंगे हम, ठीक है। लीव द रूम आगे कह रहे हैं कि मतलब भाई तुम मेरे नींद में क्यों डिस्टर्ब किए, पहले ये पूछे, उसके बाद उसको आदेश दे रहे हैं कि leave the room at once, तुरंत कमरा छोड़ो, and do not come here again, दोबारा यहाँ मत आना। तो इसके ऊपर नया सेंटेंस बनाएंगे तो फादर के एक बार लिख दिए तो ही लगा देंगे। Then का प्रयोग आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आदेश के नाते ऑर्डर कर दी। ही then ordered him, वह तब उसे क्या किए, आदेश दिए, या then he ordered him लिखे तब भी चल जाएगा, फिर वह उसे आदेश दिए, या ही ऑर्डर्ड हिम ही लिखे तब भी चल जाएगा आपको। उसके बाद क्या आदेश दिए, to leave the room at once, तुरंत कमरा छोड़ने का आदेश दिए, एंड do not का हो जाएगा not to, ठीक है, कम हियर का गो देयर हो जाएगा, not to go there again का अगेन ही रहेगा। फिर से बता देना, father asked his son angrily why he had disturb me का हिम हो जाएगा, फिर माई का his, in disturb him in his sleep, full stop करके उसके बाद अगला वाक्य है कि ही then ordered him, ठीक है, to leave the room at once and do not का not to come here का गो देयर अगेन। चलिए बी वाला देख लेते हैं, combine any one of the following as directed, जोड़ना है, सिंथेसिस है। Mother keeps her ornaments in a safe, माँ अपने गहना जो है तिजोरी में रखती है, दिस इज द प्लेस, यह वही, दिस इज द सेफ, यह वही तिजोरी है। तो कॉम्प्लेक्स बनाना तो आपको करना क्या है, दिस इज द सेफ पहले आप सेम टू सेम लिख दीजिए, where my mother keeps her ornaments, बस ये इन ए सेफ हट, सेफ हट जाएगा, मतलब यह वही अलमारी है जहाँ मेरी माँ जो अपने गहने रखती है, बस इतना ही आपको करना है कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए। अगला भी कॉम्प्लेक्स ही है, a very healthy man came to me yesterday he was blind. तो इसको कम कॉम्प्लेक्स बनाना है तो ये वेरी हेल्थी मैन के बाद आप कर दीजिए एक बहुत स्वस्थ आदमी, उसके बाद हु वाज ब्लाइंड जो क्या था, अंधा था, कामा करके ब्लाइंड के बाद तब came to me me yesterday, मेरे घर कल आया। A very healthy man who was blind, एक बहुत स्वस्थ आदमी जो अंधा था, केम टू मी यस्टरडे, वो मेरे पास कल आया था।
अगला आपको देखिए ट्रांसफॉर्मेशन से है, एक्टिव वॉइस बनाना है, तो he was appointed as a science teacher by the principal. तो आपको करना क्या है कि पहले द प्रिंसिपल लिख देना है, द प्रिंसिपल, उसके बाद है अपॉइंटेड, ठीक है, A double P O I N T E D किताब में है अपॉइंटेड, ही का क्या हो जाएगा हिम, फिर एज करके साइंस टीचर लिख देना बस, और कुछ नहीं, ठीक। तो फिर से बता दे रहे हैं आपको, ही, हाँ, the principal appointed him as science teacher, बस यही हो जाएगा। She is too fat to run, negative बनाना है तो पहली बात तो T double O remove to वाला नियम लगेगा, तो हटा के शो करो, फिर अगला टू हटा के पहले दैट लिखा जाएगा, फिर सब्जेक्ट इसमें सी है तो इसलिए सी लिख देंगे, बाकी प्रेजेंट में है तो इसलिए कैन not लिख देंगे। अगला है करेक्ट करना है, हाँ, उसके बाद देखिए she is too fat fat to run, तो she is so fat कर देना, she is so fat that she can not run, ठीक है, वह इतना मोटा मोटी है कि वह दौड़ नहीं सकती। अगला करेक्ट करना है, he treated me as if I was a king, वह मेरे साथ ऐसा ट्रीटेड मैंने बर्ताव किया, व्यवहार की, मानो मैं क्या था, एक राजकुमार हूँ, एज if माने मानो या जैसे कि। तो अब यहाँ क्या है कि वाज हट के हैड बीन लगा दोगे तो वाक्य आपका करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बात यह है कि ग्रामर का रूल है एज if के पहले वाला वाक्य अगर प्रेजेंट टेंस में है तो यहाँ आपको वाज भी तब भी नहीं लगाना था, वर लगाना था तब। अगर पास्ट में है तो उसमें क्या करोगे, पास्ट के नाते जो है आपको, ठीक, कहाँ पहुँच गए, हम्म, हाँ, पास्ट के नाते आपको हैड बीन ही लिख, लिखना पड़ेगा, ठीक। ये ग्रामर का रूल है कि एज if के पहले प्रेजेंट है तो यहाँ वर लगेगा, ठीक है। अगर इधर पास्ट है तो वर भी नहीं लगेगा, यहाँ क्या लगेगा, हैड बीन लगेगा, यानी हैड के साथ थर्ड फॉर्म, अलग से कोई वर्ब है नहीं तो वाज बी से ही बना है तो इसलिए बीन हो जाएगा थर्ड फॉर्म वाज का। He treated me as if I had been a king, वह मेरे पास ऐसा व्यवहार किए मानो मैं क्या था, राजकुमार था, राजा था, राजा हूँ। अगला India is confident to beating, to नहीं रहेगा, कॉन्फिडेंट के साथ हमेशा फिक्स प्रीपोजिशन ऑफ लगता है, of beating Pakistan in cricket, Bharat cricket में पाकिस्तान को हराने का विश्वास रख रहा है, इसका अर्थ है कॉन्फिडेंट ऑफ, किस चीज़ का कॉन्फिडेंस होना, विश्वास होना। अगला है use following pairs of words in your own sentence to make their meaning clear. यहाँ दो दो जो एक एक में दो दो दिया है, मतलब पूरा जोड़ी दिया है, तो कुछ जो भी एक आता है आप चाहे कैनवास, दोनों कैनवास के ऊपर लिख दीजिए या करियर या करियर के ऊपर लिख दीजिए। तो चलिए मैं आप तो आंसर बता देना है कि इसका अर्थ क्या है ताकि आप कर लें। देखिए पहला जो कैनवास डबल एस है तो डबल एस वाला जान लीजिए वोट मांगना, जैसे कन्वासिंग कहते हैं ना, कन्वासिंग कर रहे हैं वोट मांगना। और दूसरा कैनवास माने होता है, कैनवास माने किरमिच का कपड़ा, ठीक है, किरमिच या एक प्रकार का कपड़ा। तो इस तरह से हो जाएगा। अब यहाँ सेंटेंस भी मैं बता दे रहा हूँ, कैनवास के ऊपर सेंटेंस आप बना लेना। He is canvassing for the BJP या भारतीय जनता पार्टी, वह भारतीय जनता पार्टी के लिए कन्वासिंग कर रहा है, या फॉर द कांग्रेस कह सकते हो, कांग्रेस के लिए कर रहा है, for the S P Samajwadi party के लिए कर रहा है, कुछ भी कर सकते हो। और देखिए कैरियर माने देखिए व्यवसायिक जीवन होता है। You should main, ठीक है, you should work hard to make your career, तुम्हें अपना व्यवसायिक जीवन बनाने के लिए क्या कठिन परिश्रम करना चाहिए। तो कैरियर माने वाहन भी होता है, ढोने वाला भी होता है, और इसी कैरियर माने जो है आपकी साइकिल का भी कैरियर होता है, ठीक। तो माल ढोने वाला या साइकिल का कैरियर, तो इसके ऊपर सेंटेंस बना देंगे व्यवसायिक जीवन के बारे में। आप कह देंगे कि we should study deeply for a good career, हमें एक अच्छे करियर के लिए अच्छे से पढ़ना चाहिए। We should study deeply for a good career. दूसरा करियर ढोने वाला या करियर जो साइकिल में करियर लगता है उसको भी कह सकते हो, ठीक है। अब इसके ऊपर सेंटेंस बना सकते हो तो वही ढोने वाला ही रहता है। तो आई ई आर कैरी माने ले जाना या ढोना, तो कैरियर उसे बना ढोने वाला। तो इसका इसके ऊपर सेंटेंस आप बना देंगे, we use a carrier in our bicycle to carry our luggage, हम अपने सामान को ले जाने के लिए साइकिल में कैरियर का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अब छठवां देख लेते हैं, ट्रांसलेशन देख लेते हैं फटाफट, ट्रांसलेशन क्या होगा। अब देखिए समय मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है, तो समय मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है, इसके इसको अंग्रेजी में कैसे कहेंगे, तो देखिए मैं फटाफट बता दे रहा हूँ सबका पूरा, ठीक है, आप समझ लीजिए, दिक्कत आए तो लिख भी लीजिए। तो time, time is the biggest enemy of man, समय मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है। Time is the biggest enemy of man. दूसरा वाक्य है कि इसका पालन न करने वाला मनुष्य कभी सफल नहीं होता। इसकी अंग्रेजी होगी a person who does not follow this, ठीक है, एक ऐसा व्यक्ति, इसको क्योंकि ऐसे भी कह सकते हैं, एक ऐसा व्यक्ति जो इसको पालन नहीं करता है, ठीक है, will never be successful, वह कभी सफल नहीं होता या सफल नहीं होगा, बात एक ही हुआ, ठीक है। इसका पालन न करने वाला मनुष्य कभी सफल नहीं होता। इसके अंग्रेजी होगी a person who does not follow this will never be successful. अगला है बीता समय कभी लौट कर नहीं आता। तो बीता समय मतलब past time never comes back, कभी लौट कर नहीं आता, नेवर कम्स बैक। कहा जाता है कि it is said that नदी की लहर और समय की गति किसी की प्रतीक्षा नहीं करती हैं। The river and the speed of time wait for none, wait for none.
वेट फॉर नन अगर जो लिखे हैं does not wait for any one तब भी चल जाएगा, ठीक है। तो नन माने कोई नहीं तो इन लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो फिर से बता देना, इट इज़ सेड दैट, ऐसा कहा जाता है कि हाँ नदी की लहर, the waves of river and और समय की गति, and the speed of time और समय की गति किसी की प्रतीक्षा नहीं करती, ठीक है। Wait for no one, wait माने प्रतीक्षा करती, फॉर नो वन माने किसी व्यक्ति नहीं। अगला है, इसीलिए समय के साथ चलना सदैव लाभदायक होता है, ठीक है। इसीलिए मतलब this is why it is always beneficial, मतलब दिस इज वाई, यही कारण है कि ऑलवेज बेनिफिशियल, हमेशा लाभदायक होता है। टू मूव विथ टाइम, समय के साथ मूव मीन्स चलना। फिर से बता दे रहे हैं इस पूरे का लाइन का अर्थ, कहा जाता है कि नदी की लहर और समय की गति किसी की प्रतीक्षा नहीं करती, इसीलिए समय के साथ चलना सदैव लाभदायक होता है। This is why it is always beneficial to move with time. अगला है, छात्रों के लिए तो समय का एक क्षण बहुत मूल्यवान है। इसकी अंग्रेजी हो गई छात्रों के लिए फॉर स्टूडेंट्स, फिर कामा लगा, हाँ समय का एक क्षण बहुत मूल्यवान है। तो क्या बता दें कि for students every single moment of time, every single moment of time, प्रत्येक एक क्षण जो है समय का, ठीक है, इज़ वेरी वैल्यूएबल, बहुत क्या है, मूल्यवान है, ठीक। उसके बाद अगला है, उन्हें समयबद्ध ढंग से अपनी दिनचर्या बनानी चाहिए, ठीक। They should make their daily routine in a time bound manner. They should make, उन्हें बना लेना चाहिए, देयर डेली रूटीन, अपनी दिनचर्या को, ठीक है, in a time bound manner, एक समयबद्ध ढंग से। समयबद्ध ढंग से एक मतलब होता है in a time bound manner, बस ये चीज़ हो जाएगा। फिर से मैं बता दे रहा हूँ इसको पूरा, उन, उन्हें समयबद्ध ढंग से अपनी दिनचर्या बनानी चाहिए, तो हो जाएगा they should make their daily routine in a time bound manner. समय का पालन करने वाला व्यक्ति जीवन में कभी असफल नहीं होता है, ठीक है। A person who follows time, समय का अनुसरण करने वाला मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो समय अनुसरण करता है, हाँ, who follows time never falls in in life, never falls in life, कभी जीवन में कभी गिरता नहीं, असफल नहीं होता। इसकी अंग्रेजी होगी, समय का पालन करने वाला व्यक्ति जीवन में कभी असफल नहीं होता, इसकी अंग्रेजी द, ठीक है, a person who follows time never falls in life, जीवन में कभी असफल नहीं होता। आई होप समझ में आ गया होगा। चलिए सेक्शन डी लिटरेचर पोर्शन भी देख लेते हैं कौन कौन सा क्वेश्चन आया।
पहला क्वेश्चन है what happened, चालीस वर्ड में लिखने के लिए आया प्रोज से। What happened when church clock struck twelve, जब गिरजाघर की घड़ी में बारह बजे तो क्या हुआ। या what do the inhabitants of Seemapuri do for their survival, Seemapuri के लोग अपने जीवित रहने के लिए क्या मतलब कि क्या किए या क्या करते हैं। इन दोनों में से किसी एक का लिखना है, ठीक है। इन सब की वीडियो आप चैनल पर हमारे मिल जाएगी क्वेश्चन आंसर के, चाहे तो आप वहाँ से देख सकते हैं। पूरे राजू प्रकाशन के क्वेश्चन को कवर किया गया। अगला है how did Gandhi ji reach Champaran, Gandhi ji Champaran कैसे पहुँचे। What did he find there, वह वहाँ क्या पाया। And what did he plan for future proceedings, आगे की कार्रवाई के लिए उन्होंने क्या योजना बनाया। तो इसमें आपको ये भी लिखना है, या फिर आपको दिया है कि what should what thoughts were floating in the mind of Sophie while returning towards home from the meeting place, what did she feel on the way. ये कहना कि what thoughts were floating in the mind of Sophie, Sophie के दिमाग में क्या दिमाग मतलब विचार जो है तो फ्लोटिंग में तैरना तैरना मतलब चल रहा था। वाइल रिटर्निंग टुवर्ड्स होम, घर लौटते समय, फ्रॉम द मीटिंग प्लेस, मिलने के स्थान से, यह सभा के स्थान से, what did she feel on the way, रास्ते में उसने क्या महसूस किया। तो इसको लिखो या फिर आगे एक क्वेश्चन और दिया उसको भी लिख सकते हो। चलिए आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। How was the civil disobedience won first time in India. S C word में लॉन्ग क्वेश्चन आया है, ये सप्लीमेंट्री से, ये सॉरी सप्लीमेंट्री से नहीं प्रोज से है। करें कि सबने अवज्ञा आंदोलन पहली बार कैसे जो है भारत में जीत प्राप्त किया। Describe the struggle done by Gandhi ji and others, Gandhi ji और अन्य के द्वारा संघर्षों का वर्णन करो, किए गए संघर्षों का वर्णन करो। इसको लिखो। या फिर what handicap stayed with Douglas for a long time, Douglas के साथ क्या लंबे समय तक क्या बाधा बनी रही है। What did he do to resolve it from the life, वह इसे जीवन से हल करने के लिए क्या सोचते हैं या क्या करते हैं। इन दोनों में से किसी एक के बारे में ही आपको लिख देना है, ठीक है। अगला था देखिए आपके पोट्री से आया है, I looked again at when pale light, ये my mother at sixty six से आया है। इसमें से देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, how was the poet's mother compare, poet की माँ की तुलना किससे किया गया है, ठीक है। यहाँ देखिए विंटर मून से किया गया। What did the poetess feel, poetry क्या महसूस करते हैं, कवित्री क्या महसूस करती हैं, तो जो भी महसूस करती हैं तो उसको आप लिखोगे। और what did the poetess do at the time of fare, farewell के साथ पोएट्री ने क्या कहा था कि मतलब कि मैं आपसे शीघ्र ही मिलेंगे अम्मा, सी you soon मतलब ये सब मतलब जो भी है क्वेश्चन इसमें से आप खोज के देना है। इसकी वीडियो भी चैनल पे अपलोड है, चाहे तो आप सारे स्टैंजा को पढ़ सकते हैं, ऑल स्टैंजा बेस्ड क्वेश्चन किसी भी पार्ट का।
दसवां क्वेश्चन में, सॉरी, इसके बाद जो है आपका हो गया दसवां क्वेश्चन में देखिए तीन सेंट्रल आइडिया में से कोई एक करना था, ये भी चैनल पे है, अपलोड है, वहाँ से भी देख सकते हो। हुआ अब यहाँ चालीस वर्ड में देखिए सप्लीमेंट्री से आ गया। हुआ आज विजार्ड, जादूगर कौन था, what was his role in the story, कहानी में उसकी क्या भूमिका थी, या फिर what was the role of astrologer in the story, ज्योतिषी का कहानी में क्या भूमिका थी, the tiger king, tiger king कहानी में ज्योतिषी की क्या भूमिका थी, टाइगर किंग पार्ट के नाम से जो कहानी है। इन दोनों में से किसी एक को ही करना है, या फिर आप who was the pale face woman, पीले चेहरे वाली औरत कौन थी, what was she doing, वह क्या कर रही थी, या फिर what was the small bell, क्यों छोटी घंटी ट्रैप्ड मतलब प्रतिबिंबित हुई या बज गई, क्यों छोटी घंटी बजी, and what did they do then, तब उन्होंने क्या कहा। तो इन दोनों में से क्यों ये करना है, तो ये दोनों साल्ट हैं तो दोनों में ऑप्शन है, एक एक करना। बारहवां देख लेते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन आया है, ये सप्लीमेंट्री से ही लॉन्ग क्वेश्चन आया है, इसको देख लेते हैं। Describe the third level as per Charlie, ठीक है, what did she do to make sure that he was in the 1894, why did he want to buy tickets. Correct, describe the third level, third level का वर्णन करो एज पर चार्ली जी, चार्ली के अनुसार। What did she he do to make sure, वह यह निश्चित करने के लिए क्या किया था कि that means कि he was in nine eighteen ninety four, की अठारह सौ चौरानवे में था है। Why did he want to buy tickets, वह टिकट क्यों खरीदना चाहता था, इसको लिखो। या फिर what was the vow of Maharaj, महाराज की क्या प्रतिज्ञा थी, how did he fulfil it, वह इसे कैसे पूरा किया, and what danger did he face, और उसने क्या सामना किया, किस खतरे का सामना किया। तो इन दोनों में से किसी एक के बारे में लिख देना है, ठीक है, जो भी आपको अच्छे से आ रहा है, ठीक है। तो चैनल पे भी इसकी वीडियो अपलोडेड भी है, तो I hope समझ में आ गया होगा, आप अपना मिला लीजिए, अगर नहीं है कल क्लास बारह में इस वर्ष तो आप देख लीजिए, और क्योंकि काम ही देगा। इसके बाद आपको अगला सेट मैं सॉल्व कराऊंगा और इम्पोर्टेंट जो भी टॉपिक्स हैं मैं उसकी वीडियो आपको चैनल पर मिलती रहेंगे, इसलिए चैनल से जुड़े रहें। आगे कोई कंपटीशन की तैयारी करेंगे तो उसकी भी आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। हाँ, इसके पहले कि दो पेपर जो मैं सॉल्व किया हूँ उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप उसको भी जरूर देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video. Hello students, आइए आज यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्व का जो है इंग्लिश का एक और सेट हल करते हैं। ये 2023 में जो पेपर आया आपका तीन सौ सोलह जेड वाई, ये आपका संकेतांक नंबर है पेपर का। इसके पहले मैं तीन सौ सोलह Y A Y B double Z इन तीनों सेट को हल कर चुका हूँ, ठीक है। तो जिसमें जो है जौनपुर, सुल्तानपुर, कानपुर तीनों ज़िले का पेपर हल है। ये भी जौनपुर ज़िले का ही पेपर है क्योंकि अलग-अलग क्षेत्र में इसमें दूसरे क्षेत्र में ये पेपर भी आया था, दो, दो सेट मिला है तो जौनपुर में ही तो ये भी जौनपुर ज़िले का ही है, तो इसको भी देख लेते हैं। इसके बाद मैं आपको और भी सेट हल कराऊंगा, जितने भी सेट इस, इस वर्ष आए हैं। तो इसलिए आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके दबा लीजिए घंटी, क्योंकि आप ग्यारह में हैं तो आपको बारह के लिए जो है सभी आपको वीडियो मिल जाएगी इसमें चैनल में, और बारह में है तो आगे आपको तैयारी करने के लिए जो कंपटीशनल ग्रामर की भी मिलेगी इसमें वर्ड पावर। और क्योंकि आप अलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, ट्वेल्थ वाले मिला लें, अलेवेंथ वाले देख लें अगले साल कैसे आएगा। और इसके अलावा अन्य क्लास वाले और कंपटीशनल वाले भी देख लें, क्योंकि बारह का जो ग्रामर है ये हमेशा कंपटीशन लेवल तक काम देता है। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो आपका आया है ये आपका अनसीन पैसेज है, चाहे तो आप इसको वीडियो को पास करके देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ डायरेक्ट क्वेश्चन का, क्वेश्चन को पढ़ के मैं इसका आंसर बता दे रहा हूँ। और देखिए दो तरीके होते हैं कि एक होता है पूरा आप पढ़िए दो तीन बार, फिर क्वेश्चन पढ़िए फिर पढ़िए, इस टाइम टेकिंग हो जाता है। इससे अच्छा आप पहले क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, ट्रिक से समझ लीजिए। अगर आपको अर्थ नहीं भी आ रहा तो क्वेश्चन में कुछ कीवर्ड होते हैं उसको देख के फिर यहाँ से मैच करके आप लिख लेंगे आराम से। चलिए देख लेते हैं, डायरेक्ट ट्रिक के साथ हल करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपका है, what must be done if we want to succeed in any undertaking. What must be done माने क्या किया जाना चाहिए, if we want यदि हम चाहते हैं, टू सक्सीड सफल होना, इन एनी अंडरटेकिंग माने किसी भी कार्य, यदि हम किसी भी कार्य में सफल होना चाहते हो तो हमें क्या करना चाहिए। तो चलिए इसमें कीवर्ड क्या होगा कि सक्सीड इन एनी अंडरटेकिंग, ठीक है, और क्या डन कोई काम बताना इसमें। चलिए आंसर देखते हैं। देखिए आप इसको शुरुआत में ही पढ़ेंगे तो आपको ये कि if we want success in any undertaking, यदि हम किसी कार्य में सफलता चाहते हैं, we must work steady steadily to the end, तो हमें जो है लगातार जो है अंत तक काम करना चाहिए। तो हमें क्या करना चाहिए, तो यहाँ से देखिए कि we must work steadily to the end, हमें लगातार काम करना चाहिए। अब यही प्रश्न में से आप लिख देंगे कि if we want, अब यहाँ सक्सेस कहेगा टू सक्सीड कि प्रश्न में दिया था आप सक्सीड की to succeed in any undertaking, फिर उसके बाद we must work steadily to the end. ये आपके पहले का आंसर हो गया। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। आपका दूसरा क्वेश्चन क्या है कि what did Sheridan do when he failed to make a speech in the parliament. Sheridan ने क्या किया जब वह असफल हो गया था टू मेक ए स्पीच, भाषण देने में, इन पार्लियामेंट लोकसभा। जब लोकसभा में भाषण देने में, में शेरिडान असफल हो गया था तो उसने क्या किया था। तो चलिए उत्तर देख लेते हैं। देखिए जब पैसेज पढ़ेंगे तो इसका आंसर यहाँ मिलेगा। पहले आप पढ़ेंगे Sheridan a famous orator of England attempted to make a speech in parliament. तो यहाँ make a speech in parliament आपको मिल गया ना। फिर फेल्ड, फेल्ड तब वो फेल्ड हो, लेकिन वो फेल हो गया था पार्लियामेंट लोकसभा में भाषण देने का प्रयास किया था। तो उसने क्या किया था वही बताया कि आगे बताया कि I sat down in great discomfiture, ठीक है, अत्यधिक वो परेशानी में बेचैनी में क्या किया, बैठ गया। तो क्या किया था, तो इसका देखिए काम हो गया, फेल होने के बाद क्या किया था, तो आप प्रश्न से लिख देना है कि जब वो फेल हो गया था तीनों प्रश्न से लिख देंगे कि ही सैट डाउन, ठीक है, when the Sheridan ठीक है, attempted to make a speech and failed, failed हो गया था। तो ही सैट, यहाँ से आपको लिख देना ही सैट, तब वह sat down in great great discomfiture, तो वह अत्यधिक परेशानी में निराश होकर क्या किया था, बैठ गया था। इस तरह से यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस तरह से आपका इस दूसरे का आंसर हो जाएगा व्हेन ही की जगह सेरिवान कह देंगे, when Sheridan fail to make speech in parliament, उसके बाद ही सेट डाउन, जो बताया आपको, he sat down in discomfiture, जो पेपर में है स्पेलिंग वही देख के लिख लेना। अगला है what did Sheridan mean, Sheridan, sorry Sheridan mean, Sheridan का क्या मतलब है। When he said that, जब उसने कहा कि it is in मी, यह मुझमें है, and I and shall come out, और यह बाहर भी आ जाएगी, यानी प्रकट हुई हो जाएगी। चलिए देखते हैं इसका क्या मतलब है कहने का। ये मतलब शब्द है, वाक्य है, फ्रेज है, इसका मतलब आपको अंग्रेजी में अर्थ बता देना है। देखिए ये फ्रेज आपको यहाँ आया है, it is in me and shall come out, तो आपको ये समझना है कि इसके कहने का क्या मतलब है। तो इसके पहले से थोड़ा सा पढ़ेंगे तो आप समझ में आएगा कि जब से वह भाषण देने का लोकसभा में प्रयास किया असफल हो गया, फिर साइड निराश होकर बैठ गया। फिर उसके दोस्त ने टोल्ड फ्रेंड टोल्ड हिम, उसके दोस्त ने उसे बताया that he could not be an orator, कि वह एक व्याख्यानदाता नहीं हो सकता, मतलब भाषण देने वाला नहीं हो सकता, प्रवक्ता नहीं हो सकता। ही रिप्लाइड, तब उसने उत्तर दिया, it is in मी, यह मुझमें है। यह मुझमें है मतलब ये भाषण देने, ओरेटर होने की क्वालिटी जो है उसमें है। और करें कि एंड सेल कम आउट, और वह कम आउट मैंने बाहर आना मतलब प्रकट होना, करें कि यह तो मुझमें है, मतलब मैं ओरेटर होने की क्षमता मुझमें है और यह प्रकट भी हो जाएगी जिस दिन मैं अच्छा ओरेटर साबित हो जाऊंगा। तो इस तरह से it is in me and shall come out का मतलब क्या है, ठीक है। तो आप ये बता दीजिए इसका कि अपने हिसाब से आपको बता के लिखना है कि it is in me and shall come out means, ठीक है, अ, ठीक है, तो क्या देखिए the quality of, ठीक है, एन ओरेटर, ठीक है, is inside सेरी सेरिडान, ठीक है, एंड it will appear, ठीक है, इन फ्यूचर, और यह भविष्य में यह प्रकट भी हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से इसका आंसर आपको लिख देना अपने हिसाब से बना के कि उसके कहने का क्या मतलब। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहे हैं what do you learn from the passage, passage से आप क्या सीखते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। पैसेज से जो शिक्षा मिलती है वो लास्ट में आपको दिया गया कि we should not therefore be discouraged by disappointment at the beginning of life. जीवन के शुरुआती समय में जो है हमें निराशा के द्वारा जो है हतोत्साहित नहीं होना चाहिए। तो ये देयरफॉर आप हटा दीजिए, यहीं से आप वी से लास्ट तक लीजिए कि आप ऐसे लिख देना कि we learn from the passage, हम पैसेज से सीखते हैं, that means की इतना प्लस में से लिख देंगे we learn from the passage that, उसके बाद वी से जोड़ दीजिए और देयरफॉर हटा दीजिए, बस बात खत्म। चलिए आंसर अब आपका अगला ई वाला क्वेश्चन है, इसमें तीन है वर्ड पावर से रिलेटेड है। पहला है which word in the passage mean embarrassment, passage में किस शब्द का मतलब एम्बेरसमेंट है? तो चलिए देख लेते हैं। पैसेज जब आप पढ़ेंगे तो पैसेज में डिस्कम्फिटर जो शब्द है इसी का मतलब एम्बेरसमेंट है। एम्बेरसमेंट माने होता है शर्मिंदगी, नाराज़गी, शर्मिंदगी होता है और परेशानी होता है। तो यहाँ परेशानी का मतलब डिस्कम्फिटर होता है, डिस्कम्फिटर मतलब डिस्कम्फर्ट, ठीक है, तो परेशानी, तो इसका सिनोनिम्स है। तो डिस्कम्फिटर जो है पहले का आंसर हो जाएगा मीनिंग। अब यहाँ देखिए आपको जो है दूसरा क्वेश्चन जो पूछ रहा है वो ये कह रहा है कि which word in the passage is opposite of lazily. Lazily का अपोजिट क्या शब्द है पैसेज में? तो लेजली माने होता है आलस्यपूर्वक, तो इसका अपोजिट आप चलिए देख लेते हैं क्या होगा। लेजली माने कोई काम जैसे आलस्यपूर्वक कर रहे हैं, लगातार नहीं कर रहे हैं, तो इसके अपोजिट आपको किताब में जो मिल रहा है स्टीडली दिया है। स्टीडली माने स्थिरता पूर्वक लगातार काम करना, आलस्य न दिखाना, तो स्टीडली इसका अपोजिट हो जाएगा। देखिए यहाँ अगला है what do you mean by the phrase prove to be prophetic. Proved माने सिद्ध होना, टू बी प्रॉफिटिक, प्रॉफिटिक माने होता है भविष्य बताने वाला, जो भविष्य से संबंधित। Prove to be prophetic, prove to be prophetic, prophetic ये जो एक फ्रेज है इसका मतलब क्या होता है, देखिए मैं बता दे रहा हूँ। प्रॉफिटिक, प्रॉफिटिक मतलब प्रॉफिसी, भविष्यवाणी जो कह के आगे भी का कुछ बता देना वो सही सिद्ध हो जाना, तो इसको कहते हैं प्रूव टू बी प्रॉफिटिक। इसका अंग्रेजी में अर्थ कैसे लिखेंगे, आप ऐसे लिख देना the phrase prove to be prophetic means, इसका मतलब है बता देना कि इसको मीनिंग बता देना अंग्रेजी में अर्थ होना, तो आपको लिखना करेक्टली स्टेटिंग, स्टेट माना तो बात पर जोर देने का कहना, करेक्टली स्टेटिंग आर शोइंग थोड़ा दिखा देना, प्रकट करना। उसके बाद what will happen, H A double P N in future, यही इसका मतलब होता है, ठीक है। तो इसमें इसको आपको नहीं कहा कि पैसे से बताइए, इसको अपने हिसाब से लिखना है। तो आपको कहना prove to be prophetic means correctly stating और showing what will happen in future, मतलब सही ढंग से स्टेटिंग मैंने कह देना, स्टेट, स्टेटमेंट बनाया, मतलब कथन सूचक वाक्य, ठीक है। असर्टिव सेंटेंस को स्टेट, स्टेटमेंट ही होता है, तो स्टेट माने कहना भी होता है, कथन करना या कहना, और शोइंग अथवा दिखा देना, क्या सही ढंग से कोई भी कथन करना या कथन कहना या दिखा देना जो भी भविष्य में होगा, what will happen in future. अगला है, आ, हाँ चलिए देखते हैं सेक्शन बी पे अब आ जाते हैं। सेक्शन बी में देखिए पहला क्वेश्चन जो आपका है, हाँ तीन क्वेश्चन दिए हैं इसमें, सौ से डेढ़ सौ वर्ड में आपको निबंध लिखना था, ठीक है, एनी वन कोई एक लिखना था। पहला है did India succeed in dealing with pandemic, क्या भारत, पैंडेमिक माने होता है विश्वव्यापी महामारी, जैसे कोरोना को पैंडेमिक डिजीज़ कहा गया है। क्या भारत महामारी से जो से जो है डील करने में मतलब व्यवहार करने में, इस पर इसका लेन देन करने में सफल होगा? मतलब कुल मिला के पैंडेमिक माने विश्वव्यापी महामारी से जो है सफलता पाने में में आगे बढ़ जाएगा, सफल हो जाएगा, इसको डील कर लेगा या डील करने में सफल होगा। अगला है role of women in modern India, आधुनिक भारत में औरतों की स्थिति, इसके बारे में चाहे आप लिख दीजिए। अगला है journalism and its work in democratic setup, पत्रकारिता और इसका कार्य जो है प्रजातांत्रिक सेटअप में, तो इसके बारे में लिखना है। तो इन दोनों में से किसी एक के बारे में विश्वव्यापी महामारी से भारत गुजरने में सामना करने में पूरी तरह से भाई देखिए यहाँ पर सक्षम ही दिख है। इसके बारे में बता देना कि आधुनिक भारत में औरतों की भूमिका तो बिल्कुल आप बता सकते हैं। तमाम महिलाएँ जो भारत में बहुत आगे हैं उनका उदाहरण दे सकते हैं। द्रौपदी मुर्मू भारत राष्ट्रपति तक बन चुकी हैं, मायावती मुख्यमंत्री कई बार रहे, प्रति, प्रतिभा पाटिल फर्स्ट प्रेसिडेंट थी, और आप ममता बनर्जी, तमाम सारे लोगों को आप बता सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। और देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, लेटर लिखिए आप टू your younger brother, अपने छोटे भाई को, वार्निंग हिम, उसे चेतावनी दो, against some of his undesirable companies, अवांछनीय साथों के विरुद्ध जो है इसको चेतावनी दो। अनडिजायरेबल मतलब अवांछनीय, जो मनमाना अपने मन के करते हैं कंपनी में साथ, ऐसे लोगों के साथ में रहने के विरुद्ध उसके चेतावनी दो कि भाई अपने भाई छोटे भाई पत्र लिखो कि तुम अवांछनीय लोगों के साथ, अपने साथियों के साथ, मतलब जो आपके साथी जो है अच्छे नहीं हैं उनके साथ रह रहे हो, अनुचित साथी हैं, अनडिजायरेबल कंपनी कंपनीज माने अनुचित साथी जो हैं, मतलब ठीक ठाक साथी नहीं, उनके खिलाफ आपको नहीं रहना चाहिए, इसके बारे में उसको समझा देना। या फिर write an application to the principal of your college requesting him to organise annual sports in time. अपने स्कूल के प्रिंसिपल को एक प्रार्थना पत्र लिखना, उनको यह कहना कि ऑर्गेनाइज करें यानी संगठित करें, व्यवस्थित करें। एनुअल स्पोर्ट्स माने वार्षिक खेल, इन टाइम माने समय पे, समय पे वार्षिक खेल का आयोजन करें, इसके लिए आपको प्रिंसिपल से एप्लीकेशन देना है। तो चलिए सेक्शन सी देख लेते हैं। ये मतलब आपका antonym synonyms word power से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर है जो है, पाँच क्वेश्चन है। देखिए ऑब्जेक्टिव पहला है, a selfish person who always thinks of himself is called. एक ऐसा स्वार्थी व्यक्ति जो हमेशा स्वयं के बारे में ही सोचता है, तो उसको क्या कहते हैं, इगोइस्ट कहते हैं। इगोइस्ट माने अहंवादी, अपने स्वयं के बारे में ही सोचना, ठीक है। अगला है the phrase to hail from. To hail from का क्या मतलब है फ्रेज का? टू हेल फ्रॉम माने होता है टू कम फ्रॉम, कहीं से होना या संबंध रखना। जैसे ना कि comes from a noble family, वह श्रेष्ठ परिवार का है या श्रेष्ठ परिवार से आता है वह, तो इसको कम फ्रॉम कहते हैं, बिलोंग्स टू इसका सिनोनिम्स होता है, ठीक है। तो हेल फ्रॉम माने कम फ्रॉम, कहीं से आना या कहीं का होना, ठीक है। जैसे ना बिलोंग्स टू का सिनोनिम्स कम फ्रॉम।
अब देखिए सिनोनिम्स ऑफ डेरोगेटरी, डेरोगेटरी ठीक है का मतलब क्या होता है, विलोम क्या होता है। डेरोगेटरी माने अपमानजनक, तो डिफामेटरी माने अपमानजनक। फेम माने प्रसिद्धि, जिसकी फेम नहीं हो तो डी फेम मतलब प्रसिद्धि नहीं उसका किया जा रहा, अपमानजनक उसके साथ व्यवहार किया जा रहा। अब इस देखिए बात यह है कि ये हेल फ्रॉम माने कम फ्रॉम जो आपको बताया, तो इसमें बच्चे कंफ्यूज कैसे होंगे। वेलकम माने हेल माने अगर अलग अर्थ रहता है तो हेल माने स्वागत होता है, लेकिन हेल फ्रॉम एक फ्रेज है तो इसका मतलब होता है कम फ्रॉम, ठीक है। तो कहीं का का होना या कहीं से संबंधित रखना, ठीक है। जैसे आई हेल फ्रॉम दिल्ली, मैं दिल्ली का हूँ या दिल्ली से संबंध रखता हूँ, या I come from Delhi, I come from Jaunpur, जो भी कुछ भी कर सकते हो, कहीं का होना या संबंध रखना। तो डेरोगेटरी का मतलब डिफामेटरी हो जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, unless you will not work hard you will not, जब तक यदि तुम सफल कठिन परिश्रम नहीं करोगे तो तुम सफल नहीं होगे। Which word or part in the above sentence is an error, उपर्युक्त वाक्य में किसमें एरर माने गलती है। तो चलिए देख लेते हैं इसमें किसमें गलती है। तो आपका जो है will not में गलती है, क्योंकि अनलेस वाले को हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लिख लिखते हैं। तो अनलेस you will not यहाँ नहीं रहेगा, क्या रहेगा, do not रहना चाहिए था। क्या रहना चाहिए था, do not, ठीक है। तो will not में गलती है, यहाँ do not रहना चाहिए, इसलिए डी का जो है आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही, ठीक है, क्योंकि गलती पकड़ना था do not किया। दूसरा एंटोनिम्स ऑफ सैवेज, सैवेज का विलोम बताइए। सैवेज माने होता है असभ्य, तो हम सिविलाइज्ड माने सभ्य, चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा सिविलाइज्ड। अगला क्वेश्चन है पांचवा देखते हैं, बता दे रहे हैं हाँ इनडायरेक्ट बनाने के लिए कहा गया। Change any one of the following into indirect narration, किसी एक को जो है इनडायरेक्ट नरेशन में बदलो। तो दो दिया एक ही करना है, मान लीजिए मैं दोनों बता दे रहा हूँ, लेकिन आपको एक ही करना, जानकारी दोनों की होनी चाहिए आपको। Priya said to the teacher, Priya ने टीचर से कहा, सर श्रीमान जी I could not do my work yesterday, मैं कल अपना काम नहीं कर सके। तो हम इसको कहेंगे Priya told the teacher respectfully, sir के लिए रेस्पेक्टफुल लगा देते हैं, टोल्ड कर देंगे। Priya told the teacher respectfully that, I का प्रिया के अनुसार बदलेंगे सी हो जाएगा, could not do, माई का प्रिया के अनुसार हर हो जाएगा, वर्क यस्टरडे का द प्रीवियस डे हो जाएगा। तो हो जाएगा Priya told the teacher that she could not do her work the previous day, ये चीज़ हो जाएगा। दूसरा है can you tell me the way to the nearest to the station, the way to the station, क्या आप मुझे स्टेशन का मार्ग बता सकते हो, said the traveller to the old man, यात्री ने बूढ़े आदमी से कहा। तो इसका हो जाएगा द ट्रेवलर, पहले कहेंगे the traveller asked the old man, यात्री ने बूढ़े आदमी से पूछा, इफ़ लगा देंगे क्योंकि कैन फर्स्ट टाइप का वाक्य है, सक्रिय शुरू है। तो इफ़ फिर यू को ओल्ड मैन के अनुसार बदलेंगे तो ही हो जाएगा, कैन का कुड हो जाएगा। If he could tell me का हिम हो जाएगा ट्रेवलर के अनुसार, if he could tell him the way to the station, full stop कर देंगे।
अगला वाक्य देखिए, combine any one of the following as directed, निम्नलिखित में से किसी एक को कंबाइन माने जोड़िए, एज डायरेक्टेड माने जैसा निर्देश दिया गया है। देखिए पहला है क्या, I will finish the work in time, मैं अपन, मैं काम को समय पे कर दूंगा। I am sure, मुझे विश्वास है। सिंपल बनाना है तो सीधी सी बात है, I am sure of finishing the work in time, इस तरह से कर देंगे। पहले आप I am sure लगा दीजिए, उसके बाद ऑफ कर दीजिए, फिर उसको कुछ नहीं, I will हटा के फिनिश का I form finishing gerund हो जाएगा। I am sure of finishing the work in time, मैं जो है काम को सही समय पे पूरा करने का विश्वास रखता हूँ, इसका अर्थ होगा। Some people die for noble cause, they are honoured by everyone, कुछ लोग श्रेष्ठ कारणों से मर जाते हैं, वे प्रत्येक व्यक्ति द्वारा सम्मानित किए जाते हैं। इसमें कॉम्प्लेक्स बनाना होगा तो some people who die for noble cause, तो हु लगा देना है पीपल के बाद, बाकी काज तक लिखने के बाद दे हटा देना, क्योंकि हु माने जो मर जाते हैं मतलब वे, तो दे एक प्रोनाउन है तो वो who relative pronoun लग गया तो दे का काम खत्म। तो some people who die for a noble cause comma are honoured by everyone, इस तरह से हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें आराम से कर देंगे। सम पीपल के बाद हु लगा देना है, who die for noble cause, फिर कामा कर लग कर सकते हैं। आ, उसके बाद जो है आपको करना क्या है, ये हटा देना, they are honoured by everyone कर देंगे। तो इसमें क्या है, सम पीपल, पीपल के बाद जो हु है, who die for a noble cause, ये आपका सबऑर्डिनेट क्लाज हो जाएगा और सम पीपल प्रिंसिपल क्लाज का सब्जेक्ट हो जाएगा और ये आपका इसका पीपल का वर्ब जो है आर हो जाएगा। दे का काम खत्म, क्योंकि दो सब्जेक्ट तो हो जा रहे हैं कि हु हो जाए वो भी सब्जेक्ट का काम कर रहा है और एक पीपल है, तो तीन सब्जेक्ट इसमें नहीं आएगा। दो वर्ब हैं, एक ऑनर्ड है, एक डाई है। तो some people who die for a noble cause are honoured by everyone, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब ट्रांसफॉर्मेशन भी देख लेते हैं। हम करें कि पहला है Kolkata is biggest, the biggest city in India, Kolkata Bharat में सबसे बड़ा शहर है। तो कंपेरेटिव बनाना है तो आपको करना है कोलकाता is bigger, the हटा के बिगेस्ट, the biggest का बिगर में कर देंगे बिगर, उसके बाद देन एनी अदर सिटी लिखा जाएगा इन इंडिया। ठीक है, तो Kolkata is bigger than any other, than any other के बाद सिटी इन इंडिया, ये आपका कंपेरेटिव हो जाएगा। अगला है नो सूनर did, अगला देखिए no sooner did the train stop, ज्यों ही ट्रेन रुकी then I got down, down त्यों ही मैं उतर गया। तो इसमें अफर्मेटिव बनाना है तो नो सूनर हटा के नो सूनर did पूरा हटा दो, एज सुन एज लगा दो, the train के बाद एज सुन एज जब लग जाएगा डिड हट जाएगा तो सेकंड फॉर्म लग जाएगा। स्टॉप में ईडी जोड़ देंगे, ठीक है, स्टॉप्ड एक डबल पी हो जाएगा क्योंकि ईडी जोड़ने पर लास्ट में देखिए व्यंजन और उसके पहले एक स्वर रहा था तो डबल हो जाता। As soon as the train stopped comma I get down, as soon as के साथ त्यों ही के लिए then नहीं लगता, कामा लगता है, तो आपको यही कर देना। देख लेते हैं, देखिए नो सूनर did हटाइए, लिख के बता दें, एज सुन एज लगा दीजिए, उसके बाद the train stop में जो है इसका सेकंड फॉर्म कर दीजिए, S T O double P E D हो जाएगी स्टॉप्ड। Then की जगह कामा करेंगे, then कामा त्यों ही के लिए as soon as the train stop, ज्यों ही ट्रेन रुकी, कामा I got down, मैं त्यों ही मैं उतर गया। तो ये देखिए अर्थ वही रहेगा लेकिन अफर्मेटिव हो गया। अगला आपका देखिए सिंटैक्स दिया है, he requested, his request of leave was not granted. उसने उसकी प्रार्थना, रिक्वेस्ट माने प्रार्थना, ऑफ लीव माने छुट्टी की, वाज not granted. तो ग्रांटेड माने होता है स्वीकृत करना, स्वीकृत नहीं किया गया, परमिशन नहीं दिया गया। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, देखिए इसका हो जाएगा his request of leave was not granted, उसका जो छुट्टी का प्रार्थना स्वीकृत नहीं किया गया। तो इसको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो अब छुट्टी का क्या एप्लीकेशन दिया जाता है, अप्लाई किया जाता है, तो हो जाएगा the leave he applied, ठीक है, छुट्टी, वह छुट्टी जिसके लिए वह अप्लाइड माने प्रार्थना दिया, प्रत्यय दिया था, वाज not granted, स्वीकृत नहीं किया गया। तो इस तरह से हो जाएगा इसका, पहले लिखना पड़ेगा the leave, वह छुट्टी, ही अप्लाइड, जिसके लिए उसने क्या किया, अप्लाइड माने प्रार्थना पत्र दिया, रिक्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, अप्लाइड करना पड़ेगा। फिर उसके बाद पैसे पास में वाज not granted, ये सेम टू सेम लिख देंगे, ठीक है। The leave पहले करेंगे, the leave he applied was not granted, इस तरह से हो जाएगा। वह छुट्टी जिसके लिए वो प्रार्थना, हाँ the leave he applied मतलब जिस छुट्टी के लिए वह प्रार्थना पत्र दिया था, वाज not granted, स्वीकृत नहीं किया गया। अगला, this news, these news have disturb the peace of my mind, इन समाचारों, इन समाचार ने हमारे मेरे दिमाग की शांति को भंग कर दिया। तो ऐसा नहीं कहना चाहिए कि न्यूज़ हमेशा एक वचन है, तो इसलिए इसके पहले दीज कभी नहीं आएगा, दिस आएगा, this news, ठीक है। This news have तब नहीं रहेगा, हैज हो जाएगा, क्योंकि एक वचन है। तो आपका है जो has disturb the peace of my mind, सब कुछ रहेगा। This news has disturb, इस तरह से हो जाएगा। अगला देखते हैं, यहाँ देखिए वन वर्ड सब, वो सॉरी होमोफोन्स हैं, समान ध्वनि वाले शब्द हैं और इनकी स्पेलिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है, अर्थ में डिफरेंस है। तो इसके ऊपर दो वाक्य मतलब दो जोड़े देखिए बताएंगे, स्टेयर स्टेयर दिया, डिसेंट डिसेंट दिया, तो दोनों में से किसी एक के ऊपर वाक्य बनाना है तो दो वाक्य बना देना ताकि दोनों का अर्थ क्लियर हो जाएगा। तो पहला स्टेयर माने होता है सीढ़ी, पहले स्टेयर माने क्या होता है सीढ़ी, दूसरा स्टेयर माने होता है एक टक देखना, एक टक देखना या निहारना, ठीक है। और पहले स्टेयर माने सीढ़ी, तो ऐसा वाक्य बनाए कि स्टेयर माने सीढ़ी, ठीक है। ही, he was, ठीक है, एसेंडिंग ऑन स्टेयर, वह सीढ़ियों पर चढ़ रहा था, इस तरह से कर देंगे, ठीक है। A S C E N D I N G ascending, या he took help of stair, वह सीढ़ी का सहारा लिया, इस तरह से कोई भी वाक्य बना सकते हैं। स्टेयर माने देखना होता है, एक टक देखना है, जैसे he was staring at her, वह उसे एक टक देख रहा था, इस तरह से भी कह सकते हो। डिसेंट, देखिए यहाँ डिसेंट माने क्या होता है, डिसेंट माने होता है, डिसेंट माने होता है ढलान, ठीक है, इस डिसेंट माने। और दूसरा डिसेंट माने होता है असहमति, ठीक है, इस डिसेंट माने से ढलान, जैसे कहीं से आप ऊंचे ऊँचे से नीचे नीचे पर आते हैं तो ढलान कहते हैं, ठीक है। और दूसरा डिसेंट माने होता है असहमति, असहमति, असहमति। तो इस तरह से आप इसके ऊपर बना कि there was decent, ठीक है, फ्रॉम the road, सड़क से क्या था, ढलान था, थोड़ा सा ढालू था उतरने के लिए, ठीक है। There was descent on the road, ठीक है, फॉर the way, रास्ते के लिए। और डिसेंट माने असहमति भी होता है, असहमति मतलब कि some people were showing their dissent, कुछ लोग अपनी असहमति प्रकट कर रहे थे। इस तरह से भी आप सेंटेंस कोई भी बना सकते हो। अब चलिए देख लेते हैं, ट्रांसलेशन देख लेते हैं। एक बार एक चोर घर में घुस आया। देखिए ट्रांसलेशन देखते हैं अब इसके बाद। छठवां ट्रांसलेशन आया, छठवां क्वेश्चन। इसका मैं ट्रांसलेशन का जो है स्पीड में मैं पूरा बताते चले जा रहा हूँ आंसर, आप लोग मिला लीजिए और समझ भी लीजिए। एक बार एक चोर घर में घुस गया, इसकी अंग्रेजी क्या है, वंस वन एक बार, एक चोर ए थीफ घर में घुस गया मतलब इंटर्ड द हाउस, इंटर्ड माने होता घुस गया या प्रवेश कर लिया, द हाउस माने घर में। ध्यान देना इंटर के साथ इन या इनटू नहीं लिखा जाता मेक अंग्रेजी, वो इंटर माने हो गया में घुसना, ठीक है। इंटर और रीच के साथ नहीं लिखा जाता जब ये वर्ब के रूप में रहते हैं। उसे आँगन में एक कुत्ता मिला, उसे एक आँगन में कुत्ता मिला मतलब ही फाउंड माने उसे मिला या वह पाया या उसे मिले, बात ही a dog, he found a dog, उसने उसे आँगन एक कुत्ता मिला, कहाँ मिला, आँगन में। तो इन द आँगन में अंग्रेजी होता court yard, C O U R T court, Y A R D yard, court yard माने होता आँगन, वैसे यार्ड से भी आँगन हो जाता है, यार्ड माने गज भी होता है, इसलिए कोर्ट यार्ड स्पेशल वर्ड है। तो हो जाएगा he found a dog in the courtyard. जो बड़ा स्वामी भक्त था, तो who was very loyal, loyal means होता है स्वामी भक्त, ठीक है। तो जो के लिए आप हु तो मतलब पालतू के सेंस में रहेगा, विच लगा देंगे और बेटर हो जाएगा, विच वाज वेरी लॉयल, क्योंकि हु व्यक्तियों के लिए लगता है, विच का प्रयोग जानवरों के लिए होता है, तो विच आप लगाइए ज़्यादा बेटर होगा। Which was very loyal, L O I L loyal means होता है स्वामी भक्त। कुत्ते को चुप करने के लिए चोर ने गोश्त का एक टुकड़ा उसकी ओर फेंका। कुत्ते को चुप करने के लिए, ठीक है, तो इसकी अंग्रेजी हो गई टू, हाँ, मेक the dog silent, silent माने चुप, to make the dog silent माने कुत्ते को चुप करने के लिए चोर ने गोश्त का एक टुकड़ा उसकी ओर फेंका। तो कमा करके लिखेंगे चोर के अंग्रेजी the thief, ठीक है, तो फेंका कहीं हो गया threw, the thief threw a piece of meat, a piece of meat माने होता मीट माने मांस या गोश्त, हाँ उसकी ओर टुवर्ड्स it कर दीजिए, टुवर्ड्स माने की ओर या की तरफ, इट माने उसकी कुत्ते के लिए हम इट ही लगा देंगे। अगला, यह देखकर कुत्ते ने चोर से कहा, यह देखकर मतलब सीइंग this, seeing this, यह देखकर चोर, कुत्ते ने चोर से कहा, तो इसकी अंग्रेजी the dog said to the thief, the dog said to the thief, चोर से कहा, क्या कहा, तुम चाहते हो कि मैं भौंकना बंद कर दूं और तुम मेरे मालिक के जेवर और कपड़े चुरा ले जाओ। तो इन्वर्टेड कॉमा लिखेंगे, जैसे यहाँ लिखा है तुम चाहते हो मतलब you want me, तुम चाहते हो कि मैं भौंकना बंद कर, you want me to stop barking, इसकी अंग्रेजी हो गया you want me मतलब तुम मुझसे यह चाहते हो टू स्टॉप बार्किंग कि मैं भौंकना बंद कर दूँ और तुम मेरे मालिक के जेवर और कपड़े चुरा ले जाओ। And you steal my masters, ठीक है, jewellery and clothes, and you steal और तुम तो चुरा ले जाओ, माई मास्टर्स मेरे मालिक के, ज्वेलरी एंड क्लॉथेज माने कपड़े, गहने और कपड़े, गहने या जेवर कहेंगे ज्वेलरी होता है, J W E L E R Y, jewellery and clothes जान ही रहे हो, C L O T H E S. ऐसा कभी नहीं हो सकता, ठीक है, तो this can never happen, this can never happen, happen माने होना या घटित होना, ठीक है, this can never happen, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मैं एक मूर्ख नहीं हूँ, I am not such a fool, मैं ऐसा मूर्ख नहीं हूँ, ऐसा का मतलब होता है सच, सच माने ऐसा ही इस प्रकार, I am not such a fool, ठीक है, मैं ऐसा मूर्ख नहीं, सच के साथ ए एन जरूर लगता है, एक वचन का नाम है मूर्ख, तो such a fool, I am not such a fool, मैं ऐसा मूर्ख नहीं हूँ कि तुम्हारा फेंका हुआ गोश्त मैं खाने लगूँ, ठीक है, that means कि I will start eating your thrown meat, I will ठीक है, I am not such a fool, मैं ऐसा मूर्ख नहीं हूँ कि, ठीक है, that means कि तुम्हारा फेंका हुआ गोश्त मैं खाने लगूँ, इसकी अंग्रेजी होगा I will start eating your thrown meat, ठीक है, कि मैं खाने लगूँ। तो बात पे जोर देने के लिए हम विल का भी प्रयोग कर सकते हैं, नहीं तो आप शैल भी कर सकते हैं कि I shall start eating your thrown meat, thrown meat माने फेंका हुआ मांस या गोश्त, T H R O W N thrown meat माने फेंका हुआ गोश्त।
अगला वाक्य है लास्ट, अगला वाक्य, तुम इसी समय यहाँ से बाहर निकल जाओ, get out of here right now. Right now माने इसी समय, R I G S T right now, get out of here right now, तुम यहाँ से बाहर निकल जाओ, राइट now माने इसी समय। हाँ, क्या तुमने मुझे भी बेईमान समझ लिया है? तो लास्ट वाक्य, क्या तुमने मुझे भी बेईमान समझ लिया है? तो हो जाएगा have you understood, understood माने समझना जाने रहा हूँ, U N D E R S T W, have you understood, ठीक है, मी फॉर ए, ठीक है, for a dishonest, dishonest, dishonest माने होता बेईमान, have you understood me for a dishonest, ठीक है, और टू, टू माने भी। चलिए इस तरह से हो जाएगा आपका ट्रांसलेशन हो गया। I hope समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन आंसर भी हम देख लेते हैं एक निगाह कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं लिटरेचर पोर्शन से, किताब से, चालीस नंबर के होते हैं। पहला क्वेश्चन आया, what did M Hamel say about the French language, France की भाषा के बारे में एम हैमल ने क्या कहा, या फिर why where is Seemapuri situated, Seemapuri कहाँ स्थित है। इन दोनों में से किसी एक को लिखना था चालीस वर्ड के लगभग में। अगला, what did Roosevelt say about the fear of death, मौत से भय के बारे में रूजवेल्ट ने क्या कहा, या why did the man selling the traps resort to begging and petty thievery, मतलब चूहादानी बेचने वाला व्यक्ति क्यों जो है भीख मांगने और छोटी मोटी चोरी का सहारा लेता था, रिसॉर्ट टू माने सहारा लेना। तो इन दोनों में से किसी एक को ही आपको लिखना है। अगला है, फिर देखिए यहाँ अस्सी वर्ड में दो क्वेश्चन दिए हैं, दोनों में से किसी एक को लिखना है, क्योंकि इन सभी का मैं आंसर इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इनका मतलब मैं चैनल पे अपलोड किया हूँ क्वेश्चन आंसर पूरा जो है आपके राजू प्रकाशन की बुक का, तो आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। Mention the hazards of walking in the glass bangles factory, शीशा की चूड़ी बनाने की उद्योग धंधे में काम करने के खतरे का चर्चा करो। या फिर the story the traps is both entertaining and philosophical discuss, चूहादानी कहानी दोनों है, मनोरंजक भी है और दर्शन विषयक है, इसकी चर्चा करो। तो इन दोनों में से किसी एक के बारे में आपको लिखना है लॉन्ग क्वेश्चन। अब देखिए इसके बाद आपको fisherman in the cold sea, ये कीपिंग क्वाइट से लिया गया है, तो इसमें से एक स्टैंजा है आपका, इसमें से तीन क्वेश्चन बने हैं। जैसे पहला है what would do fisherman not do, fisherman क्या नहीं करेगा, what would the man gathering salt do, नमक इकट्ठा करने वाला व्यक्ति क्या करेगा, what will what moment is the talking, आप किस क्षण के बारे में बात कर रहा है। तो इस ये भी बहुत सिंपल है, आप इसी में से इसका आंसर खोज सकते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो इसका आंसर तो आपको चैनल पे मिल जाएगा पूरा स्टैंजा बेस्ड जितने क्वेश्चन आंसर सबको राजू प्रकाशन से कराया गया, तो इससे रिलेटेड ये सभी क्वेश्चन हैं, आप उसको ज़रूर देख लेना। अगला है राइट the central idea. देखिए तीन सेंट्रल आइडिया दिया गया, तीनों में से किसी एक को करना है, इसका भी मैं चैनल पे अपलोड किया हूँ। आगे देख लेते हैं सप्लीमेंट्री के अभी क्वेश्चन, ठीक है। या पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें दो क्वेश्चन है, दोनों ऑप्शनल है। जैसे व्हाट पहला है, what was the birthday gift that Maharaja spotted in a toy shop. वह जन्मदिन का उपहार क्या था जिसे महाराज ने खिलौने की दुकान में जो है देखा था। स्पॉटेड माने यहाँ देखा। या who is lamb, lamb कौन है। How does the Derry get into his garden, Derry उसके बगीचे में कैसे घुसा था, घुस गया था। इन दोनों में से किसी एक को करना है। या फिर why would none of the other little creatures like to play with Roger Skunk, क्यों जो है अन्य कोई प्राणी जो है रोजर स्कंक के साथ खेलना, ठीक है, नहीं चाहता था। तो बैड स्मेल लिखना था, ये सब लिखना है। Why did doctor Sadao father, Sadao's father send him to America, doctor Sadao के पिता उसे अमेरिका क्यों भेजे। तो इन दोनों में से किसी एक को करना है। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन भी दो दिए, दो में से एक करना ही है अस्सी वर्ड में। When and how did Charlie find Sam's letter, Charlie को, ठीक है, तो सैम का पत्र कब मिला और कैसे मिला। या फिर how is the study of Antarctica useful to us, Antarctica का अध्ययन हमें हमारे लिए कैसे उपयोगी है। तो या तो इन दोनों में से किसी एक को लिखना है। तो I hope समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेट में। और एक, एक ज़िले का सेट मेरे पेपर मेरे पास है, जो स्टूडेंट्स मेरे पास भेजे हैं, कमेंट किए थे, तो मैं उस उसको भी सॉल्व कर दूंगा अगले वीडियो में। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी दबा लें अगर नहीं किए हैं तो, और चैनल से जुड़े रहें। आप, आपको इंग्लिश की एकेडमिक प्लस कॉम्पिटिशनल सभी ग्रामर आपको मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी विद्यार्थियों का भला हो सके। हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज क्लास बारह के लिए जो है तीन सौ सोलह जेड डब्ल्यू इस सेट को हल करते हैं। ये सेट जो है अंबेडकर नगर जिला का है। आ, ये मुझे उपलब्ध हुआ है। इसके पहले मैं चार सेट हल कर चुका हूँ। अगर आप नहीं देखे हैं तो Y A, Y B, Z Z ये सभी आ, भी देख लीजिए, वाई जे जो भी सेट हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, आप ज़रूर उन वीडियो को भी देख लीजिए। क्लास बारह में है तो आपको मिला लीजिए, और अगर नहीं है आपका सेट तब भी जानकारी के लिए देख लीजिए। ग्यारह में है तो जान लीजिए अगले साल कैसे पेपर आएगा। और इसके अलावा अलेवेंथ और ट्वेल्थ में नहीं है तो कोई भी कॉम्पिटिशनल एग्जाम हो उसमें इंटर का ग्रामर बहुत महत्वपूर्ण होता है, एस एस सी तक यही आते हैं, ठीक है। केवल लेवल उसका कठिन और सरल हो जाता है। तो इसीलिए जो है आप इसको ज़रूर देखिए और देखिए ग्रामर अगर मजबूत करना है तो इसमें अनसीन पैसेज और वर्ड पावर, सिंटैक्स सब कुछ शामिल है। पूरा ग्रामर मैं कंप्लीट कवर करूंगा, इसलिए शुरू से लास्ट तक देखते रहिए।
देखिए ये आपका पहला के पंद्रह मिनट जो है आपको पढ़ने के लिए दिए गए हैं 2023 का, ये देखिए पेपर है तीन सौ सोलह जेड डब्ल्यू। अब यहाँ देखिए पहले सेक्शन ए देखते हैं कि आपका ये जो है अनसीन पैसेज, यहाँ से देखिए अनसीन पैसेज है, पढ़ पढ़ के जो है उस क्वेश्चन देना। Dis destruction of forest has a major impact on the improductivity of, ये पैराग्राफ है। तो देखिए मैं डायरेक्ट आपको क्वेश्चन पढ़ के इसका मैं आंसर बता दे रहा हूँ, क्योंकि ये शॉर्ट ट्रिक है, इस तरह से आप हल करोगे तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा पढ़ने में। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, what are the two disadvantages of destruction of forest. जंगलों के विनाश के दो हानियाँ क्या हैं। डिसएडवांटेज माने हानियाँ, एडवांटेज मीन्स लाभ होता है। तो दो हानियाँ क्या हैं, जब आप इसको पढ़ते चले जाएंगे तो मैं केवल उसका आंसर फैक्ट टू फैक्ट बता रहा हूँ। तो आपको कर देना है कि two disadvantages of the forest are, प्रश्न से जंगल के डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट are, जंगल के विनाश की दो हानियाँ हैं। तो देखिए पहले हानि ये है कि सॉइल इरोजन है, ठीक है, मृदा का क्षरण होता है, ये चीज़ है। पढ़ते चले जाएंगे तो यहाँ यहाँ देखिए दिया गया destruction of forest has a major impact on the productivity of our croplands, ठीक है, मतलब जंगल के विनाश का बहुत ज़्यादा प्रभाव फसल के भूमि की जो है उत्पादकता पर पड़ा पड़ा है। This happens in two ways, यह दो तरह से होता है। पहला है सॉइल इरोजन, मृदा क्षरण, करें कि मृदा क्षरण जो है increases the manifold and the soil literacy gets waste. तो ज़्यादा इतना डिटेल नहीं करना, केवल आपको बता दें दो क्या डिसएडवांटेज, मतलब सॉइल इरोजन माने मृदा का क्षरण, मिट्टी का कटाव होता हो जाता है। जब जंगल नहीं रहेंगे, पेड़ पौधे रहते हैं तो मिट्टी जो है कटती नहीं है, जैसे सड़क के किनारे या नहर के किनारे। तो ये पहला ये होगा। अब देखिए आगे यहाँ भी अभी दिया गया कि but equally important the impact of shortage of firewood. और दूसरा क्या प्रभाव पड़ता है, मतलब कि शॉर्टेज ऑफ फायरवुड, फायर मतलब आग, वुड माने लकड़ी, आग लगने मतलब से अग्नि के लिए जो लकड़ियाँ हमको मिलती है बन मतलब कि जंगल से, उनकी भी शॉर्टेज माने कमी हो जाती है। तो ये भी मतलब हानि होगा, जब बन नहीं रहेंगे तो भाई लकड़ी नहीं मिलेंगी हमको, वनों से जो लकड़ी मिलती है अग्नि जलाने के लिए, मतलब ईंधन के लिए, तो ये फायर वुड यूज़ करते हैं, ईंधन के लिए लकड़ी की कमी हो जाती है। तो इस तरह से ये दो डिसएडवांटेज हैं। आपको क्या करना है, soil erosion and shortage of fire. इस तरह से आपको लिख देना था कि two advantages of the destruction of forest are, उसके बाद आपको पहले लिख देना था सॉइल इरोजन, सॉइल इरोजन बता देना है पहला मतलब मृदा क्षरण, एंड दूसरा करके बता देना है आपको शॉर्टेज ऑफ फायर वुड, जो यहाँ दिया गया है शॉर्टेज ऑफ फायर वुड। ठीक, I hope समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन।
अगर ये मतलब सटीक आंसर इतना ही आपको लिखना था, बाकी अगर स्टूडेंट्स अगर आप लोग भी पूरा लिख दिए हैं कि सॉइल इरोजन इंक्लूडेड या पूरा शुरू से लास्ट तक यहाँ तक लिख दिए हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको नंबर तो मिल ही जाएगा, लेकिन फालतू लिखने की ज़रूरत नहीं थी। ये फैक्ट टू फैक्ट इस तरह से बताएंगे तो तीन के तीनों नंबर पाएंगे, एक भी नंबर आपका कटेगा नहीं। बाकी नहीं तो आपका एक नंबर कट सकता है, दो भी मिल सकता है, तो इस तरह से भी आपको लिखना चाहिए। तो जो आप चाहे जिस तरह से लिखे हैं, अगर लिखे होंगे तो नंबर मिलेगा आपको, लेकिन मैं एकदम फैक्ट टू फैक्ट बता रहा हूँ। What are the major sources of cooking energy? Cooking energy मतलब भोजन पका, पकाने की जो एनर्जी में ऊर्जा होती है, शक्ति होती है, पावर होती है, तो उसका मुख्य स्रोत क्या है? कुकिंग, कुकिंग एनर्जी का मुख्य स्रोत क्या है? तो अब देखिए यहाँ पढ़ते चले जाएंगे तो मेजर एनर्जी अभी मिलेगा। अब देखिए इस तरह से इसमें क्या होता है कि ट्रिक हम देखते हैं कि मतलब कि disadvantage of destruction of forest, destruction of forest देखिए की वर्ड हो गया, तो इसके डिसएडवांटेज हानि है, तो कहीं भी डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट शुरू में आ गया तो वहाँ से हम पढ़ के इसका आंसर निकालें। दूसरा सोर्स ऑफ कुकिंग एनर्जी आ गया, major source of cooking energy, तो ये आपका कीवर्ड है। What are क्या है तीसरे, तो major source of cooking energy पढ़ते चलिए, जहाँ मिल जाएगा जान लीजिए वहीं इसका आंसर मिल जाएगा। देखिए यहाँ आपको नहीं मिल रहा है तो आगे देखते हैं। When firewood becomes scarce, of people begin to burn cow dung and, and crop, uh, wastage. In many places of our country, cow dung and crop wastage are the major source of cooking energy. देखिए मिल गया ना। तो इसी तरह से आपको खोजना है कि वर्ड को मैच करना है, कीवर्ड को यहाँ से। यहाँ देखिए दिया ना गया, in many places of our country, हमारे देश के कई स्थानों में काउ डंग माने गाय का गोबर and cow waste and crop waste और फसल का जो वेस्ट मतलब नष्ट की गई सामग्री है, जैसे मतलब पुआल है, ये सब उसके आ, जो सरसों का पीटा जाता तो उसके बाद जो निकलता है, ये सभी मतलब वेस्ट जो भी है, ठीक है, गाय का गोबर और फसल का जो वेस्ट मटेरियल होता है, सूखा भाग होता है, मतलब कि उसमें से जलाने के लिए काम आता है, are the major source of cow dung of cooking energy. ये कुकिंग एनर्जी का मतलब भोजन पकाने के लिए जो है ये मुख्य स्रोत है। भोजन पकाने के लिए जो कुकिंग एनर्जी किसको कहा गया, भोजन पकाने के लिए जो ईंधन है उसका मुख्य, उसी को कुकिंग एनर्जी कहा गया, कुकिंग एनर्जी का मुख्य स्रोत है। तो आपको देखिए कंफर्म हो गया ना कौन कौन सा मुख्य स्रोत है। यहाँ पूछेगा what are the major sources, क्या है मेजर सोर्सेज, मतलब एक से ज़्यादा सोर्स बताना। तो आपको देखिए यहाँ दिया भी गया है, दो बताया गया है, काउ डंग एक हो गया, क्रॉप वेस्टेज दो हो गया, are the major source of cooking energy. बस आपको केवल फैक्ट टू फैक्ट इतना ही लिखना था, नहीं तो अगर आप पूरा यहाँ से लिख दिए, इन मेनी से लिख दिए होंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फैक्ट टू फैक्ट आंसर यही इतना ही आपको बताना था, तीन के तीनों नंबर मिल, मिल जाता आपको। अगला है what is the impact of technology on the green revolution on the soil, मतलब मृदा पर जो है हरित क्रांति की तकनीकी का क्या प्रभाव पड़ा है, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ क्या पढ़ोगे, आप the impact of technology on the green revolution on soil, ये आपको पढ़, पढ़ेंगे जहाँ मिलेगा तो वहीं से आपको आंसर लिख देना था।
तो यहाँ पढ़ते जाएँगे, देखिए यहाँ पढ़ेंगे इन एडिशन टू this, इसके अतिरिक्त। तो आपको यहाँ से नहीं लिखना, the technology of green revolution of technology of growing high high yielding varieties in a limited diet of chemical fertilization such as nitrogen, phosphorus and potash. The total biomass production goes up and so does the drain of the nutrition of the soil. ये देखिए इसका आप, आपका जो है यहीं से आपको ठीक आंसर आपको यहाँ मिल जा रहा है, ठीक है ना। यहाँ तक आप सॉइल तक आप आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप थोड़ा इसको शॉर्ट में भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, how can the soil be enriched, मिट्टी कैसे समृद्ध हो सकती है। तो आप देखिए इसके लिए सटीक आपको आंसर तो मिलेगा नहीं, थोड़ा सा समझदारी से आपको लिखना पड़ेगा मिट्टी कैसे समृद्ध हो सकती है, मतलब मिट्टी की शक्ति को कैसे बना बढ़ाया जा सकता है, है हमारे लिए ज़्यादा फर्टिला फर्टाइल कैसे हो सकती है। तो अब देखिए मिट्टी समृद्धि इस तरह से हो सकती है। तो पहली बात तो देखिए दिया गया है डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, जो जंगल का विनाश हो रहा है तो उससे मिट्टी तो समृद्ध होगी नहीं, तो इसको रोकें रोकें हम, पहली बात तो ये है। और दूसरी बात देखिए सॉइल इरोजन, मृदा का जो क्षरण हो रहा है, तो क्षरण होगा तो मिट्टी कैसे समृद्ध होगी, तो इसको भी हमको रोकना पड़ेगा। तो हमको कुछ नहीं करना है कि मतलब कि बता दीजिए कि द हाँ soil can be enriched by preventing, ठीक है, माने रोक करके, P R E V E N T I N G, मिट्टी समृद्ध हो सकती है रोक लगा करके, किस पे, बाय प्रिवेंटिंग, और उसके बाद लिख देना आपको क्या करना है, the destruction, the destruction of forest लिख देना एंड सॉइल इरोजन, यही इसका आंसर हो जाएगा। शॉर्ट में जो है फैक्ट टू फैक्ट यही आंसर होगा, बाकी आप अपने हिसाब से लिखे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखिए the which word in the passage mean effect, passage में किसका अर्थ है इफेक्ट, इफेक्ट माने होता है प्रभाव, तो पैसेज में से आपको बताना प्रभाव की अंग्रेजी, तो देखिए प्रभाव की अंग्रेजी शुरू में हम लिखा मेजर इम्पैक्ट माने बड़ा प्रभाव, तो if impact मतलब इफेक्ट मीन्स इम्पैक्ट, यही लिख देना आपको, ठीक है। अगला है which word in the passage opposite of minor, opposite of minor लिख देना, तो अपोजिट माने बिलो, माइनर माने छोटा होता है, माइनर मीन्स नाबालिग भी होता है, जिनकी संख्या जो छोटे रहते हैं नाबालिग कहते हैं, तो माइनर मीन्स छोटा, मेजर मीन्स बड़ा होता है, तो माइनर का अपोजिट क्या हो, मेजर आपको मिल जा रहा है इंपैक्ट के पहले, बस यही लिख देना है, तो opposite of minor is major. अगला आपका था what does the phrase biomass means in the passage, passage में बायोमास का क्या मतलब है, ठीक है, तो बायोमास का मतलब आपको बता देना है कि देखिए बायोमास मास मतलब क्या होता है कि बायोमास is organic, इसका आंसर मैं बोल दे रहा हूँ, ये ऑर्गेनिक होता है जो जैविक होता है, जैव विविध, ठीक है, जैव विज्ञान होता है, तो उसी को से रिलेटेड ये है बायोमास, ठीक है, जैविक, जैविक को बायोमास कहते हैं। तो आप, आप इसको आराम से लिख दीजिए कि इसका फ्रेज, फ्रेज का मीनिंग बताना है, मीन इन द पैसेज, मान पैसेज में बायोमास आया है तो उसका क्या फ्रेज माने शब्द समूह, ये शब्द समूह है, इसका क्या मीन माने अर्थ है, तो पैसेज से अर्थ नहीं देना आपको, अपने हिसाब से लेना, ये बताया कि पैसेज में आया है।
तो अब इसका मैं आंसर बोल दे रहा हूँ, आप ऐसे लिख देंगे, ठीक है, इसका इंग्लिश में अर्थ लिखना है तो आप लिख देंगे बायोमास, ये पहले बायोमास यहाँ से लिख लीजिए, उसके बाद इज़ ऑर्गेनिक, ठीक है। बायोमास कैसा होता है, ऑर्गेनिक होता है, जैविक होता है, जीवों से संबंधित होता है, ठीक है ना। मीनिंग, उसके बाद लिख देना मीनिंग, मतलब इसका अर्थ इट इज़, मीनिंग माने अर्थ, यह अर्थ होता है, meaning it is made of, made of, ठीक है, यह जो है मेड ऑफ बना होता है मटेरियल, ऐसी सामग्री से बना होता है दैट कम्स, जो आती है फ्रॉम लिविंग सजीव ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म मतलब जीव, ठीक है, ऐसे सजीव जीवों से जो आती है, जो जो सजीव जीवों से आती हैं, सच एज, जैसे, जैसे एग्जांपल बता दूं किन से आती है ताकि कन्फर्म हो जाए इसका मतलब, such as plants and animals, ठीक है, यही इसका अर्थ है, ठीक, जैसे पौधे और एनिमल्स माने प्राणी। तो इस तरह से इसका मतलब हो गया। आई होप समझ में आ गया होगा इस आपका जो है अनसीन पैसेज। जब चलिए सेक्शन बी में चलते हैं। तो सेक्शन बी में देखिए क्या किया है, पहले तो सौ से डेढ़ सौ वर्ड में आपको निबंध लिखना है। निबंध में तीन निबंध है। पहला India and agricultural country, Bharat एक खेतीहर देश है, यानी खेती करने वाला कृषक सम, किसान, किसान, किसानी से संबंधित देश है, कृषक संबंधित देश भारत, ठीक है, खेती करने का देश है, यहाँ ज़्यादा खेती बाड़ी होती है। दूसरा वेज एंड, तो इसमें आपको एग्रीकल्चर से रिलेटेड बातें लिख देना। भारत में किसानों की संख्या बता दीजिए कि सेवेंटी वन परसेंट से ज़्यादा है, सत्तर परसेंट से ज़्यादा किसान हैं यहाँ पर, ये सब पूरा बात बता देना। गेहूँ, धान, ये सब जो भी फसलें हैं पंजाब की, हरियाणा की, उत्तर प्रदेश की, सभी जगह की आप बता सकते हो, ठीक है। किसानों से रिलेटेड जो सरकारी योजनाएं चला रहे हैं सब इसको भी लिख सकते हो। अब देखिए आगे वे, ways and measures to eradicate dowry system. यहाँ डाउरी सिस्टम देखिए आया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था, पहले सब सब चर्चा किया गया था, आपको बताया गया था। डाउरी दहेज प्रथा को वे माने तरीके, मेजर्स माने उपाय, और इरेडिकेट माने होता है उन्मूलन करना, समाप्त करना। दहेज प्रथा के उन्मूलन के तरीके और उसके लिए उठाए गए कदम या उपाय। तो ये चीज़ डाउरी सिस्टम के बारे में लिखना। दहेज प्रथा, जो दहेज प्रथा आजकल समाज में ज़्यादा मतलब लोग दहेज लेते हैं, उसके बारे में आपको लिखना है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसकी बुराइयां क्या क्या हैं, ये सब बता देना आपको, ठीक है। और अगला है free and fair print and electronic media, ठीक है, स्वतंत्र और सुंदर या अच्छा print and electronic media, need of the time, समय की ज़रूरत है। फ्री एंड फेयर प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ये समय की ज़रूरत है, इसके बारे में लिखना है। तो ये तीन था, तीन में से चाहे जो आप डायरेक्ट सिस्टम के बारे में लिखो, एग्रीकल्चर कंट्री के बारे में लिखो, या मीडिया के बारे में लिख ले, लिख दीजिए, ठीक है।
मीडिया के बारे में लिखना है, किसी एक के बारे में आपको लिख देना था। और दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है, write letter to the editor of a news national daily expressing your concern against unfair practices in competitive examination. अपने संपादक को एक पत्र लिखो, नेशनल डेली राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र के संपादक को एक पत्र लिखो। एक्सप्रेसिंग उनसे यह व्यक्त करो योर कंसर्न आपकी चिंता, अगेंस्ट माने खिलाफ या विरुद्ध, अनफेयर माने अनुचित, प्रैक्टिसेस माने प्रथाएं या अभ्यास भी होता है, इन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस माने प्रतियोगी परीक्षाओं, प्रतियोगी परीक्षाओं में अनुचित प्रथाओं या अनुचित व्यवस्था, प्रैक्टिस माने प्रथा व्यवस्था, अनुचित व्यवस्था के विरुद्ध अपनी चिंता को व्यक्त करते हुए राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखो। कुल मिला के इसमें क्या क्या लिखना है ये बताना है कि टू द एडिटर करके आप ऐसे नेशनल डेली, ठीक है, लिख देना, अपनी न्यूज़पेपर का नाम लिख देना, उसके बाद जिले का नाम लिख देता है, जौनपुर या सुल्तानपुर जैसे लिखे हैं या अम्बेडकर नगर। उसके बाद जो है आपको करना था अपने मैटर को बता देना कि आजकल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बहुत सारे जो है अनफेयर प्रैक्टिसेज हो रहे हैं, मतलब अनुचित साधन, यहाँ अनफेयर प्रैक्टिसेज का अगर सही अर्थ देखा जाए तो अनुचित साधन जो हो रहे हैं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सुनते हैं पर्चा लीक हो जाता है, पेपर आउट हो जाता है, तमाम सब बातें, नकल पकड़ाए गए, मुन्ना भाई पकड़ाए गए, ये सभी मतलब नकल माफिया जो थे इन, इनके बारे में पकड़ा रहे हैं तो लोग पढ़े लिखे लोगों को अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही है, अनुचित साधन का प्रयोग करके पा रहे हैं। तो इसके बारे में आपको ये बताना है कि अपने नेशनल डेली में जो है यानी राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र में इस प्रकाशित कर दीजिए जो भी मतलब मैटर है, तो इससे ताकि और लोग जो है जो, जो रिस्पॉन्सिबल उन जान सके कि हाँ क्या कमियाँ आती है, कहाँ कहाँ से दिक्कत है, जो उसके लिए गल, गलती कर रहे हैं उनको पकड़ा जाए और उनको सज़ा दिया जाए, तो इसके लिए आपको निकलवाना। लास्ट में आपको योर्स ट्रूली करके एक्स वाई जेड लिख देना। या फिर write letter to the principal of your college requesting him to arrange the ठीक है cocurricular activities as regular intervals, ठीक है, को क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़ पर रेगुलर इंटरवल मतलब नियमित अंतराल पर को क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़ की व्यवस्था के लिए जो है कॉलेज के प्रिंसिपल को प्रार्थना पत्र लिखना है। दोनों में से किसी एक के बारे में ही लिखना है। आप एडिटर वाला पहले ही बताया गया था आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट कोई ना कोई जरूर आएगा। तो चलिए देखिए आगे, एडिटर से रिलेटेड आप चैनल पे हमारे अपलोड भी हैं, आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा आपको, आपके लेटर अपलोड है। अगला देखिए सेक्शन, हाँ अब यहाँ सी में आ जाते हैं, ग्रामर पोर्शन पर आते हैं, तो जो कि आपको सॉल्व करा रहे हैं। तो ग्रामर पोर्शन में देखिए आपका ऑब्जेक्टिव टाइप है, पाँच क्वेश्चन है, दो दो नंबर के हैं, तो इसको देख लेते हैं, जो कि हर एग्जाम के लिए यूजफुल होंगे। One who does not believe in the existence, existence of God is called. एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता उसके क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं एथीस्ट कहते हैं। एथीस्ट माने होता है नास्तिक, ठीक है, क्या कहते हैं हिंदी में? नास्तिक, जो भगवान में विश्वास नहीं करे नास्तिक। एक बात ध्यान देना, एथीस्ट का अगर अपोजिट पूछ लेगा ना तो थीस्ट हो जाएगा। थीस्ट, थीस्ट क्या है? आस्तिक की अंग्रेजी है, यही प्रश्न से भी पूछता है, a person who believe does not हट के बिलीव्स कर देगा, बिलीव्स कर देगा तब थीस्ट हो जाएगा आस्तिक, नहीं तो डज not है तो एथिस्ट। इसमें ट्रिक ये लगी कि ए मतलब होता है नॉट, इसमें जो ए है ए माने नॉट होता है नहीं, जैसे सुर के पहले आ लगा देंगे आसुर उल्टा हो जाएगा, तो उसी तरह से यहाँ थीस्ट के पहले ए लगा देंगे तो उसका उल्टा हो जाएगा, आस्तिक उल्टा नास्तिक हो जाएगा। और थीस्ट शब्द बना है थियो से, थियो मीन्स होता है गॉड या रिलीजन, जो गॉड या रिलीजन विश्वास न करे उसको एथिस्ट कहते हैं। इस तरह से ये शब्द बना। अगला है फ्रेज। फ्रेज माने act upon means, act upon मतलब किसी के सलाह के अनुसार काम करना। तो इसका जो है आंसर होगा टू फॉलो सजेशंस, किसी के फॉलो सजेशन माने सुझाव को मानना, तभी तो उसके अनुसार काम करेंगे। ठीक है, बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं एडवाइस से, एडवाइस लेकिन एडवाइस में होता है सलाह देना, तो किसी के अनुसार काम करना नहीं, सलाह देना होता है। तो यह इसलिए करेक्ट आंसर आपका फोर है। सिनोनिम्स ऑफ कंट्रोवर्सी, कंट्रोवर्सी माने विवाद होता है, झगड़ा विवाद कोई हो जाता है, कंट्रोवर्सी चल रही है, तो डिस्प्यूट माने विवाद होता है या झगड़ा होता है, ठीक है ना। अगला है एंटोनिम्स ऑफ बेटर, बेटर माने अधिक अच्छा, तो वर्स माने अधिक खराब, कंपैरेटिव डिग्री का है एंटोनिम कंपैरेटिव डिग्री में ही होगा तो वर्स होगा। वैसे भी ट्रिक जाना कि ये कंपैरेटिव डिग्री है तो कंपैरेटिव डिग्री वर्स ही है, तो ये तो सुपरलेटिव डिग्री, ये तो दोनों पॉजिटिव डिग्री हो नहीं सकते। वर्स माने अधिक खराब, बेटर माने अधिक अच्छा। Sardar Patel was one of the greatest man of India, तो इसमें कहना है कि which word in the sentence has an error, गलती पैदा किस पार्ट में गलती है। तो देखिए वन ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल नाउन आता है, वन ऑफ के बाद ग्रेटेस्ट एडजेक्टिव, ये नाउन प्लूरल आना चाहिए, मैन आना चाहिए, लेकिन ये मैन आ गया तो इसलिए इसमें क्या है, गलती है। Change any one of the following into in in indirect speech, indirect बनाना है। Sita said to Rita are you well, Sita said to Rita तो पूछ रही है तो इसलिए आस्क्ड हो जाएगा, आस्क्ड रीता, उसके बाद इफ़ लगा देना फर्स्ट टाइप ना, तो फिर यू को रीता के अनुसार बदलेंगे तो सी हो जाएगा, आर का सी के साथ वाज लगता है इसलिए वाज हो जाएगा, पास्ट में बदलोगे तो सी वाज वेल का वेल ही रहेगा, तो हो जाएगा Sita asked Rita if she was well. अगला देखिए एक ही करना है आपको पाँचवीं में, लेकिन मैं आपको एक के अलावा सब और भी बता दे रहा हूँ जानकारी के लिए, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, सभी की जानकारी हो जाए। The shopkeeper said to me do not stand in front of my shop, दुकानदार ने मुझसे कहा मेरी दुकान के सामने मत खड़े हो, तो सीधी सी बात मना कर रहा है तो फॉरवर्ड हम करते हैं, the the shopkeeper forbade me, अब फॉरवर्ड के साथ हम do not को हटा के केवल टू लगा दें, to stand in front of my का क्या कर देंगे his shop, ठीक है ना। तो इस तरह से फॉरवर्ड करने पर टू केवल लगता है, माई के आपके अनुसार हिज कर देंगे, ठीक है, टू स्टैंड से लेके जोड़ देंगे। या फिर मतलब कि अगर एडवाइस्ड या आर्डर से बनाते हैं तब do not को not to में बदल देते हैं, इस तरह से। अगला है combine any one of the following as directed.
कंपाउंड बनाना पहला वाक्य जैसे निर्देश दिया गया वैसे करना। My friend is not intelligent, मेरा दोस्त बुद्धिमान नहीं है। My friend is not diligent, मेरा दोस्त परिश्रमी नहीं है। तो आप ऐसे कह दिए my friend is not हटा के कह दीजिए N E I T H E R, neither. My friend is neither intelligent, फिर यहाँ आप क्या कर देंगे नार करके डिलीजेंट, बस हो गया। नाइदर नार से बना दिया क्योंकि दोनों चीज़ नहीं है, नाइदर नार हो जाएगा। My friend is neither neither intelligent nor diligent, मेरा दोस्त ना तो बुद्धिमान है ना ही परिश्रमी है, हो गया। एक ही देखिए करना है, लेकिन मैं दोनों बता दे रहा हूँ जानकारी के लिए। दूसरा भी कॉम्प्लेक्स ही कहा, कॉम्प्लेक्स कहा दूसरा, पहला तो कंपाउंड कहा था। तो the question is too difficult to solve, तो the question is so difficult करेंगे, ठीक है। रिमूव टू वाले नियम से बना देंगे तो आराम से ट्रांसफॉर्मेशन भी आपका हो जाएगा, सिंथेसिस भी हो जाता है। The question is so difficult, प्रश्न इतना कठिन है, डिफिकल्ट के बाद हम फिर टू हटाते हैं सब्जेक्ट, यहाँ प्रश्न के लिए इट लगा देंगे। उसके बाद हम प्रश्न कर देंगे can, can not लगाते हैं प्रेजेंट टेंस में, it can not, उसके बाद हम बी भी लगा देंगे, तब सॉल्व का थर्ड फॉर्म सॉल्व कर देंगे, क्योंकि प्रश्न है तो किसी के द्वारा ही सॉल्व किया जाएगा, तो इसलिए पैसिव वॉइस में लिखा जा सकता है। The question is so difficult that it can not be solve, solved, प्रश्न इतना कठिन है कि इसे हल नहीं किया जा सकता। ये तरीका है। और एक तरीका अगर आप इसको चाहें तो अगर एक्टिव में ही बनाना चाहें तो पैसिव ना बनाना चाहें तो उसके लिए एक तरीका है, आप इट की जगह लिख दीजिए नो वन, नो वन कह दीजिए या नन कह दीजिए, बात एक ही हुआ। और तब हो जाएगा, हाँ can solve it हो जाएगा, तब तब नॉट नहीं लिखा जाएगा क्योंकि नन में नहीं का अंग्रेजी है तो नन कैन, तब भी, भी नहीं लिखा जाएगा, सॉल्व लिख दिया जाएगा। आप प्रश्न के लिए इट भी लगा सकते हैं क्योंकि इस अकर्मक क्रिया है तो आप आराम से ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। तो ऐसे भी कह सकते हैं the question is so difficult that none can solve it, कि कोई भी व्यक्ति इसे हल नहीं कर सकता। इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी का पैसिव वॉइस है कि it can not be solve, क्योंकि बाई नन या बाई एनी वन लिखा नहीं जाता, इसलिए दोनों सही है। इस तरह से जो किए हैं उनका हंड्रेड परसेंट सही है, दोनों में से चाहे जिस तरीके से। अब नन की जगह हाँ कुछ लोग वो, वो आ, मतलब कि ऐसे भी कर सकते हैं, वन भी लिख सकते हैं, लेकिन वन लिखेंगे तब कैन के साथ नॉट लिखना पड़ेगा, one can not solve it, ऐसे भी कर सकते हैं। प्रश्न इतना कठिन है कि व्यक्ति इसे हल नहीं कर सकता। या फिर वन की जगह आप वी लिखे हैं, we can not solve it, तब भी सही है आपका। इस ये सारे तरीके सही है, ठीक है। अगला है change correct change any one of the following as directed. She did not help the poor man, वह गरीब आदमी की सहायता नहीं की। तो पैसिव वॉइस में हो जाएगा द पुअर मैन ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में द पुअर मैन वाज लगा देंगे not helped by her, the poor man was not help by her, गरीब आदमी की उसके द्वारा सहायता नहीं किया गया। फिर पैसिव वॉइस है complete this work at once, तो लेट से बना देंगे लेट, उसके बाद this work object बना दीजिए this work, उसके बाद बी लगा दीजिए कंप्लीट का फिर कंप्लीटेड कर दीजिए, let this work be completed at once, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा, let this work be completed at once.
अब यहाँ देखिए आपका सिंटैक्स में से आ गया है। Correct any one of the following, किसी एक को सही करना, तो मैं दोनों को सही बत-, करके बता दे रहा हूँ। पहला माई हेयर इज़ ब्लैक, मेरे बाल काले हैं। तो यहाँ देखिए सारे बालों की बात किया जा रहा है, तो इसलिए इज नहीं लगेगा, यहाँ क्या लगेगा, इज दिया ही है, आर लगेगा, ठीक है। वैसे इज भी सही है क्योंकि, अ, एक्सीलेंट में ही दिया है कि his hair has turn grey, उसके बाल पक गए हैं, टर्न ग्रे में पक जाना या भूरा हो जाना। और यह जो है वाक्य लेकिन जो दिया गया है ये सेम टू सेम विद्या प्रकाशन की किताब आपके पास होगी अगर करंट जनरल इंग्लिश, तो उसमें दिया है सेम टू सेम वाक्य कि उसमें ये दिया है कि माई हेयर इज़ ब्लैक, इसका सही वाक्य दिया है कोष्टक में सारे बाल करके, मतलब सारे बाल क्या है काले हैं, देखिए यह ठीक है, इस तरह से, अ, मतलब कि दिया गया है। जैसे दिस हेयर इज लॉन्ग या बाल लंबा है, ठीक है। तो इस तरह से एक दिस, दिस लगा तो एक वचन हो जाएगा, तब हेयर इज लगा, लेकिन यहाँ माई हेयर सारे बालों की बात की जा रहा है, इंडिकेशन का ऐसे नहीं है कि एक बाल की बात की, इसलिए आर यहाँ लगा देंगे तो ये सही हो जाएगा। विद्या प्रकाशन किताब में सेम टू सेम वाक्य आर लगा कर ही दिया है, उसी हिसाब से इसको सही करना है। बाकी अगर ठीक है इज भी नहीं तो सही रहता है, इसमें कोई दोनों बातें हैं, लेकिन सही करने के लिए दिया है तो आर आप लगा देंगे कि इसका स्रोत जो है विद्या प्रकाशन किताब में दिया है, ठीक है। सेम टू सेम वाक्य यही भाई, यही वाक्य है। अगला वाक्य है द रिच, हाँ rich man should help the poor. तो इसमें गलती क्या है कि मैन हटा दो द लगा दो, क्योंकि एडजेक्टिव बहुवचन द लगा देने से द, द रिच माने हो जाता है अमीर लोग, the rich equal to rich man, rich के साथ मैन लगा के बहुवचन नहीं बनाया जाता, ठीक है। The rich should help poors में से ऐसा हटा दे, द पुअर्स, द पुअर माने होता है गरीब लोग, यानी अमीरों को गरीबों की मदद करनी चाहिए। अगला, अगला आपको देखिए one of the following words, pair of words, यहाँ दो जोड़ी शब्द दिए गए हैं, किसी एक जोड़ी को आपको क्या करना है वाक्य में प्रयोग करके देख लेना, ठीक है। तो पहले कंप्लीमेंट देख लेते हैं। कंप्लीमेंट पहला वाला मन माने होता है पूरक, कंप्लीमेंट माने दूसरा होता है प्रशंसा, प्रशंसा या शुभकामनाएं या नमस्ते, ठीक है, या तारीफ। तो आप देखिए क्या है ये अभिवादन, ये सब होते हैं इसके अर्थ। तो कंप्लीमेंट मतलब के बता दीजिए कि पूरक के ऊपर वाक्य बन के there is a compliment in this sentence, इस वाक्य में एक पूरक है। इस तरह से कोई भी वाक्य बना सकते हैं। कंप्लीमेंट माने प्रशंसा या तारीफ या अभिवादन के शब्द, नमस्ते। तो please convey my compliment to your father, इसमें है कि कृपया अपने पिता से मेरी तरफ से नमस्ते बोल देना, अभिवादन बोल देना, कुछ भी कह सकते। फेयर माने क्या होता है, मेला, he is going to see fair, वह मेला देखने जा रहा है। फेयर मीन्स भाड़ा, तो what will be the fare, ठीक है, ऑफ मी, मेरा भाड़ा कितना होगा, ये what will be the fare to go to station, station जाने का भाड़ा क्या होगा। इस तरह से कुछ भी आप वाक्य बना सकते हैं। चलिए अब ट्रांसलेशन देख लेते हैं। ट्रांसलेशन देखिए यहाँ आया है।
पहला वाक्य आपका, भूख और इंसान का रिश्ता जन्म से होता है। तो मैं इसका फटाफट सभी का आंसर बता दे रहा हूँ ताकि आप लोग मिला लें या नहीं किए तो जान लें। भूख और इंसान का रिश्ता जन्म से होता है, तो ट्रांसलेशन करने की ट्रिक है, भूख और इंसान का रिश्ता जन्म से होता है। तो इसका अंग्रेजी होगा the relation between hunger and human being. The relation, रिश्ता का मतलब पहले the relation, the relation भूख और इंसान का मतलब भूख और इंसान के बीच जो रिश्ता होता है, बिटवीन इसमें लगेगा, सेंस इसमें छिपा हुआ है, बिटवीन आप नहीं लगेंगे क्योंकि the relation between hunger and human, ठीक है, हंगर माने होता भूख, and human, human, human being हम लगा देंगे, ह्यूमन बीइंग माने तो मानव प्राणी, मतलब भूख और मानव प्राणी के बीच जो रिश्ता होता है उसे कहते हैं भूख और इंसान का रिश्ता। तो करेक्ट इसका ट्रांसलेशन इसी तरह से होगा, लेकिन अगर आप ऐसे लिख देंगे the relation of hunger and human तब भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आ, हाँ, जन्म से होता है, is from birth, is from birth आपको बता दिए इसका, the relation between hunger and human being is from birth, इसका करेक्ट मतलब कि ट्रांसलेशन है, लेकिन आप काम चलाओ लिखे हैं अगर the relation of hunger and human is from birth तो भी आपको नंबर मिल जाएगा। जन्म के साथ ही मनुष्य अपनी भूख भी साथ लेकर आता है, तो जन्म के साथ क्या अंग्रेजी होगा, along with birth. Along with birth माने होता है जन्म के साथ, ठीक है, मतलब एलांग विथ माने होता है साथ साथ या साथ, तो एलांग विथ बर्थ जन्म के साथ, साथ ही, एलांग विथ the birth माने जन्म के साथ ही, बात पर जोड़ दिया इसे एलांग विथ का प्रयोग हो गया। मनुष्य अपनी भूख भी साथ लेकर आता है, तो इसके अंग्रेजी हो गया एलांग विथ बर्थ के बाद कामा लगा देंगे, मैन, मनुष्य की अंग्रेजी, man also brings his hunger with him, man also brings माने मनुष्य लाता भी है, क्या लाता है, his hunger अपनी भूख को, विथ हिम माने अपने साथ, साथ का मतलब अपने साथ, मैन आल, ठीक है, तो along with the birth, along with birth जन्म के साथ ही मनुष्य अपनी भूख भी साथ लेकर आता है। Man also brings his hunger with him, इसकी अंग्रेजी होगी। अगला, भूख किसी भी व्यक्ति के जीवित रहने का प्रमाण है, तो हंगर माने भूख होता है, hunger is the proof, proof माने प्रमाण, ऑफ सर्वाइवल, सर्वाइवल माने होता है जीवित रहना, S U R V I V A L, hunger is the proof of survival of any person, किसी भी व्यक्ति ऑफ एनी पर्सन का दो या any one, hunger is the proof of survival of any person या एनी मैन लिखे तब भी चल जाएगा, या एनी वन लिख देंगे तब भी चल जाएगा। लेकिन यह भूख हवस का रूप लेने लगे, यह भूख हवस का रूप लेने लगे तो चिंता का कारण बन जाती है। हवस का रूप लेने लगे मतलब अगर मान लीजिए हवस का रूप लेने लगे, ठीक बता रहे हैं, लेकिन कहेंगे जी बट हो जाएगा, या वो मतलब यहाँ तो है ना, तो के लिए तो भाई उसके पहले व्हेन या इफ आना जरूरी है, तो इसलिए अब समय की बात की जाए तो व्हेन लगा देंगे। बट व्हेन दिस हंगर, ठीक है, starts taking the form of lust, माने स्टार्ट्स टेकिंग माने तो लेने लगे, क्या लेने लगे, the form of lust, lust माने होता है हवस या लालसा, ये हवस होता है, ठीक है, या लालसा भी होता है। इसके अंग्रेजी बट लेकिन यह भूख हवस का रूप लेने लगे तो कहने मतलब लेकिन जब यह रूप जो है हवस का रूप, लेकिन जब यह भूख जो है हवस का रूप लेना शुरू कर देती है तब, ऐसे भी कह सकते हैं इसको। मैं यही हिंदी आप दूसरे हिसाब से कहने का प्रयास करिए अगर सही ढंग से नहीं ट्रांसलेशन कर पा रहे, यही तो ट्रिक है। तो लेकिन यह भूख, इसका भाव समझ के ट्रांसलेशन किया जाता है ना, शब्द टू शब्द लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन जब यह भूख हवस का रूप लेने लगे, इसकी अंग्रेजी होगी बट व्हेन दिस हंगर, ठीक है, starts taking the form of lust, ठीक है, तो इस तरह से हो जाएगा, समझ गए ना। तो उसके बाद तो के लिए कामा लगा देंगे हम, तो के लिए क्या कामा लगा देंगे, कामा लगा भी है तो लिखा भी गया है तो इसलिए दिन भी लिख सकते हैं, लेकिन नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो जाएगा इस तरह से, but when this hunger starts taking the form of lust, comma कर दीजिए। तो के लिए अगर लिखना चाहे तो देन लिख भी सकते हो, नहीं बात पर जोर देने के लिए लिख सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, केवल कामा से काम चले। चिंता का कारण बनने लगती है, ठीक है, तो चिंता का कारण बनने मतलब यह चिंता का कारण बनने लगती है, मतलब यह भूख जो है चिंता का कारण बनने, तो इसलिए सब्जेक्ट तो भाई लिखना ही पड़ेगा, बिना सब्जेक्ट लिखे वर्ब लिख नहीं सकते, इट हो जाएगा इसलिए। It becomes, it becomes a cause of worry, a cause of worry, worry माने चिंता, W O double R Y, चिंता का कारण बनने लगते हैं, मतलब यह चिंता का कारण हो जाती है, ठीक है, बनना में एक नहीं लगेगा यहाँ, यहाँ होने से मतलब है। तो it becomes the cause of worry. किसी की बेइंतहा लालच, इसके अंग्रेजी हो गया वंस, माने किसी की मतलब वंस माने वन माने कोई भी व्यक्ति होगा, इंडिफिनिट रहता है तो पता नहीं रहता तो वन हम लगा देते हैं। वंस एक्सेसिव, ठीक है, E X C E double S I V, excessive greed, greed माने होता है लालच, इम्तहा ला, बेइंतहा लालच मतलब अत्यधिक लालच, एक्सेसिव ग्रीड बहुत ज़्यादा, एक्सेस माने कहते हैं बहुत ज़्यादा ही हो गया लालच, ये बेइंतहा लालच कहते हैं। Excess of everything is bad सुने होंगे आप, इसलिए वंस एक्सेसिव ग्रीड माने व्यक्ति की, की इम्तहा मतलब बेइंतहा लालच या किसी की इम्तहा लालच, बेइंतहा लालच दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है। तो इसके अंग्रेजी होगा जब बी, ठीक है, बीकम्स माने बन जाने मतलब हो जाना, किसी की मुसीबत दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है मतलब दूसरे की मुसीबत का कारण हो जाती है, इसको ऐसे भी हिंदी कह सकते हैं। तो इसलिए हो जाएगा becomes the cause of others ट्रबल, ठीक है, ट्रबल माने होता मुसीबत, दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है, मतलब बीकम्स द काज ऑफ, ठीक है, अदर, अदर एपोस्ट्रोफी अदर्स और ट्रबल, दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है, ठीक है। सबब माने यहाँ कारण से मतलब है, कारण, कॉज, बिकम्स द काज माने सबब बन जाती है या सबब हो जाती है, कारण हो जाती है, बात एक ही चीज़ है। अगला है भूख और भूखमरी असमानता के सूचक हैं। भूख माने हंगर एंड भूखमरी माने होता है स्टारवेशन, हंगर एंड स्टारवेशन, भूख और भूखमरी, ठीक है, आर हैं, क्या हैं, सूचक माने होता है indication, I N D I C A T I N, indication of, हाँ, असमानता, असमानता का मतलब इनइक्वलिटी, I N लिख के इक्वलिटी जोड़ दिया, E Q U A L I T Y, ठीक है। इस तरह से भूख और भूखमरी असमानता के सूचक है, माने hunger and starvation are the indications of inequality. Indications का दो या इंडिकेटर्स कह सकते हो, इंडिकेटर्स माने भी सूचक होता है, इंडिकेट करने वाला, इसलिए आप इंडिकेटर्स भी लिख सकते हो, indicators of inequality. I hope समझ में आ गया होगा ग्रामर पोर्शन। चलिए लिटरेचर पोर्शन में भी देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आए फटाफट। देखिए लिटरेचर में सातवां क्वेश्चन आया है, पहले चालीस वर्ड में लिखना है, दो क्वेश्चन साठ रहेंगे, दोनों में देखिए ऑप्शन रहेंगे। पहला है why did the pedlar consider the world as a trap. फेरी वाला जो था या घुमक्कड़ व्यक्ति जो था वो क्यों चूहादानी को एक संसार के रूप में मानता था। कंसिडर माने मानना या विचार करना। उसके हिसाब से चूहादानी एक केस क्या है, संसार है, और हम लोग उसके क्या हैं, चूहे हैं उस संसार के, व्यक्ति उसके चूहे हैं। क्यों मानता था। व्हाट डिड या फिर what did M Hamel say about language and its importance, भाषा और उसके महत्व के बारे में एम हैमल ने क्या कहा, या तो इसके बारे में आप लिखिए। अगला क्वेश्चन है why did children in Seemapuri stay barefoot, Seemapuri में बच्चे क्यों नंगे पांव ही वहाँ पर ठहरे हुए थे। या फिर what are the hazards of working in the glass bangle industry, चूड़ी बनाने की उद्योग धंधे में काम करने के क्या खतरे हैं। देखिए इन सभी क्वेश्चन को मैं आंसर इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसका मैं वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप नहीं देखे हैं सर्च करके आप जरूर देख लीजिए। और राजू प्रकाशन की किताब से ही ये क्वेश्चन सीधे सीधे आए हैं, तो राजू प्रकाशन की किताब के सारे क्वेश्चन मैं आप, आपको जो अपलोड कर दिया हूँ। One answer any one of the following in about eighty words, किसी एक का प्रश्न जो है का उत्तर जो है अस्सी वर्ड में लिखना है। तो यहाँ दो क्वेश्चन दिए, दोनों में से एक आपको लिखना है अस्सी वर्ड में, और इसके पहले देखिए दो दो क्वेश्चन दिए थे, तो एक एक का आपको चालीस चालीस वर्ड में लिखना था। ये लॉन्ग क्वेश्चन है सात नंबर का। देखिए पहला क्वेश्चन है, how did Douglas succeed in overcoming his fear of water. Douglas पानी के में के ऊपर अपने भय पर विजय प्राप्त करने में सफल कैसे हुए? या फिर what made the peddler ultimately change his ways, फेरी वाले से क्या उसका तरीके जो है अंत में क्या बदलवा दिया, क्या मतलब क्या उनको अपना तरीके बदलने के लिए मजबूर कर दिया अंत में। अल्टीमेटली मैंने आखिरकार, आखिरकार क्यों अपने तरीके को बदल दिया, मतलब वो चोरी करने वाला था तो फिर ये अच्छे इंसान कैसे बन गया। ये सब आप कहानी पढ़े होंगे, आपको इस तरह से उसमें से लिखना है। बाकी वीडियो भी अपलोड है चैनल पे, देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, ये आपका जो है देखिए स्टैंजा से आया है, तीन दो क्वेश्चन, दो दो नंबर का तीन क्वेश्चन आएगा। यहाँ far from the gusty waves these children slum children's faces, ये पहला स्टैंजा है the elementary elementary school in classroom in slum. इसके भी मतलब मैं आपको वीडियो बनाया हूँ, पढ़ाया भी हूँ और इसके क्वेश्चन आंसर भी कराया हूँ, चैनल पे अपलोडेड है, आप वहाँ से देख लेंगे। पहला क्वेश्चन था who are far far from gusty waves, ठीक है, झोंकेदार लहरों से दूर, बहुत दूर कौन है। What does the poet mean by the tall girl with her weight down head, लंबी लड़की अपने सिर को झुकाए हुए बैठी है, इसके कवि के क्या मतलब है। या how are the eyes of paper seeming watch, कागज़ की तरह पतला दिखने वाले लड़के की आंखें कैसे हैं। तो इन सभी का आंसर जो है इसी पैराग्राफ में आपको पढ़ेंगे, स्टैंजा मिल जाएगा और मैं इसकी वीडियो भी अपलोड किया, आप जरूर देख लेंगे। ऑल स्टैंजा क्वेश्चंस ऑफ, ठीक है, an elementary school classroom in slum by Ramesh sir search करेंगे तो आ जाएगा। चैनल को जरूर विजिट कर लीजिए, प्रोज पोएट्री के नाम से प्लेलिस्ट है, प्रोज पोएट्री क्लास बारह और ग्रामर क्लास बारह, ये एक्सीलेंट ग्रामर है आपके ग्यारह बारह दोनों के लिए कॉमन, उसको जरूर देख लीजिए। यहाँ सेंट्रल आइडिया देखिए, तीन सेंट्रल आइडिया का नाम दिया, a thing of beauty, my mother at sixty six, keeping quiet, तीनों की सेंट्रल आइडिया की मैं वीडियो अपलोड किया हूँ, तो किसी एक को ही आपको लिखना है, आप ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपको नहीं पता है। आगे देखिए लांग लास्ट क्वेश्चन जो आया है चालीस वर्ड में, पहले लिखने के लिए दो क्वेश्चन आपका आया है सप्लीमेंट्री से। पहला क्वेश्चन मैं पढ़ दे रहा हूँ, what was the astrologer's prediction, ज्योतिषी की क्या भविष्यवाणी थी about the tiger king's death का, टाइगर किंग की मौत के बारे में। या फिर what was the third level, where was, what was the third, third level क्या था, वेयर वाज it situated, या कहाँ पर स्थित है। ये सारे क्वेश्चंस जो है देखिए सेम टू सेम आपको राजू प्रकाशन से आए हैं कि, और मतलब इसकी मैं वीडियो भी अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। थोड़ा सा पेज कम साफ दिखाई पड़ रहा होगा, हो सकता है, तो आप उसको एडजस्ट कर लें, इसलिए मैं पढ़ दे रहा हूँ, क्योंकि ये मैं दूसरे स्टूडेंट्स से पेपर मंगवाया हूँ दूसरे ज़िले का, तो जैसे वो भेजा है जितना उसके मोबाइल से उतना ही जो है साफ ये है। अगला है what had some Sam written in his letter to Charlie, Sam अपने चार्ली के लिए अपने पत्र में क्या लिखा था, ये थर्ड लेवल से आया है। या फिर how did doctor Sadao operate the white man, doctor Sadao जो है गोरे आदमी का जो है ऑपरेट माने ऑपरेशन करना कैसे किए थे, उसको ऑपरेट कैसे किया था।
तो सप्ली ये सप्लीमेंट्री से है। तो अब लास्ट क्वेश्चन जो है सप्लीमेंट्री से ही लॉन्ग है, दो क्वेश्चन दिया है। पहला था who was the tiger king, tiger king कौन था, वा-, why was he named the as the tiger king, उसका टाइगर किंग के रूप में नाम क्यों पड़ा, यो टाइगर किंग के नाम से क्यों जाना जाने लगा। ये पार्ट है द टाइगर किंग, दूसरा पार्ट है, इसे लिया गया। अगल, अगला है what did Jack insist that, why did Jack insist that, Jack क्यों जोर देकर कहता था कि इट वाज द विजार्ड, कि यह जादूगर है, दैट हिट एंड नॉट, ठीक है, ही जिसने हिट माने मारा, एंड नॉट द मदर, और माँ नहीं। मतलब जैक क्यों इस बात पर जोर देकर कहती कि जादूगर ही तो है जिसने मारा, ना कि माँ ने मारा। ये भी शुड विजार्ड हिट मॉमी से, should should wizard hit mommy, ये इस पार्ट से लिया गया है। तो आई होप समझ में आ गया होगा। तो इनमें से किसी एक को आंसर लिखना है। और ऐसे ही यूजफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, घंटे दबा लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हाई स्कूल इंटर के अलावा कंप्यूटेशनल ग्रामर और वर्ड पावर सब कुछ आपको मिलेगा। आप चाहे जिस क्लास में हैं या जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, इंग्लिश आपके लिए बेनिफिशियल होगा, इंग्लिश ग्रामर और वर्ड पावर आपको काम आएगा, तो इसलिए आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो जो आप नहीं देखे हैं तो सभी पेपर को मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, ज़रूर देख लेना। Thanks for watching video.